हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही खुश और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं। मैं पूनम प्रजापत रसायन विज्ञान की कक्षा बारहवीं में आप सभी बच्चों का स्वागत करती हूँ। बच्चों आप सब बहुत अच्छे हैं, है ना? बिल्कुल। और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं या नहीं, फटाफट मुझे जल्दी से कमेंट में लिख दो, जल्दी से फटाफट कमेंट करो और ज्यादा से ज्यादा क्लास को शेयर करो, क्योंकि हम लोग आज ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का अगला चैप्टर शुरू करने वाले हैं। तो जल्दी से कमर कसो और शुरू हो जाओ आज के नए जंग में। ओके, चलते हैं जी, शुरू करें कि नहीं? कर दें बिल्कुल, लेकिन उससे पहले फटाफट शेयर करो जल्दी से जल्दी। बच्चों अगस्त आ चुका है, दिसंबर तक सिलेबस करना है और मार्च में आपका एग्जाम है, तो फटाफट बी रेडी, बी केयरफुल, जल्दी जल्दी पढ़ो। जो जो टॉपिक्स पढ़, पढ़ाए जा रहे हैं उनको ज्यादा से ज्यादा रिवाइज करो। कहते हैं जितना किसी भी सब्जेक्ट को अगर अच्छे से आपको समझना है तो उसको उतनी ही ज्यादा टाइम देना होगा। जितना समय आप किसी भी सब्जेक्ट को देंगे वो आपको उसका दुगुना रिजल्ट देगा। इसलिए कोशिश करो कि आप ज्यादा से ज्यादा इन चीजों को पढ़ सको, राइट? चले आओ जी आओ, अब तो शुरू करना पड़ेगा। कर दी शेयर क्लास को? ओके आ जाओ, चलते हैं। आज अपन शुरू करेंगे अपना एनसीईआरटी न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग जो चैप्टर सेवन है, इसका नाम है एल्कोहल, फिनॉल और ईथर, राइट? ये जो चैप्टर है बेटा, इस चैप्टर में क्या है कि आपको इस चैप्टर में जो नाम लिखा गया है इसको एक शब्द में व्यक्त किया गया है, जिसे हम लिख सकते हैं ऑक्सीजन युक्त, ऑक्सीजन युक्त समूह। ओके, और हम आज एल्कोहल, फिनॉल और ईथर क्या होते हैं वो पढ़ेंगे। साथ ही एल्कोहल का पूरा जितना भी नॉलेज आवश्यक है वो सब भी आज इसी क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो आप लास्ट तक क्लास में मेरे साथ जुड़े रहें और ध्यान बिल्कुल क्लास पर ही रहे, इधर उधर की बातों में नहीं बेटा। जो बच्चे अगर इधर उधर की बातें कर भी रहे हैं तो एक बार उनको रोक दो, क्योंकि वो तो सब आपके दोस्त हैं ना। मित्र वही होता है जो क्या करे, सफलता में साथ दे, राइट? तो सफलता किसमें छुपी है? स्टडी में छुपी है। तो आपका साथ आपकी पढ़ाई में जो दे रहा है वही आपका मित्र है, राइट? तो फटाफट जल्दी से जल्दी लिखो कमेंट में कि आपको पीछे के सारे टॉपिक्स क्लियर है, जल्दी, और आप पूरा मन लगाकर मेरे साथ पढ़ेंगे। जल्दी से कमेंट में लिख दो फटाफट फटाफट फटाफट। ओके, तो शुरू करूं? बिल्कुल शुरू करते हैं अपन आज का टॉपिक जो सबसे पहले है एल्कोहल, फिनॉल और ईथर का सामान्य परिचय। क्या है सामान्य परिचय, जरा देख लेते हैं। सामान्य परिचय ये कह रहा है कि आपका जो एल्कोहल है वो कैसा होता है, राइट। एल्कोहल का मतलब होता है बेटा अपने पास कोई भी कार्बन हाइड्रोजन युक्त श्रृंखला है। अब जिन शब्दों को मैं बोलूंगी वो शब्द आपको पहले से पता है, क्योंकि मैंने जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक वीडियो बना के डाल दिया है, वो आप सब देख लो। जिसने अभी भी नहीं देखा है वो जाकर के चैनल पर देख लो, और चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो वहां कर ले भाई, तभी आपको चीजें क्लियर होगी। ओके, मैं बेसिक से पढ़ा रही हूँ पर फिर भी कुछ योगदान आपका भी हो। तो कार्बन हाइड्रोजन की जो श्रृंखला है उसमें हाइड्रोजन के स्थान पर यदि OH समूह आ रहा है, कार्बन की श्रृंखला में, कार्बन की श्रृंखला की बात हो रही है भाई, उसमें हाइड्रोजन के स्थान पर OH आ जाता है तो वो OH युक्त यौगिक क्या कहलाते हैं बेटा? एल्कोहल कहलाते हैं। जब एल्केन के H के स्थान पर OH आ जाता है तो उन्हें एलिफैटिक एल्कोहल कहते हैं। एलिफैटिक सब जानते हैं, जो क्या हो, एक कार्बन श्रृंखला में हो, और जब जिन्हें जलाया जाता है तो वो सफेद धुएं के साथ जलते हैं, राइट। अगला है फिनॉल। जब किसी एरोमेटिक रिंग के ऊपर जो कार्बन है उससे जुड़े हुए हाइड्रोजन को हटाकर अगर वहां OH आ जाता है बच्चों, तो वो क्या बन जाता है? फिनॉल बन जाता है। मेक श्योर कि वो एरोमेटिक रिंग हो, बेंजीन होगी तभी वो फिनॉल होगा। अगर वो बेंजीन नहीं है, ऐसे ही कोई चक्रीय कंपाउंड है तो वो फिनॉल नहीं होगा बेटे, ध्यान से। ओके, नेक्स्ट आता है ईथर। ईथर क्या होता है कि जब कार्बन श्रृंखला होती है, उस कार्बन श्रृंखला में यदि दो एल्किल समूह ऑक्सीजन से जुड़ जाते हैं तो वो कहलाता है ईथर। क्या कहलाता है वो? ईथर कहलाता है। बात समझ में आ गई। और ईथर जो है उसमें जो ये एल्किल ग्रुप्स होते हैं वो समान भी हो सकते हैं और असमान भी हो सकते हैं। जब वो समान होते हैं तो उन्हें सममित, और जब वो समान नहीं होते हैं तो उन्हें असममित कहा जाता है, राइट। बात समझ में आ गई है तो फटाफट यस मैम लिखेंगे। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री इजी है, इजी है, इजी है, मैं बार बार कह रही हूँ, बस साथ आपका चाहिए, हमारा सपोर्ट पूरा है। चलें, ओके। तो ईथर, एल्कोहल और फिनॉल तो क्लियर हो गया। चैप्टर का मेन मोटो क्या है वो समझ आ गया, लेकिन हम आज एल्कोहल के बारे में डिस्कस करेंगे। तो एल्कोहल की परिभाषा समझ में आ गई। अब अगला टॉपिक पढ़ते हैं, एल्कोहल का क्लासिफिकेशन, यानी एल्कोहल का वर्गीकरण क्या होता है बेटा।
जरा ध्यान देंगे बच्चे, अगर अपन क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो एल्कोहल जो है वो कई तरीके से क्लासिफाइड है, राइट। क्लासिफाइड कितने तरीके से है कि कार्बन, मैं यहाँ पर एक छोटा सा चार्ट तुम्हें दिखाई दे बनवा रही हूँ, वो आप सब देख लें कि कार्बन जब एल्कोहल जब क्लासिफाइड किया जाता है तो जनरली जो एल्कोहल है उसमें क्या होता है, कार्बन एल्कोहल जो है मोनो, डाई और ट्राई, तीन प्रकार का होता है, मोनोहाइड्रिक, डाईहाइड्रिक और ट्राईहाइड्रिक। ओके, मोनोहाइड्रिक, डाईहाइड्रिक और ट्राईहाइड्रिक। मोनोहाइड्रिक का मतलब होता है जब कार्बन श्रृंखला में एक ही OH हो, राइट। डाईहाइड्रिक का मतलब होता है जब दो OH हो। ट्राईहाइड्रिक का मतलब होता है जब तीन OH जुड़े हुए हों। अब क्वेश्चन आता है, क्या एक ही कार्बन से दो OH है या एक ही कार्बन से तीन OH है? नो, अलग अलग कार्बन पर OH होंगे, एक कार्बन पर एक ही OH होगा, एक कार्बन पर दो OH कभी एग्जिस्ट करता ही नहीं है। जैसे एक मयान में दो तलवार नहीं रह सकते ना, वैसे ही एक कार्बन पर दो OH कभी नहीं रह सकते हैं, ये फैक्ट है, क्योंकि वो हमेशा फिर आगे जाके H2O formation कर देते हैं, तो एग्जिस्ट नहीं करता, सिंपली वर्ड्स में मैं बोलूँ तो। ओके, बात समझ में आ गई। तो मोनोहाइड्रिक को फिर से क्लासिफाइड किया गया है बेटा, और कितने भागों में बांट दिया गया है। क्लासिफिकेशन के तीन प्रकार दिखे, मोनो, डाई और ट्राई। मोनो में क्या है, एक ही OH है, देखो एल, एल्केनॉल, मेथेनॉल, फिनोल, एक ही OH है। ओके, वहीं पर यदि आप डाईहाइड्रिक एल्कोहल की बात करें तो वहां एथिलीन ग्लाइकोल, और ट्राई की बात करें तो ग्लिसरॉल। इनके फॉर्मूले आप इस तरह से लिख सकते हैं, C H two, C H two, O H, O H, ethylene glycol, ethane one two diol, glycerol, C H three, C H three, C H, C H two actually, C H two, यहाँ ओ एच, यहाँ ओ एच, यहाँ ओ एच। ओके, बात समझ में आ गई होगी, क्लियर। वैसे तो पता है ना कि एल्कोहल जो होता है उसका अनुलग्न क्या होता है, ऑल होता है, कार्बन श्रृंखला होती है, एकल बंध युक्त हो सकती है, द्विया बंध युक्त हो सकती है, त्रिया बंध युक्त हो सकती है। इसमें ज्यादा कोई वो सोचने वाली बात नहीं। बेसिक बेसिक जो चीजें हैं वो ये है जो आपको पता होनी चाहिए। क्लियर, बात समझ में आ गई। अब मोनोहाइड्रिक जो एल्कोहल होते हैं उन्हें फिर से क्लासिफाइड किया गया है एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री में। एक डिग्री एल्कोहल का मतलब क्या होता है, एक कार्बन जिससे कोई फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हुआ हो वो अन्य एक कार्बन से ही जुड़ा है। दो डिग्री एल्कोहल वह कार्बन जो फंक्शनल ग्रुप से जुड़ा हुआ है अन्य दो कार्बन से जुड़ा हुआ है, राइट। एल्कोहल तीन डिग्री है बेटा, तो उसमें कहा गया है तीन डिग्री को इस तरह मैं लिख रही हूँ यहाँ पर, तीन डिग्री का मतलब होता है वह कार्बन जो फंक्शनल ग्रुप एल्कोहल से जुड़ा है वो अन्य तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है, राइट। बात समझ में आ गई होगी, एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री एल्कोहल की। डन, शुरू करें आगे। अब आता है अगला अपना एल्कोहल जो एक डिग्री मोनोहाइड्रिक है उसे पहले तो OH की संख्या के आधार पर बांटा, जिसमें एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री हो सकता है। OH की संख्या नहीं, OH से जुड़े हुए कार्बन परमाणु की संख्या के आधार पर। उसके बाद दूसरा बांटा बेंजिलिक एल्कोहल, OH जो समूह है वो कार्बन कैसा होना चाहिए, बेंजीन से जुड़ा हुआ हो। और तीसरा होगा जब वो किससे जुड़ा हुआ हो, sp3 carbon से जुड़ा हुआ हो, जिसे हम ऐसे लिख सकते हैं। अगर आप चाहें तो इस तरह से एक फ्लो चार्ट बना सकते हैं और उसमें आप लिख सकते हैं कि मोनोहाइड्रिक जो एल्कोहल होते हैं, मोनोहाइड्रिक जो एल्कोहल होते हैं उनमें क्या होता है, ओ का OH से जुड़ा हुआ जो कार्बन है उसकी संख्या के आधार पर, संख्या के आधार पर। क्लियर, बात समझ में आई। उसके बाद में बेंजिलिक, बेंजिलिक एल्कोहल दिख रहा है ना यहाँ पर। फिर आता है तीसरा एलिलिक एल्कोहल, एलिलिक एल्कोहल ऐसा भी लिख सकते हैं। अगर आप इनको इस तरह से ना देखें तो अपन इसको मैं डायरेक्ट बता दूं तो ज़्यादा इजी होगा। मोनोहाइड्रिक जो एल्कोहल है उन्हें अपन क्या कर सकते हैं, दो पार्ट में दिखा सकते हैं। वह कार्बन जिससे OH जुड़ा हुआ हो वो sp3 हो और वह कार्बन जिससे OH जुड़ा हो sp2 हो। क्लियर, अब कोई दिक्कत नहीं। जब sp3 है तो वहां पर बताया गया क्या, मोनो डाई और ट्राई, ठीक है, नहीं, एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री। फिर आया बेंजिलिक, बेंजिलिक, फिर आया क्या, एलिलिक। ओके, बात समझ में आ गई। अब आता है दूसरा, जब क्या हो वो दुया बंध से जुड़ा हुआ हो तो आता है वाइनिलिक, वाइनिलिक, वाइनिल एल्कोहल, और दूसरा आता है एरिल एल्कोहल। क्लियर? आप चाहें तो ऐसा एक चार्ट भी तैयार कर सकते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए। ठीक है, बेंजिलिक का मतलब क्या होता है, जब बेंजीन रिंग है उसके ऊपर क्या हो, CH2 जुड़ा हुआ हो और फिर OH हो, राइट, ये बेंजिलिक होता है। अब ये बेंजिलिक जो है बेटा वो तीन तरीके से हो सकता है, एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री। जरा देखना, बेंजीन वलय उसके ऊपर CH2OH आ गया एक डिग्री। अगर ये इस तरह से है और इसके पास में CHOH और यहाँ पर CH3 आ गया दो डिग्री। अब आता है क्या, बेंजीन रिंग और यहाँ पर बेटा C, इधर CH3, ऊपर CH3 और यहाँ पर आ गया OH। कितना डिग्री, तीन डिग्री। ठीक है, बात समझ में आ गया। इसका एक डिग्री, दो डिग्री तो तीन डिग्री पता चल ही गया है, एक कार्बन से जुड़ा हुआ, दो कार्बन से, तीन कार्बन से। ऐसे ही वाइनलिक जो बेंजिलिक है वो केवल एक से ही जुड़ा हुआ है तो एक डिग्री, दो से जुड़ा हुआ है तो दो डिग्री, तीन से जुड़ा हुआ है तो तीन डिग्री। ठीक है, आ जाइए अब आते हैं एलिलिक। एलिलिक का मतलब क्या होता है, कार्बन, ये एलिलिक होता है यानी OH यानी फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन से जुड़ा है वो तो sp3, वो तो sp3 है, लेकिन sp3 से जुड़ा हुआ कार्बन sp2 संकरित अवस्था में उपस्थित है, तो उसे हम क्या कहते हैं, एलिलिक। राइट, बात समझ में आ गई होगी। तो चलते हैं आगे, यहाँ आएगा CH2। Okay, अब आता है वाइनिल एल्कोहल। वाइनिल का मतलब क्या होता है बेटा, वाइनिल का मतलब होता है वह कार्बन जिससे फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हो वो sp2 हो। क्लियर? जैसे कि क्या, अगर एरिल की बात करो तो फिनॉल, ये क्या है, वाइनिल एल्कोहल जिसे इथेनॉल भी कहते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। फटाफट उतारेंगे, जल्दी से उतारेंगे ताकि हम आगे के टॉपिक को डिस्कस कर सकें। राइट, अब आता है अगला टॉपिक समावयवता। पहली बात तो ये समावयवता क्या होती है। समावयवता कोई भी एक यौगिक है, ठीक है, जिसका फॉर्मूला कुछ भी C H three C H two C H two O H है। गिनो कितने कार्बन हैं, एक दो तीन, सी थ्री, तीन दो पाँच छह सात आठ, एच एट ओ। अब फॉर्मूला तो यही रहे, सूत्र तो यही रहे, लेकिन सूत्र रहने के बाद भी यदि इनके गुण में, इनके गुण बदल जाएं, इनकी संरचना बदल जाए, तो समान सूत्र वाले यौगिक जिनके गुण और संरचनाएं क्या हो, भिन्न भिन्न हो, वो क्या कहलाते हैं? वो समावयवी कहलाते हैं और इस गुण को समावयवता कहते हैं। बात समझ में आई? यस और नो। समावयवता क्या होती है? जब दो या दो से अधिक यौगिक जिनके अणुसूत्र समान, लेकिन जिनके क्या, जिनकी संरचनाएं व गुण भिन्न भिन्न हो, वो परस्पर समावयवी और इस गुण को समावयवता कहते हैं। बात समझ में आ गई? तो कहा कि अल्कोहल व ईथर परस्पर समावयवी हैं, राइट। आपके सामने ये सूत्र लिखा गया है बेटा, आप चाहें तो मैं एक छोटा सूत्र लिख देती हूँ, C H three C H two O H, right. बात समझ में आई? तो अब इसका अपने को क्या करना है, अब यदि मैं चाहूं तो मैं इसका क्या लिखना चाहती हूँ, समावयवी लिखना चाहती हूँ। समावयवी क्या बनेगा? समावयवी केवल इंटरचेंज होगा, किन का? तत्वों का। जब इंटरचेंज हो जाता है तो एक नया यौगिक बन जाता है, लेकिन उसका सूत्र कभी नहीं बदलता। सूत्र क्या है इसका? C two H six O. Yes और नो चेक कर सकते हैं। आ जाओ, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम देखेंगे इस ऑक्सीजन को यहां ले आओ और इसको यहां ले आओ, तो क्या बन गया? C H three O C H three. Yes और नो जरा चेक कर लें सूत्र के बारे में। C two right H six O. क्या अणुसूत्र बदला? नो। संरचनाएं बदल गई, गुण भी बदल गए। अल्कोहल और ईथर के सेम गुण नहीं होते हैं, उनके करेक्टर्स जो होते हैं वो अलग अलग होते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी, क्लियर हो गया होगा टॉपिक। अल्कोहल और ईथर परस्पर क्या होते हैं? समावयवी होते हैं। ठीक, चलें आगे, फटाफट उतारेंगे। अब बढ़ते हैं हम आगे, अब देखेंगे हम अल्कोहल के नामकरण। अब नामकरण क्या है?
यानी एल्कोहल को किस किस तरह से हम देख सकते हैं। तो सबसे पहले है C H three O H compound, उसका कॉमन नेम, सामान्य नाम और आईयूपीएसी नाम। आप सबको पता है ना, सामान्य नाम में अपन क्या लगते हैं? इल लगाते हैं। नाम के पीछे क्या लगाते हैं? इल। मेथ, एक कार्बन है तो क्या है? मेथ। मेथ के पीछे क्या लगेगा? इल। क्या बन गया? मेथिल। और OH का नाम क्या है? एल्कोहल, तो एल्कोहल का एल्कोहल, राइट। आईयूपीएसी नाम। चलो भाई, एल्कोहल का अनुलग्न क्या लगता है? ऑल। क्या लगता है? ऑल। और यहाँ पर एक कार्बन है तो क्या लिखेंगे? Meth. Meth plus ol, methanol. Clear? Yes और नो जल्दी बताएंगे सभी बच्चे फटाफट। क्लियर? अब दूसरे का नामकरण देखो, कितने कार्बन है? एक दो तीन, तीन के लिए प्रॉप, और कितने नंबर पर एल्कोहल है? वन पर, तो क्या लिख दिया? वन प्रोपेनॉल। सामान्य नाम प्रॉप, तो क्या लिखेंगे? प्रॉप प्लस इल, प्रोपिल, और लिख दिया एल्कोहल। अब बच्चे सोच रहे हैं मैडम ये एन क्या है? जब कोई भी कार्बन श्रृंखला, कोई भी कार्बन श्रृंखला शाखित ना हो, अशाखित, अशाखित कार्बन श्रृंखला में क्या होता है? एन का उपयोग किया जाता है, नॉर्मल, साधारण। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं आगे, C H three C H C H three O H. अब देखो बेटा, एक दो और तीन, कहीं से भी कर दो क्रमांक, तो कितने पर है OH? दो पर, तो लगाएंगे टू ऑल, सही है। कार्बन कितने? तीन, प्रोपेन टू ऑल। लेकिन अगर इसका सामान्य नाम करना हो तो जब किसी भी कार्बन के ऊपर एक साथ दो सी एच थ्री लगे हों तो उसे हम क्या कहते हैं? आइसो। वैसे तो मैंने आईयूपीएसी नामकरण करवा दिया है, सामान्य नाम भी वहां करवा दिया है, फिर भी देखो मैं बता रही हूँ इसलिए ध्यान दो। एक कार्बन पर एक साथ दो सी एच थ्री तो उसे आइसो शब्द से रिप्रेजेंट करते हैं और लिख दिया आइसोप्रोपिल एल्कोहल। बात समझ में आ गई? अब आओ भाई, अब एन लगाया हुआ है क्योंकि ये शाखित नहीं है ना, तो एन ब्यूटिल एल्कोहल और एल्कोहल वन ब्यूटेनॉल। यहाँ भी अब देखो, यहाँ पर ये कह रहा है कि सेकेंडरी ब्यूटिल एल्कोहल, द्वितीयक, द्वितीयक कहाँ है? यहाँ तो ये प्राथमिक ही दिखाई दे रहा है। द्वितीयक तो तब होता जब यहाँ पे OH होता, हाँ या ना, यस और नो। देखो गलतियां पकड़ लेते हैं ना। सेकेंडरी ब्यूटिल एल्कोहल। द्वितीयक यानी कि जिस फंक्शनल ग्रुप से कार्बन जुड़े हैं, कार्बन जुड़ा है, वो अन्य कितने कार्बन से जुड़ा है? दो कार्बन से जुड़ा है। क्लियर? तो इसे द्वितीयक भी लिख सकते हैं, द्वितीयक butyl alcohol, butane two ol, right. दो पर है तभी तो टू आया है। देखो ना भाई, एक दो तीन और चार, ठीक है। अब अगला देखो, आइसो क्यों लगाया? इस कार्बन पर कितने दो सी एच थ्री एक साथ जुड़े हुए हैं, तो क्या लिख दिया? आइसो ब्यूट कितने? चार carbon alcohol. Two methyl propane one ol, कैसे करो क्रमांकन? One two three, two methyl, दो पर प्रतिस्थापी समूह जुड़ा हुआ है क्या? हाँ, क्या है? Methyl, two methyl propane one ol, एक पर ही तो है OH, यस और नो? समझ आई? आगे चलो, कितने कार्बन जुड़े हैं? एक दो तीन, तृतीयक, तृतीयक ब्यूटिल एल्कोहल। आईयूपीएसी नामकरण करो, श्रृंखला क्रमांकन दो, वन टू थ्री, जल्दी बताओ क्या नाम होगा? Two methyl prop two ol, two methyl two propanol. Okay, अगला आप बताएंगे, कार्बन श्रृंखला में वन और टू है, ethane one two diol, okay, ethylene glycol, ये तो याद रखना पड़ेगा, सभी मेंबर याद करो, याद रखो इसको। ओके, ग्लिसरॉल, इसको भी याद रखो। ओके, प्रोपेन वन टू थ्री ट्राइओल, कोई दिक्कत? नो। तो फटाफट उतारेंगे जल्दी से ताकि बात क्लियर हो जाए। मैंने सारे नामकरण समझा दिए हैं। अब चलते हैं अपन संरचना की ओर, इसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है जरा ध्यान देंगे। अपन देखते हैं जनरली कि अपने पास कार्बन की एक श्रृंखला है और जिससे हाइड्रोजन जुड़े हुए होते हैं। ओके ना, कोई दिक्कत तो नहीं? अगर है तो बोल दो, नहीं है? वेरी गुड, कमेंट में लिखते जाओ, कमेंट को मैं देख रही हूं, मैं आंसर कर दूंगी। आप तो बस अभी जो मैं पढ़ा रही हूं उस पर ध्यान दो, फोकस वहीं जहां मैं पढ़ा रही हूं। बेटा यहाँ पर सब में एकल बंद है, एकल बंद में sp3 संकरण होता है और उसका बॉन्ड एंगल 109 डिग्री 28 मिनट होता है। ये तो हम सबको पता है क्योंकि हम ये सब इलेवेंथ में भी डिस्कस करके आए हैं। अगर नहीं भी आए तो भी मैंने पढ़ा दिया है इस चीज को, आप जाकर के जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ सकते हैं। तो ये चीज आपने देख ली, ठीक है, कोई बात नहीं। लेकिन जब यहां भी एकल बंद ही है जब यहां भी एकल बंध ही है तो इनका बॉन्ड एंगल ऐसा क्यों है, 109 डिग्री 28 डैश क्यों नहीं है, ये कम क्यों हो गया, जरा ध्यान देंगे। यहां पर आपको लोन पेयर दिखाई दे रहे हैं, लोन पेयर सब जानते हैं, इलेक्ट्रॉनों का युग्म पेयर, दो इलेक्ट्रॉन एक साथ, इसे इलेक्ट्रॉन युग्म कहते हैं। डन बेटा, इलेक्ट्रॉन युग्म की बात करें तो यहां पर जो इलेक्ट्रॉन युग्म है उनमें क्या होता है, परस्पर प्रतिकर्षण होता है, इनमें प्रतिकर्षण होता है तो ये इनके ऊपर क्या करते हैं, प्रेशर डालते हैं, एक बल दाब डालते हैं, जिसकी वजह से ये क्या हो जाते हैं, थोड़ा नजदीक आ जाते हैं और बॉन्ड एंगल 109 डिग्री 28 मिनट से घटकर कितना हो जाता है, 108.9 मिनट हो जाता है। क्लियर, बात समझ में आई, डाउट क्लियर हो गया? तो फटाफट देखो जल्दी से। आज आवाज आ रही है ना आप सबको अच्छे से? यस, ओके, चलते हैं आगे। अब देखते हैं हम अगला टॉपिक, एल्कोहल बनाने की विधियां। भाई एल्कोहल के बनाने की विधियां कौन सी है? जैसे मैंने फर्स्ट चैप्टर यानी कि हेलो एल्केन्स और हेलो एरिन में समझाया था, ठीक उसी प्रकार मैं एक चार्ट बनाकर आपको यहाँ समझाऊंगी ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए। ओके, आपको पिछली बार समझ में आया था ना, इजी लगा था ना, इसीलिए मैं कंटिन्यू वैसे ही करूंगी। ओके, तो एल्कोहल के निर्माण की विधियां तीन हैं। पहली, एल्कोहल का निर्माण हम करेंगे एल्कीन द्वारा। किसके द्वारा? एल्कीन द्वारा। उसके बाद हम करेंगे कार्बोनिल यौगिकों के अपचयन द्वारा, कार्बोनिल यौगिकों के अपचयन द्वारा। उसके बाद हम लिखेंगे क्या, ग्रिन्यार अभिक्रमक द्वारा। ठीक है, ग्रिन्यार अभिकर्मक सब जानते हैं। एल्को एल्कीन से फिर से दो भागों में अपन पढ़ेंगे, अम्ल उत्प्रेरित, अम्ल उत्प्रेरित, अम्ल उत्प्रेरित जल योजन द्वारा। दूसरा पढ़ेंगे हाइड्रोबोरीकरण ऑक्सीकरण द्वारा।
ओके, कार्बोनिल यौगिकों के अपचयन में दो ही चीजें पढ़ेंगे, एल्डिहाइड द्वारा हमेशा एक डिग्री अल्कोहल बनेगा और कीटोन द्वारा दो डिग्री अल्कोहल बनेगा। ओके, और इनमें हम उत्प्रेरक यूज करेंगे nickel, PT, PD, lithium, aluminium hydride, sodium borohydride. Grignard अभिकर्मक में भी सिमिलरली हम लोग एल्डिहाइड और, और कीटोन द्वारा पढ़ेंगे। इनकी अभिक्रिया से हमें वही एक डिग्री और दो डिग्री अल्कोहल प्राप्त होगा। डन, चार्ट क्लियर है, बात समझ में आ गई है। फटाफट इसको उतारेंगे बेटा। अगर जिस बच्चे को इस तरीके से ही बात याद है, इसका मतलब उसके लिए ऑर्गेनिक तो उंगलियों पे खेली जा रही है भाई, सबसे इजी टॉपिक है। दूसरी बात, कुछ बच्चे बोल रहे थे कि अलग-अलग चीजें अलग-अलग तरीके से, नहीं, एनसीईआरटी के सिलेबस में जो टॉपिक्स है वही टॉपिक पढ़ाए जा रहे हैं। नीट में मैं कहूं आप आज ही गांठ बांधे इस बात को, एनसीईआरटी की बुक को यदि आपने पढ़ लिया है तो नीट क्रैक करने से आपको कोई नहीं रोक सकता, मैं कहूं कोई नहीं। बस उसके लिए ये शर्त है कि आप एनसीईआरटी को कम से कम दस या पंद्रह बार एक जो सब्जेक्ट है उसकी बुक को पढ़ डालो। इतना समय तो अपने पास होता है, अपने पास पूरे बारह महीने का समय, एक साल का समय होता है, एक साल में हम इतना तो पढ़ सकते हैं। अगर जिस बच्चे ने हम जो पढ़ा रहे हैं वो और एनसीईआरटी बुक को बराबर रेगुलर पढ़ा है तो मैं कहूँ एक साल में सिलेक्शन होता ही है। आप लिख लो इस बात को, बस उसके लिए तुम बस ध्यान से पढ़ो। ओके, चले, क्लियर हो गया। अब चलते हैं अपन, सबसे पहले शुरू करते हैं एल्कीनो द्वारा। ओके डन, आ जाइए जी, आ जाइए। सबसे पहला टॉपिक एल्कीनो द्वारा, और एल्कीनो द्वारा में भी किसके द्वारा सबसे पहले पढ़ोगे, जरा ध्यान देना। सबसे पहले पढ़ोगे आप किसके द्वारा, अम्ल उत्प्रेरित जल योजन द्वारा। Okay done. अम्ल उत्प्रेरित जल, क्या कहना चाहते हैं, बात कुछ समझ नहीं आई। अम्ल से जो जल का अणु रिएक्शन करता है, अम्ल से निकलकर वो अम्ल उत्प्रेरित जल होता है, अम्ल उत्प्रेरित जल योजन द्वारा। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि एल्कीन जो अपने पास है उसकी अभिक्रिया हम लोग H2O के साथ डाइल्यूट H2SO4 की उपस्थिति में जब कराते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है? हमें प्राप्त होता है, जरा ध्यान देना, C इधर H इधर OH। क्लियर, बात समझ में। लेकिन ये हुआ कैसे, इसकी क्रियाविधि क्या है, इसकी मैकेनिज्म क्या है, जरा मैकेनिज्म पर एक बार नजर डाल दें ताकि बात समझ में आ जाए। आइए जी आइए, मैकेनिज्म देखो, क्रियाविधि देखो, सब बच्चे ध्यान से, क्रिया, ठीक है। क्रियाविधि का मतलब होता है कि हम किसी भी जल युक्त यौगिक है, अम्ल है, उसके अंदर अपन किस तरीके से जल की अभिक्रिया उस यौगिक से करवाएंगे, राइट। तो सबसे पहले कहा क्या, सबसे पहले कहा कि H3O plus के इलेक्ट्रॉन्स नहीं, इलेक्ट्रॉन्स नहीं आक्रमण द्वारा, द्वारा। आ जाओ, क्या कह रहे हैं, पहले तो H3O plus बनना चाहिए, तो क्या करेंगे पता है, जरा ध्यान देना, H2O plus H2SO4 reaction करेगा, जल योजित होगा, अम्ल से उत्प्रेरित होगा, H plus HSO4 minus, ये इसके साथ जुड़ा, जैसे ही जुड़ा बन गया H3O positive plus H क्या, H2SO4। यहां तक कोई दिक्कत तो बता सकता है कोई भी, कोई भी बच्चा। क्लियर? ओके, आओ दूसरा, अब इसमें ही अपन लिखेंगे इलेक्ट्रॉन्स नहीं आक्रमण, किसके ऊपर, एल्कीन पर। कर दूं? C H three C H two double bond C H two, ठीक, टूटा, एक पर प्लस एक पर माइनस, यहां क्या आया? एच थ्री ओ पॉजिटिव, ठीक। अब ये क्या करेगा? ये जाकर यहां पर अटैक करेगा। कैसे करेगा? सी एच टू, यहां तो क्या आ गया? पॉजिटिव चार्ज, यहां क्या आ गया? सी, इधर क्या आया? ऑक्सीजन, यहां हाइड्रोजन, यहां एच और यहां एच। यस और नो, बात समझ आई कि नहीं? जल्दी बताओ, उतारो जल्दी, क्या कहना चाहता है ये, जल्दी जल्दी जल्दी। बात समझ में आ गई? तो यहाँ पर ये कह रहा है कि अच्छा, इसको डायरेक्ट ही कर दो ना, इतना क्यों जाना किसी के पास। लो एच थ्री ओ प्लस बन गया, तो हम लोग इस एच थ्री ओ प्लस में से क्या लेंगे? यहाँ देखो भाई, डबल बॉन्ड सी एच टू में डायरेक्ट रिएक्शन करवा देती हूँ, मेरे बच्चों को क्यों दिखाना। यहाँ एच ओ एच और यहाँ पर एच, ठीक। अब यहाँ पर आया माइनस, तो यहाँ पर प्लस, यहाँ से ये बंद टूटा, यहाँ क्या है प्लस, और ये टूट के क्या हो गया? जल का क्या हो गया? रिमूवेशन हो गया। यहाँ क्या बना भाई? सी एच टू, एक तो ये बड़ा जल्दी चल जाता है, सी एच टू सी यहाँ प्लस, और यहाँ क्या बन गया? C H two H. Yes और नो, बात समझ आई कि नहीं? सभी बच्चों को जल्दी बताओ, यहाँ पर किसका निर्माण हो गया? एच टू ओ का, राइट। एच थ्री ओ के इलेक्ट्रॉन्स ने ही आक्रमण द्वारा किसका निर्माण? जल का निर्माण। अब जो जल का निर्माण हुआ है वो जल किस पर अटैक करेगा? उस जल का कार्बोकेटायन पर अटैक। ये पहले उतारो, जल्दी से जल्दी उतारो, फटाफट फटाफट फटाफट। तो कार्बोकेटायन पर जल की क्रिया आगे वाले पेज पे कर दें, आ जाओ, ये लो भाई। तो अब करते हैं अगला आक्रमण किस पर? एच टू ओ का कार्बोकेटायन पर आक्रमण।
चले बिल्कुल आ जाओ। CH2 positive, CH2 के साथ H लगा हुआ था, प्लस H2O, ठीक। चले आ जाओ। अब यहां से क्या हुआ भाई, यहां से ये क्या करेगा, ये जल का अणु अटैक करेगा किसके ऊपर, कार्बोकेटायन पर। तो आप देखेंगे इस तरह CH3, इधर CH2 था ना जिस पर प्लस चार्ज था, वो जुड़ेगा O H H, और यहाँ क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज। यहाँ पर ये अटैक किया और यहाँ पर ये जुड़ गया। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं हम आगे। जब ये क्या बन गया, जल योजित कार्बन कार्बोकेटाइन जल जुड़ गया, तो अब अपन अगला पॉइंट क्या लिखेंगे, अपना दूसरा पॉइंट तो ये हो गया, तीसरा लिखेंगे किसका, हाइड्रोजन आयन का निकलना। क्लियर, निकालो भाई हाइड्रोजन आयन को। CH3 CH2 O H H, यहाँ पॉजिटिव चार्ज, यहां से H remove हो गया, माइनस लगा रही हूं, ध्यान दे देना। CH3 CH2 O H, yes और नो, यहां क्या बच गया, H plus. अब ये H plus किसके साथ रिएक्शन करेगा, H plus reaction with HSO4 minus is equal to H2SO4। Done, बात समझ में आ गई होगी, क्लियर हो गया टॉपिक? यस, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ये है आपका क्या, अम्ल उत्प्रेरित जल का जुड़ना या फिर अम्ल उत्प्रेरित जल योजन अभिक्रिया, जिससे हमें क्या प्राप्त हो गया, एक डिग्री एल्कोहल। बच्चों इतना खोल कर एटम्स को दिखाने का पर्पस क्या है कि आपको एक एक पॉइंट, एक एक बंद कैसे टूटता है और जुड़ता है वो समझ में आ जाए। फटाफट उतारेंगे, जल्दी से देखें, चलते हैं आगे। आगे का टॉपिक देखेंगे जरा। अब दूसरा है भाई, अब अपन अगला पॉइंट क्या है अपना, हाइड्रोबोरीकरण व ऑक्सीकरण।
हाइड्रोबोरीकरण यानी बोरोन का जुड़ना और उसके बाद उस एल्कीन का क्या हो जाना, ऑक्सीकरण हो जाना। क्लियर? आ जाओ तो फिर क्या है, कॉमन रिएक्शन क्या है वो देख लेते हैं, उसके बाद अपन चलेंगे मैकेनिज्म के ऊपर। कॉमन रिएक्शन क्या कहती है, जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे। कॉमन रिएक्शन कहते हैं कि तीन mole C H three C H double bond C H two का यदि आप लेते हैं तो और रिएक्शन कराते हैं आप बी एच थ्री के साथ, या फिर आप ऐसा भी लिख सकते हैं हाफ बी टू एच सिक्स। बोरीकरण, बोरोन का जुड़ना, तो बोरोन तो चाहिए, राइट, हाँ या ना? तो बी टू एच सिक्स तो इलेवन में पड़ा है। तो अब इसकी जब रिएक्शन होती है तो अपन देखते हैं कि अब इसका प्रोडक्ट क्या बनेगा। जल्दी जल्दी देखो, फटाफट बताएंगे, किस किस को पता है जल्दी से बता दो, फटाफट फटाफट फटाफट। चले, ओके। अब देखो अपने पास ये है, तो इसकी डायरेक्ट रिएक्शन यदि मैं देखूं तो अपने पास बनता है बेटा ये C H three C H two C H two O H के तीन मोल और साथ में बनता है बेटा क्या, अच्छा पहले ये दिखा दो भाई, सीधा ओ एच मत दिखाओ, मेरे बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, बोरोन कहाँ गया मैडम। ओके ओके, नहीं नहीं दिखा रही, बोरोन जोड़ दिया। फिर इसकी रिएक्शन करवाई किसके साथ, हाइड्रोजन परऑक्साइड के साथ बेस की उपस्थिति में, और बन जाता है आपके पास C H three C H two C H two O H के कितने मोल, तीन mole plus H three B O three, boric acid. Yes और नो? चलो जी ये बात तो क्लियर है, यहां तक तो टॉपिक समझ में आ गया, पर मैकेनिज्म मैडम सही बात है, मेरे बच्चों को तो क्रिया विधि से ही मतलब है भाई। क्रिया विधि आओ भाई दिखाते हैं क्रिया विधि कैसे बना है। बेटा ध्यान दो, बोरोन बी एच थ्री, बोरोन और हाइड्रोजन की बात करें तो बोरोन हमेशा क्या होता है, एक अधातु है बोरोन, जो इलेक्ट्रॉन का क्या करती है, अपने पास ना रखकर दान करती है। तो जनरली हाइड्रोजन पर प्लस और बोरोन पर माइनस रहना चाहिए, पर ये एक ऐसी रिएक्शन है जिसमें हाइड्रोजन पर क्या आएगा माइनस और बोरोन पर क्या आएगा प्लस।
यस और नो, बात समझ में आई या नहीं, क्लियर हुआ या नहीं? ये बात तो आपको ध्यान रखनी होगी कि बोरोन जो है, इलेक्ट्रॉन की बोरोन के पास कमी होती है, इलेक्ट्रॉन न्यून तत्व है बोरोन, ओके, हमेशा प्लस चार्ज कंटेन करता है। चले, ओके जी, ओके, ये बात ठीक है, समझ में आ गई होगी। तो अब ऐसे ही रिएक्शन को करना है। आइए शुरू करते हैं। C H three C H double bond C H two plus B H three, ठीक है बेटा। यहां से बंद टूटा, जब टूटा तो इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट, ये माइनस और यहाँ पर प्लस। यहां से टूटा तो बी एच टू क्या प्लस और एच माइनस, यानी कि देखा जाए तो हाइड्रोजन की इलेक्ट्रॉनिक नेगेटिविटी ज्यादा है बोरोन के केस में, हमेशा नहीं होती। तो हाइड्रोजन यहाँ अटैक करेगा और ये यहाँ पर। सबको बात क्लियर हो चुकी है। तो प्रोडक्ट बनेगा C H three C H two C H two B H two. बात समझ में आ गई तो फटाफट कमेंट में यस मैम लिखेंगे जल्दी से, और ये मैकेनिज्म को देखेंगे। सेकंड पॉइंट, सेकंड एक और मोल लेना पड़ेगा भाई। C H three C H double bond C H two reaction with किसके साथ? सी एच थ्री। अच्छा, मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए। तो अपने पास क्या है? H two B C H two C H two C H three, right. यहां से फिर टूटा, H plus, sorry H minus B H plus, okay, बंद टूटा माइनस प्लस। ये बात तो समझ में आए। यहाँ प्लस क्यों आया? क्योंकि यहाँ सी एच थ्री जुड़ा हुआ है इंडक्टिव इफेक्ट की वजह से। तो यहाँ पे ये, यहाँ पर ये। प्रोडक्ट क्या बना राजा बच्चों? C H three C H two C H two. बेटा ये और ये कंपाउंड सेम हो गया, तो इसका मैं होल स्क्वायर करके बी एच लिख सकती हूँ। जल्दी बताओ, यस और नो? यस। चले आगे आओ, थर्ड। अब ये कहता है फिर से एक मोल लेना पड़ेगा, तीन मोल चाहिए। C H three C H double bond C H two plus क्या सी एच, यहां पर अपने पास बी एच है ना, यस है, और यहाँ पर टू लगा है, C H two C H two C H three. Clear? यहां से फिर टूटा H माइनस बी प्लस, यहां टूटा, यहां माइनस, यहां प्लस, प्लस के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस, प्रोडक्ट बना C H three C H two C H two का होल थ्राइस बी। राइट बच्चों, बात समझ में आ गई होगी, रिएक्शन की मैकेनिज्म क्लियर हो रही है, हो रही है ना? हाँ, तो अब अपन लिखेंगे लास्ट में क्या, ऑक्सीकरण, बोरीकरण हुआ कि नहीं, बोरोन जुड़ा कि नहीं? यस मैम लिखो, जल्दी लिखो, बातें मत करो भाई। अरे बातें करोगे तो ये पता नहीं चलेगा मैकेनिज्म कहाँ प्लस का माइनस हो गया। बाद में बात करेंगे, क्लास ऑफ होने के बाद पांच मिनट पक्का बात करेंगे, प्रॉमिस। पहले पढ़ो, जल्दी आ जाओ, जल्दी जल्दी इधर ध्यान दो। तो ये आया अपने पास C H three C H two बेटा सी एच टू का whole thrice B, reaction with hydrogen peroxide presence in base NaOH। इसके भी कितने मोल? तीन मोल। कितने OH? OH, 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 yes और नो? तीन मोल, यानी छह हो गए ना OH OH। ओके, तीन OH कौन ले गया? ये, और तीन कौन ले गया? बोरोन। प्रोडक्ट क्या बना? H three B O three plus C H three C H two C H two O H. कितने मोल? तीन मोल। क्लियर? बात समझ में आई? बोरीकरण समझ में आया? ऑक्सीकरण समझ में आया? यस, फटाफट लिखेंगे यस मैम। चलते हैं आगे, उतार लिया होगा। ओके जी, ओके। अब चलते हैं अपन अपनी नेक्स्ट अभिक्रिया पर। सेकंड क्या है? कार्बोनिल, कार्बोनिल यौगिकों का क्या बेटा? अपचयन। अच्छा, आप में से कितने बच्चे जानते हैं अपचयन का मतलब? कितने जानते हैं? सच बताना, झूठ नहीं, सच बताओ, कितने बच्चे जानते जानते हो? अच्छा ठीक है। एक आज एक काम करो, आज मैं एक ट्रिक लिखा रही हूँ, वो सब बच्चे ध्यान से, ऑक्सीकरण का क्या और अपचयन का क्या था, ठीक है। ऑक्सीकरण तब तक करो जब तक अम्ल ना बन जाए, और उससे भी ज्यादा ऑक्सीकरण करना है तो वो कार्बन डाइऑक्साइड और H2O माना टूट जाए, तब तक ऑक्सीकरण होता है, ठीक। चले तो देखो जरा, एल्केन, ऑक्सीकरण, एल्कोहल, ऑक्सीकरण, एल्डिहाइड और कीटोन, ऑक्सीकरण, एल्डिहाइड और कीटोन। फिर ऑक्सीकरण क्या, किसका ऑक्सीकरण होगा? एल्डिहाइड कीटोन का, तो अम्ल, कार्बोक्सिलिक अम्ल। अम्ल का यदि फिर आप ऑक्सीकरण कर देते हैं H2O plus CO2 बन जाता है। ठीक, ये तो है ऑक्सीकरण। अच्छा, अब अपचयन बताओ, उल्टा कर दो, अपचयन यानी ऑक्सीकरण तब तक जब तक अम्ल ना बने और अपचयन तब तक जब तक एल्कोहल ना बने। ओके, बात समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी अपचयन करना है तो एल्केन तक आ जाओ भाई। बात समझ में आ गई, यहां तक सबको पता होना चाहिए। ये नीट और ट्वेल्थ क्लास के बच्चों दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर जो बच्चा इसको ध्यान से पढ़ रहा है इसका मतलब उसको कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है। ओके, बात समझ में आ गई, टॉपिक क्लियर हो गया, तो चलते हैं आगे। तो अपने को कार्बनिक यौगिकों का अपचयन करना है, यानी कि वहां से ऑक्सीजन को कम करना है और हाइड्रोजन को जोड़ना है। ठीक, एक चीज और, जब भी आप किसी कार्बोनिल यौगिक, ये कार्बोनिल है, इसको जब भी तोड़ो तो हमेशा जिस कार्बन से आप बंध तोड़ रहे हैं वहीं पर ही हाइड्रोजन जुड़ेगा। ऑक्सीजन के पास भी हाइड्रोजन और इसके पास भी, दोनों का अटैक उसी कार्बन पर और ऑक्सीजन पर होगा, दूसरी जगह नहीं। जहां से टूटा वहीं जोड़ो। क्लियर? ये बेसिक बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। अगर ये पता है, उसी कार्बन पर हाइड्रोजन जुड़ेगा जहां पर क्या, जहां पर ऑक्सीजन ऑक्सीजन कार्बन बंध टूटेगा। ओके, बात समझ में आ जानी चाहिए। अब नहीं रुकना भाई, इसके बाद नहीं कहना कि मैडम क्या हो रहा है हमें नहीं पता चल रहा। नो, मैं एक एक बेसिक बेसिक बता रही हूं। अब आपकी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप कितना अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। ओके, तो चलें वापस लिख देते हैं, कार्बोनिल यौगिकों का क्या, का अपचयन। आओ भाई, सबसे पहले किसका? एल्डिहाइड का, एल्डिहाइड और फिर कीटोन। ठीक है, एल्डिहाइड में आ जाओ। एल्डिहाइड में H C double bond O H, जरा ध्यान दें, ठीक। अच्छा, इस तरह ना बना के मैं वैसे बनाऊं जरा बेटर होगा। H C double bond O H, अपचयन, कोई ना कोई धातु चाहिए, निकल, पीटी और पीडी। यही क्यों ले रहे हैं? क्योंकि ये वो धातुएं हैं जो आसानी से अपने में से हाइड्रोजन गैस को उत्सर्जित कर देती है, अत्यधिक रिएक्टिव होती है, इसीलिए इनका यूज किया जाता है। दूसरा सोडियम बोरोहाइड्राइड, ये सब अपने को H2 देंगे और अपना यहां से बंद टूटेगा। जैसे ही टूटा, यहां पर माइनस, यहां पर प्लस, क्या बन गया बेटे? H C H O H H। बात समझ में आ गई होगी। दो हाइड्रोजन दिख रहे हैं, एक प्लस में है तो एक माइनस में है। क्यों ऐसा? क्योंकि H2 gas जब आयनित होगी तो एक प्लस और एक माइनस तभी तो जुड़े हैं H2, plus का माइनस के साथ, माइनस प्लस के साथ। यस और no? As similar as H C double bond O, sorry sorry sorry, H C O H H H. Clear? बात समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे। ओके, ये तो हो गया एल्डिहाइड का। ये कितना डिग्री है जरा देख लें। C H three O H, एक डिग्री, हाँ या ना? हाँ या ना, जल्दी बोलो। ये भी तो सी एच थ्री ओ एच ही है। ये सब क्या है? एक डिग्री, एक डिग्री। अब दूसरा कितना? कीटोन का। आ जाओ भाई, कीटोन का फॉर्मूला क्या होता है राजा बच्चों? C H three C double bond O C H three, बंद टूटेगा यहीं से। सिमिलरली क्या रिएक्शन किसके साथ? Sodium borohydride, lithium aluminium hydride भी ले सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। निकल, पीटी, पीडी। ओके, बात समझ आई? यहाँ सबसे सब क्या देंगे? एच टू एच टू। क्या बनेगा आंसर? सब बच्चे एक साथ बताएंगे, जल्दी बोलो, फटाफट कमेंट में लिखो जल्दी, सबको आना चाहिए अब तो, जल्दी बताओ।
C H three C O H H C H three. अगर इसे मिक्स करके लिखें C H three C H O H C H three, C H three C H O H C H three. Yes और नो फटाफट कमेंट में बताएंगे। तो ये है आपकी कौन सी कार्बोनिल यौगिकों के अपचयन द्वारा, यानी एल्डिहाइड कीटोन का जब अपचयन होता है, आपको पता है एल्डिहाइड कीटोन का जब अपचयन होता है तो अपचयन में क्या बन जाता है? एल्कोहल बन जाता है। यस और नो? बन गया एल्कोहल। कितना डिग्री? दो डिग्री। यस, फटाफट लिख दो कमेंट में यस मैम, जल्दी करो भाई। अरे मुझ में इतना जोश है, तुम भी थोड़ा दिखा दो जोश है कि हाँ मैडम हमें समझ में आ रहा है, हम पढ़ रहे हैं, जल्दी करो। चले, ओके जी ओके, आगे चलते हैं। अब देखो अगला लास्ट अभिक्रिया किसके द्वारा? ग्रिन्यार अभिकर्मक द्वारा। ग्रिन्यार अभिकर्मक, ओके यस, ग्रिन्यार अभिकर्मक द्वारा क्या होता है? ग्रिन्यार अभिकर्मक कौन कौन जानता है? आप सब जानते हैं, मैंने रिएक्शन बताई हुई है, जल्दी बताओ ग्रिन्यार अभिकर्मक का फॉर्मूला बताओ क्या होता है, जल्दी लिखना कमेंट में फटाफट फटाफट, मैं नहीं बता रही इस बार, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी, क्या होता है? यस, याद है ना? याद तो है भाई, पढ़ते तो हो तुम, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, पता होना भी चाहिए। ग्रिन्यार अभिकर्मक में R M G X done, आप इसकी जगह C H three M G B R लिख सकते हैं। और इस रिएक्शन में ही केवल आर माइनस में चलता है, बाकी सब में प्लस में चलता है। ओके, कॉमन रिएक्शन में करके दिखा रही हूं, उसके बाद हम एक एक रिएक्शन को अच्छे से कर लेंगे। ओके, पहला ग्रिन्यार अभिकर्मक में आर एम जी एक्स की यदि आप रिएक्शन कराते हैं तो एल्डिहाइड और कीटोन, एल्डिहाइड की जब भी रिएक्शन कराएंगे वो एक डिग्री और कीटोन की कराएंगे तो वो हमेशा दो डिग्री एल्कोहल देता है। क्लियर, बात समझ में आई? यस और नो? यस। तो अपने पास ग्रिन्यार अभिकर्मक की बात करें तो अपन देखते हैं कि अपने पास क्या है, C H three C double bond O H reaction with C H three M G B R. Okay, वहीं पर आप बात करें कीटोन की, C H three C double bond O C H three reaction with C H three C M G B R. Okay, यहाँ पर अच्छा एक और एल्डिहाइड लेना था, ले ले, अच्छा ले ही लेते, चलो फिर बाद में कहोगे कि मैडम ये क्या है। चलो भाई चलो ले ही लेती हूँ मैं, ज्यादा दिक्कत नहीं हो मेरे बच्चों को। H C double bond O H C H three C double bond O H C H three C double bond O C H three, ठीक। Reaction with R C H three M G B R, ठीक, C H three M G B R C H three M G B R. कितना इजी है देखो। आ जाओ पहले प्रोडक्ट बना दे सब में, टूटा, हाँ जी हाँ जी, जब तक टूटोगे नहीं तब तक किसी से जुड़ोगे नहीं भाई। Minus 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 plus plus plus, सही है। अब यहां से टूटा, ये तो मैंने बताया हुआ है, minus plus minus plus minus yes, आ जाओ ऊपर, ये इस तरफ, ये ऊपर, ये इस तरफ, ये ऊपर और ये इस तरफ। बताओ जल्दी प्रोडक्ट क्या बनेगा। सभी बच्चे फटाफट कमेंट में लिखेंगे। H C single bond O M G B R, ऊपर सी एच थ्री, इधर एच, ओके, यहाँ पर सी एच थ्री सी, ऊपर सी एच थ्री, नीचे O M G B R, इधर H, C H three C C H three C H three O M G B R C H three, right. अब इसका बेटा हमेशा जल अपघटन करना है। क्या करना है? जल अपघटन। जैसे ही जल अपघटन करेंगे तो ये किसमें टूटेगा? H plus O H minus, यहां से ये बंद टूटेंगे minus plus minus plus minus plus, okay yes. तो यहाँ प्लस माइनस के साथ, माइनस प्लस के साथ, सबके साथ सेम होगा। क्या बनेगा? सी एच थ्री, क्या बनेगा भाई? H C H three H O H. Functional group से जुड़ा हुआ कार्बन अन्य एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, एक degree. C H three C H three H O H. Functional group से जुड़ा हुआ कार्बन अन्य दो कार्बन से जुड़ा है, दो degree. C H three C C H three C H three अच्छा यहाँ तो हो जाएगा C H three. Functional group से जुड़ा हुआ कार्बन अन्य तीन से जुड़ा हुआ है तो तीन डिग्री। बात समझ में आ गई? यस और नो? जल्दी, कितना इजी है, है ना? बिल्कुल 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 है। तो इसी प्रकार आपको पढ़ना है, बात समझ में आ जानी चाहिए, तभी आगे अच्छा समझ में आएगा। क्लियर? तो फटाफट कमेंट लिखो यस मैम। तो बच्चों ये विरचन की विधियां थी किसके? एल्कोहल के, जो आपको समझ में आ गई है, राइट? फटाफट जल्दी से इनके नोट्स आज ही बना लेना और आज ही प्रैक्टिस करना शुरू कर देना, ताकि आने वाले जो लेक्चर्स हैं इस चैप्टर के वो क्लियर हो जाएं। ओके, एल्कोहल के भौतिक और रासायनिक गुणधर्म क्या होते हैं आप सबको पता है ना? भौतिक गुणधर्म का मतलब क्या होता है? वे गुणधर्म जो किसी भी पदार्थ के बाह्य अवस्था को देखकर हम लोग उसको पहचान जाएं, वो उसके कौन से गुणधर्म होते हैं? भौतिक गुणधर्म होते हैं। वहीं पर यदि हम बात करें कि इंटरनली कोई परिवर्तन हो रहा है और नया प्रोडक्ट हमें मिल रहा है, तो वो आपके रासायनिक परिवर्तन है। कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल। तो भौतिक गुणधर्म में हम बेसिकली क्या पढ़ते हैं? भौतिक गुणधर्म में हम बेसिकली ये देखते हैं कि अवस्था क्या है, है ना। जनरली अवस्था की बात करते हैं तो कहा गया C1 से C12 तक सभी जो एल्कोहल्स होते हैं वो क्या होते हैं भाई? रंगहीन और किस अवस्था में होते हैं? वाष्पशील अवस्था में होते हैं। ओके, कोई दिक्कत नहीं, होनी भी नहीं चाहिए। जनरली एल्कोहल वाष्पशील होते हैं क्योंकि इनके अणुओं के मध्य दुर्बल हाइड्रोजन बंध पाया जाता है, इसलिए जल्दी से वाष्पीकृत हो जाते हैं। ओके, आइए सेकंड, अगर रंग की बात करूं तो ये क्या होते हैं? रंगहीन। देखो लिख ही दिया है मैंने वैसे पहले ही, फिर भी लिख देती हूँ। उसके बाद में अगर अपन बात करें, अवस्था हो गई रंग, और ये लिखा है गंध। बेटा इनकी गंध कैसी होती है? इनकी मधुर गंध होती है। कैसी गंध होती है? इनकी मधुर गंध होती है। किनकी? एल्कोहल्स की। एल्कोहल की मधुर गंध होती है, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, इसकी जो स्मेल होती है, वैसे तो मधुर शब्द दिया गया है, लेकिन अपन लोगों को थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन होने लग जाता है जब इसकी गंध आती है ना, सर में चढ़ जाती है, थोड़ा सा क्या होता है, सर में दर्द होने जैसी स्थितियां उत्पन्न हो जाती हैं। क्लियर? अब इसके अंदर दो टॉपिक इंपॉर्टेंट होते हैं जो हमें अच्छे से पढ़ने चाहिए, वो होते हैं विलयता, विलयता और दूसरा होता है गलनांक क्वथनांक, गलनांक और क्वथनांक।
क्लियर? बात समझ में? इनको अपन थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं ताकि इनसे आने वाले क्वेश्चंस हमसे हल हो जाएं। ओके, आइए सबसे पहले बात करेंगे अपन विलयता की। <clears throat> विलयता मतलब क्या होता है बेटे? विलयता का मतलब होता है किसी एक पदार्थ का दूसरे में घुलने की क्षमता जितनी होती है वही उसकी विलयता कहलाती है। ठीक बात है, कोई दिक्कत भी नहीं है। लेकिन विलयता एल्कोहल में किस तरह डिफाइन है? तो कहा कि अणुभार के आधार पर विलयता कैसी होगी, वहीं पर यदि अणुभार समान हो तो मॉलिक्यूल शाखित हो जाए और अशाखित हो जाए तो, तो उसकी विलयता पर क्या प्रभाव पड़ेगा। ध्यान दो बच्चों कि अणुभार यदि बढ़ता है तो विलयता हमेशा क्या होती है, अणुभार के साथ विलयता का कॉन्सेप्ट हमेशा कैसा होता है, अणुभार के साथ विलयता हमेशा घटती है, व्युत्क्रम संबंध है, राइट। वहीं पर यदि मैं बात करूं शाखित की तो विलयता समानुपाती अणुभार, और वहीं पर अशाखित की बात करूं तो अणुभार अणुभार व्युत्क्रमानुपाती विलय। बात समझ आ रही है कि मैं क्या कहना चाह रही हूं? कि अगर मैं ये कह दूं कि अणुभार की विलयता के साथ यदि शाखित में बढ़ती है और अशाखित में घटती है, ऐसा क्यों है अभी मैं समझा देती हूँ, जरा ध्यान से सुनना। ओके, जितना मैं शब्दों पर जोर दे रही हूं इसका मतलब वो इंपॉर्टेंट है। ओके, आराम से पढ़ो पर समझ आना चाहिए। ओके, बातें नहीं करो, बातें करो तो समझ में नहीं आएगा। ध्यान दो इधर, अणुभार बढ़ने पर विलयता घटती है, कैसे? ध्यान दो, अणुभार जैसे C H three O H, C H three, C H two O H, C H three, C H two, C H two O H, इसमें एक कार्बन है, दो कार्बन है, तीन कार्बन है, राइट। यानी इन समूहों में देखा जाए तो एक सी एच टू ग्रुप लगातार बढ़ता जा रहा है, हाँ या ना? जल्दी बता दो, फटाफट बता दो, इन सब में कौन सा समूह बढ़ता जा रहा है बेटा? सी एच टू समूह। और ये ऐसा समूह है जो कार्बन श्रृंखला युक्त है और ये हमेशा क्या होते हैं? द्रव विरोधी होते हैं, यानी जल के साथ में क्या होते हैं? डिसॉल्व नहीं होते, द्रव विरोधी भाग है ये। ओके, तो द्रव विरोधी भाग है ये, तो अपन कह सकते हैं कि जैसे जैसे अणुभार क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, अणुभार बढ़ता जा रहा है, तो क्या होता जाएगा, तो विलयता हमेशा क्या होती जाएगी। अगर दो द्रव विरोधी यानी ये दुश्मन बढ़ते जा रहे हैं तो संबंध अच्छे कैसे होंगे, राइट। तो वही कह रहा है कि विलयता जो है वो हमेशा क्या होती जाती है, विलयता कम होती जाती है। विलयता का सीक्वेंस इस तरह आ जाएगा, एक जिसमें एक कार्बन है, फिर दो कार्बन है, फिर तीन कार्बन है, तो विलयता धीरे धीरे क्या होती जा रही है, घटती जा रही है। बताओ बात समझ आई कि नहीं, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, जल्दी बताओ। यहां से क्वेश्चन कंफर्म आएगा, कंफर्म। बच्चों ध्यान दो, ध्यान दो। कई बार बच्चे कहते हैं ना, मैंने देखा है कमेंट में, है ना, कि मैम आप फ्री में पढ़ा रहे हो क्या, आप इसकी फीस ले रहे हो क्या। बेटा पता है, बात फ्री और पैसे देकर पढ़ने की नहीं है, बात पढ़ने की है कि आपका मन पढ़ाई में लग रहा है या नहीं। पैसे की कीमत से ज्ञान को खरीदना असंभव है, क्योंकि ज्ञान एक क्या हो सकता है, इतना कीमती है जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती, लेकिन हम उसे फिर भी वो चीज करवा रहे हैं। आपको जब हम अवेलेबल करवा रहे हैं यूट्यूब पर, तो भी आप उस चीज का फायदा नहीं उठा रहे हैं, सोचो, है ना। तो इसका मतलब तो फिर आप वही बात है, पैसे देकर ही पढ़ना चाहते हो तो ठीक है भाई, क्यों, सही है। तो ऐसा नहीं करो बेटा, आपको जब फ्री में अवेलेबल है क्लासेस तो आप पढ़ो ना, बातें क्यों कर रहे हो फिर, पढ़ाई करो। इधर देखो, ध्यान से देखो, राइट, आ जाओ। अब देखो अणुभार और विलयता, अणुभार और विलयता का क्या मतलब है? अणुभार और विलयता का मतलब है कि अब अगर आपने अणुभार समान रख लिया, जैसे आपके पास चार कार्बन की एक श्रृंखला है CH2, ध्यान देना, CH3, CH2, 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 OH, ठीक। इसी को मैं ऐसे लिख दूं CH3, CH, CH3, CH2, OH, वहीं पे मैं ये लिख दूं CH3, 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 CH, अच्छा OH, ओके, ठीक है। आओ भाई बच्चों ध्यान दो, आपके पास अणुभार समान है, चार कार्बन का ही है, तो अगर वो सिंपली इस तरह लिखा गया है, ठीक, तो उसकी विलयता हमेशा क्या होगी, शाखित में और अशाखित में। अशाखित की यदि आप बात करें तो अशाखित श्रृंखला यदि बढ़ती जाती है तो हमेशा विलयता घटती जाती है, कोई दो राय नहीं। लेकिन यदि शाखित है तो क्या होगा? देखो यहां पर ये कितना एरिया कवर कर रहा है, यहां देख के पता चल रहा है, यहां उससे कम और यहां और भी कम एरिया कवर कर रहा है, हाँ या ना? तो पृष्ठीय क्षेत्रफल जितना कम, विलयता उतनी ही ज्यादा होती है। यानी कि अगर आप किसी चीज को शाखित कर दें, जैसे मैं एग्जांपल देती रहती हूँ कि अगर चार भाई एक ही साथ एक ही घर में रह रहे हैं तो उनके बंध को तोड़ना संभव नहीं है क्योंकि वो यूनिटी है। लेकिन वही चारों भाई यदि अलग-अलग घर में रह रहे हैं तो उन्हें कोई भी कैसे भी क्या कर सकता है, भड़का करके उनके रिश्तों को तोड़ सकता है। ठीक वैसे ही तो यहाँ पर वो अलग-अलग हो चुके हैं तो बंध क्या हो गया, दुर्बल, और दुर्बल होने की वजह से क्या हो जाएगा, वो आसानी से किसी के अंदर डिसॉल्व हो जाएगा। बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को, तो फटाफट इसको उतारो भाई, जल्दी से देखें ताकि बात समझ में आ जाए। चलें, ओके जी ओके, अब चलते हैं हम आगे। अपना अगला टॉपिक विलयता का कॉन्सेप्ट सबको समझ में आया तो जल्दी से लिख दो यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके, आपका समय बहुत कीमती है, इसकी कदर हमें तो है पर आपको नहीं है, इसलिए आप भी कदर करो भाई, बातें नहीं करो। चलो जी चलो आगे। अगला कॉन्सेप्ट है क्या बेटे, गलनांक और क्वथनांक। ठीक बेटे, बात समझ में आई हाँ या ना? अब सोच रहे होंगे, आप सोच भी रहे होंगे कि गलनांक क्वथनांक क्या है, है ना? पता है ना, वह निश्चित ताप जिस पर कोई द्रव उबलता है तो वह क्वथनांक है, और कोई ठोस पिघलता है तो वो उसका गलनांक कहलाता है। जल्दी से बताओ यस और नो, जल्दी जल्दी जल्दी, बात समझ में आ गई होगी। तो अब अपन बात करें अगर गलनांक क्वथनांक की, तो बेटा ध्यान करना कि गलनांक क्वथनांक जब भी आप बात करेंगे तो वहां पर बंध की बात आती है, और एल्कोहल में जो बंध होता है वो हाइड्रोजन बंध होता है, उसी के बेस पर गलनांक क्वथनांक को डिफाइन किया गया है, राइट। तो सबसे पहले बात आती है कि हाइड्रोजन बंध क्या होता है। जब हाइड्रोजन दो अधिक विद्युत ऋणी तत्वों के साथ जुड़ जाता है तो एक के साथ तो क्या करता है, सहसंयोजक बंध बनाता है, और दूसरे के साथ हाइड्रोजन बंध, सॉरी स्थिर वैद्युत, स्थिर वैद्युत आकर्षण बल, बल या बंध बनाता है, राइट। इसी स्थिर वैद्युत आकर्षण बल को कौन सा बंध कहते हैं बच्चों? हाइड्रोजन बंध कहते हैं। बात समझ में आई कि हाइड्रोजन बंध क्या होता है? जब हाइड्रोजन दो अधिक विद्युत ऋणी तत्वों के मध्य स्थित होता है तो एक के साथ सहसंयोजक और दूसरे के साथ स्थिर वैद्युत आकर्षण बंध बनाता है। यही स्थिर वैद्युत आकर्षण बल बंध हाइड्रोजन बंध कहलाता है, ठीक। तो ये दो प्रकार के होते हैं, अंतः और अंतर, ठीक। इसे अंतरा भी कहते हैं, या यूं कहूं इंटर, ठीक। बात समझ में आ गई। फटाफट उतारेंगे जल्दी से इंट्रा और इंटर को, ठीक। चले, बात समझ आई। अब इंटर और इंट्रा क्या? जब अंतः का मतलब होता है कोई भी, जैसे इस तरह कोई मॉलिक्यूल है, फिनॉल है और उस पे फ्लोरीन लगा हुआ है, एक ही मॉलिक्यूल में उपस्थित परमाणुओं के मध्य जो बंध बन जाता है उसे अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध कहते हैं। वहीं यदि मॉलिक्यूल क्या हो जाता है, R O H H O R H O R, right. तो इस प्रकार अपन देखते हैं कि जब अलग-अलग अलग-अलग मॉलिक्यूल्स के मध्य समान मॉलिक्यूल समान हो सकता है, पर अणु अलग-अलग तो हैं, पर इसमें तो एक ही अणु है, इसमें अलग-अलग है, तो कहा गया इसे अंतरा अणुक या फिर इंटर हाइड्रोजन बंध कहा जाता है। ठीक बात। चलो जी चलो, बात समझ में आ गई। अब बात हमेशा ध्यान रखो, यदि यदि बंध इस तरह से बन रहा है तो वहां पर क्या होगा, गलनांक क्वथनांक क्या होंगे, और यहां पर यदि बंध बन रहा है तो गलनांक क्वथनांक क्या हो। जरा ध्यान से देखो और फटाफट कमेंट में बताओ कि बंध में कौन सा गलनांक क्वथनांक कब अधिक होते हैं। जल्दी, अब मैं इंतजार कर रही हूं, आप बताएंगे कौन सा प्रबल होगा और कौन सा दुर्बल होगा। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, सभी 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 जल्दी बताओ भाई।
आइए जरा आगे बात कर लेते हैं। बेटा यदि अपने पास मॉलिक्यूल यूं कर दूं कि अगर आपके पास अंतःअणुक हाइड्रोजन बंध बन रहा है तो वहां पर गलनांक क्वथनांक क्या होंगे? उच्च होंगे, वो आसानी से टूटेगा नहीं। लेकिन यहां पर यदि बंद होगा तो वो आसानी से टूट जाता है। तो ऐसा भी कहा गया है कि अणुभार बढ़ने पर गलनांक क्वथनांक क्या होते हैं? उच्च होते हैं, राइट। अणुभार जैसे जैसे बढ़ता जाएगा गलनांक क्वथनांक बढ़ते चले जाते हैं। एक कॉन्सेप्ट और यहीं पर बता देती हूँ। इस कंडीशन में यदि आप अम्लता की बात करें तो क्या होगा, एसिडिक नेचर की बात करें तो यहां पर अम्लता कम और यहां पर अम्लता ज्यादा होगी। क्यों? क्योंकि अगर हाइड्रोजन इसके साथ बंध बना लेता है तो क्या फिर वो हाइड्रोजन निकल पाएगा? कभी नहीं, वो बंध कभी नहीं तोड़ेगा। इसीलिए यहां पर बंध प्रबल होगा और वहां पर अम्लीयता भी क्या होगी? कम होगी। यहां बंध दुर्बल होगा, हाइड्रोजन चला जाएगा और क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगी? अम्लता ज्यादा हो जाएगी। बात क्लियर हो गई सभी बच्चों की? तो चलते हैं आगे, फटाफट इसको उतारेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम की दृष्टि से। बारहवीं क्लास वालों आंखें खोल लो बेटा, अब तो जाग जाओ मेरे सूरवीरों, जागो प्यारे जागो, क्योंकि पढ़ना जरूरी है बेटे। चलें आइए अब चलते हैं आगे। अब ये तो हो गया आपका पूरा भौतिक गुणधर्मों का पूरा खत्म टॉपिक। अब आते हैं हम अपने अगले टॉपिक पर राजा, क्या? रासायनिक गुणधर्म। बेटा रासायनिक गुणधर्म क्या होता है राजा? तो कहा कि रासायनिक गुणधर्म में प्रोडक्ट नया बनेगा, रिएक्टेंट पता है, जैसे एल्कोहल से कुछ नया बनाओ, राइट, ओके क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। तो कहा कि एल्कोहल तो कुछ ऐसा लिखा जाता है मैडम, कैसे भाई? ROH, ठीक बात है भाई, सही बोल रहे हो। तो मैडम फिर क्या दिक्कत है? दिक्कत ये है कि इनमें बंद कौन सा टूटेगा, ये टूटेगा या ये टूटेगा? बात तो सही है बच्चों, तुम तो बड़े होशियार हो गए हो, सही है। तो दो टाइप भी बता दिए कि अगर कार्बन और ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच बंध टूटा तो, और यदि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच बंध टूटा तो क्या होगा? ओके, यस और नो जी, यस और नो, फटाफट बताओ बताओ जल्दी जल्दी जल्दी। तो कहा बिल्कुल इसी आधार पर इन्हें अभिक्रियाएं दी गई। तो कहा कि जब H जाएगा तो एल्कोहल अम्ल की भांति व्यवहार करेगा और जब OH जाएगा तो एल्कोहल क्षार की भांति व्यवहार करेगा। एसिडिक नेचर तो मैंने वैसे बता ही दिया है, फिर भी तो इसमें अभिक्रियाएं कुछ इस प्रकार बताई बेटा, कौन कौन सी है मैं नाम लिख रही हूँ ताकि आप अच्छे से इसको बना सकें। देखो बेटा, मैं चार्ट बना रही हूँ इसीलिए कि बच्चे कंफ्यूज ना हो कि किस तरह से पढ़ना है। ओके, तो ज्यादा से ज्यादा ध्यान लगाकर पढ़ाई करो बेटा, नोट्स बना लेना। तो अम्ल के रूप में यदि हाइड्रोजन निकल रहा है एल्कोहल में से तो रिएक्शन बताई गई है धातु के साथ अभिक्रिया। थोड़ा बताओ जरा, धातु के साथ ही क्यों हो रही है, धातुएं किस प्रवृत्ति की होती हैं? फटाफट कमेंट में लिखो जल्दी, जब तक मैं ये बता रही हूँ। सेकंड एस्टरीकरण, और थर्ड है क्या, एसिटिलीकरण। ओके, आइए आगे चलते हैं। अब आता है अगला टॉपिक जिसमें OH बंध टूटता है, तो वो कौन कौन सी अभिक्रियाएं। अच्छा, थोड़ा ऊपर इधर लिख लें ताकि अच्छे से क्लियर हो जाए बच्चों को। पहली अभिक्रिया है हेलोजन हेलाइडों के द्वारा, या फिर यूं कहूं हाइड्रोजन हेलाइडों के द्वारा, हाइड्रोजन हेलाइडों द्वारा। ठीक, दूसरी अभिक्रिया, दूसरी है PCl3 या PCl5, याद है? बिल्कुल। अगली अभिक्रिया क्या है? निर्जलीकरण। अगली क्या है? ऑक्सीकरण। बेटा घर जाके एनसीईआरटी की बुक खोलते हो? जल्दी बता दो मुझे कमेंट में फटाफट, खोलते हो? अगर नहीं खोलते हो तो खोल लो बेटा, बहुत जरूरी है। जिसने एनसीईआरटी बुक को पढ़ लिया वो 95 प्लस लेकर ही आएगा, कोई दो राय नहीं है। बस दूरी है तो केवल किताब और आपके बीच, तब जब तक आप बुक नहीं पढ़ेंगे तब तक उस चीज को हम अचीव नहीं कर पाएंगे जो हम चाहते हैं। तो ध्यान से पढ़ो भाई। तो ये चारों जो रिएक्शन मैं चार्ट में बना रही हूँ, मैंने जो बनाया है वो सब आपको थ्योरी में बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करके बुक में दिया है, लेकिन सब गोच पोच है। एल्कोहल में फिनोल भी डाल दिया, ईथर भी डाल दिया, तीनों के भौतिक गुणधर्म एक साथ डाल दिए, एसिडिक बेसिक नेचर एक साथ डाल दिया, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, अलग अलग करके पढ़ रहे हैं, राइट। तो आपको भी ऐसे ही पढ़ना है ताकि बात क्लियर हो जाए। फटाफट चार्ट को उतारो, बात क्लियर हो गई है तो जल्दी करो, जल्दी। बात समझ आ गई? ओके, तो आओ सबसे पहले शुरू करते हैं अपना पहला बिंदु, जिसमें कौन सा बंद तोड़ेंगे आप, दिस इज, जिसमें एल्कोहल एसिड की तरह कार्य कर रहा है। किसकी तरह कार्य कर रहा है? अम्ल की तरह कार्य कर रहा है। तो आइए सबसे पहली रिएक्शन इसके अंदर क्या है भाई, क्या है? हाइड्रोजन हैलाइड द्वारा, राइट, सॉरी धातु के द्वारा, धातु के साथ। बेटा आप सबको पता है धातुएं किस प्रवृत्ति की होती है? क्षारीय। हाँ या ना, जल्दी बताओ, किस प्रवृत्ति की होती है? क्षारीय होती है कि नहीं? और अपने पास एल्कोहल जो हम ले रहे हैं C H three C H two O H, ये किस प्रवृत्ति का है? यहाँ एसिडिक नेचर है, हाँ या ना? तो यहाँ पर यदि आप धातु के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो क्या बनेगा? अम्ल प्लस क्षार क्या बनता है? लवण। और कौन सी गैस निकलती है? अम्ल प्लस धातु के साथ, धातु किस प्रवृत्ति की है? क्षारीय। कौन सी गैस निकलती है? Hydrogen gas. हाँ या ना? कक्षा दसवीं में भी पढ़ा था, जिंक की कंसंट्रेट H two S O four के साथ अभिक्रिया कराने पर H2 gas बनती है। हाँ या ना? मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए। तो आइए जी, कितने मोल? दो मोल। और क्या बन गया? Two C H three O N A, अच्छा C H three C H two है, okay, C H three C H two O N A plus H two. Yes और नो जल्दी बताएंगे सभी बच्चे, जल्दी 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 कमेंट में लिख दो यस मैम जल्दी से। ओके, अगर अपन इसकी reaction C H three C H two O H की रिएक्शन यदि हम किसके साथ करें, धातु हैलाइड, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक का फॉर्मूला, हाँ या ना, तो अपने पास क्या बन सकता है बेटे? अपने पास बन सकता है वो यही, यहां से टूटा, क्या बना? सी एच थ्री सी, क्या C H three C H two O, क्या आगे C H three C H two C H two M G B R, yes और नो। और यहाँ पर क्या बन गया अपने पास, साथ में ही क्या बन गया, अगर आप यहाँ पर क्या करते हैं प्लस, यहाँ पे प्लस, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे minus, okay, C H four, yes और नो। बात समझ आई कि नहीं? जल्दी बता दो, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके, अगर आप इसको रिएक्शन को देखते हैं, साथ ही हम देखते हैं C H three C H two O H reaction with, अच्छा इसका एक ही मोल ले लो, रिएक्शन विथ किसके साथ, N A N H two के साथ। तो आप देखेंगे यहाँ से ये टूटा और ये क्या बन गया, C H three C H two क्या, O N A plus N H two N H three. हाँ या ना? बात समझ में आ गई तो फटाफट उतारेंगे, जल्दी से चलते हैं आगे। दूसरी रिएक्शन क्या है भाई, जल्दी बताओ, जल्दी दूसरी रिएक्शन जल्दी बताओ, कमेंट में क्या है। अब मैं नहीं लिखूंगी, पहले आप मुझे बताएंगे तभी लिखूंगी। बताओ कौन सी है? एस्टरीकरण, हाँ या ना? अच्छा, एस्टरीकरण क्या होता है? किसी के नाम के पीछे करण लग जाता है तो क्या होता है, उसका निर्माण होता है, निर्माण करने वाला। किसका निर्माण होगा? एस्टर का। एस्टर का फॉर्मूला लिख के बताओ जल्दी, राइट, एस्टर का निर्माण। अब एस्टर का निर्माण करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जनरली ये पूछा जाता है X plus Y presence of concentrate H two S O four formation of क्या, Z, और इसमें फलों जैसी गंध आती है। बताओ Z क्या है, ऐसा पूछा जाता है। अब आप सोचो क्या हो सकता है, तो कहा कि जब क्या भाई C H three C H two O H की रिएक्शन एसिटिक अम्ल के साथ कराई जाती है, एसिटिक अम्ल के साथ, C H three C double bond O O H presence concentrate H two S O four. हाँ या ना बेटा? ये एकमात्र ऐसी अभिक्रियाएं हैं जिनमें हाइड्रोजन जा रहा है, तो यहाँ स्टार लगा दो और यहाँ से जाएगा OH, राइट। तो अपने को मॉलिक्यूल को कैसे लिख लेना चाहिए, हमें मॉलिक्यूल को लिख लेना चाहिए H O C double bond O C H three, right. यहाँ से ये टूटा और क्या बन गया बेटा, H two O. साथ में क्या बन गया जरा ध्यान देना, हड्डी जहां से टूटती है वहीं से जुड़ती है, राइट। ये बड़ा होगा तो मैं पहले फॉर्मूला लिख देती हूँ, क्या, C H three C H two. अगर नहीं लिखना है ना तो यूं लिख देना, एक दो तीन और चार। लिखो फटाफट लिखो, C H three C H two. अच्छा मैंने तीन चार, ये क्या, एक दो तीन है ना, यहाँ लिख दो तीन, फिर लिख दो यहाँ चार, यहाँ लिख दो पांच, ठीक, okay. C H three C H two O C double bond O C H three, okay, plus क्या हो गया एच टू। जरा इसका नाम मुझे फटाफट आईयूपीएसी नाम फटाफट कमेंट में लिख के बताओ बेटा, बातें मत करो बेटे, जल्दी बताओ, जल्दी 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 बताओ क्या है आईयूपीएसी नाम? एथिल मेथिल एस्टर, हाँ या ना, जल्दी बताओ। एथिल मेथिल एस्टर, यस और नो, हाँ या ना? ये तो मैंने रूड नाम बताया है, क्या होगा नाम पूरा? एथिल एथेनोएट, हाँ या ना? जल्दी, यस और no? Yes, ethyl ethanoate is a IUPAC नाम ऑफ this compound. Okay, आइए जी आइए अगला चलते हैं। ये तो हो गया ऐसी विधि जिसमें एस्टरीकरण जिसे हम कहते हैं, जिसमें एस्टर का निर्माण होता है। और इसमें कैसी गंध आती है बेटे? इसमें गंध आती है किसकी? फलों जैसी। ओके चलो आगे, ये तो हो गया एस्टरीकरण। अब आता है एसिटिलीकरण। अच्छा यहां तक ही लिख दो, इसमें अगला मैं दूसरे कर देती हूँ। ओके अब आता है क्या अगला, एसी एसिटिलीकरण। ये क्या होता है? एसिटिली मतलब एक समूह आता है एसिल, एसिल समूह का जुड़ना, राइट। और वो एसिल समूह होता है C H three C double bond O. Okay चलें आगे, जल्दी देखो जल्दी, बात समझ आई कि नहीं बेटा? चलो जी चलो, आ जाओ भाई आ जाओ। एसिटिलीकरण, आइए acyl group C H three C double bond O C L, right, plus H O C two H five ethyl alcohol. क्या टूटेगा जल्दी बताओ? H plus में इधर माइनस, इधर प्लस और इधर माइनस, प्लस के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस। मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि क्या वो टूटता और जुड़ता नजर आए। जोड़ो भाई, C H three C double bond O O C two H five. बेटा ये भी एस्टर है क्या?
यस, साथ में क्या बन गया राजा? HCl। बोलो जी बोलो, बात समझ आई कि नहीं आई? आपको यदि इस तरह से तोड़ना जोड़ना समझ आ गया है तो बात अब क्लियर है कि आपको सब बातें समझ आ चुकी हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। ओके, बिल्कुल चलते हैं आगे। अब आती है अपनी अगली अभिक्रिया जिसका नाम क्या है, जल्दी बताएंगे सभी बच्चे, फटाफट इसको उतार लो भाई, जल्दी उतारा करो फटाफट। कुछ बच्चे कहते हैं मैडम थोड़ा साइड हट जाया करो ताकि हम लोग क्या कर सकें, स्क्रीनशॉट ले सकें। हैं, उतारो बेटा, स्क्रीनशॉटों में कुछ नहीं रखा, उतार लिया करो। चलें, ओके आ जाओ जी। अगली अभिक्रिया किससे रिलेटेड है? कार्बन और एच के मध्य बंध टूटेगा, बंध क्लीवेज कहाँ से होगा? कार्बन और ऑक्सीजन के मध्य से। पहली अभिक्रिया क्या है? हाइड्रोजन, हाइड्रोजन हैलाइडों के योग से के साथ अभिक्रिया द्वारा। ओके आ जाओ। कहा जाता है कि हाइड्रोजन हैलाइड की जब अभिक्रिया अपन पढ़ते हैं तो बताया जाता है कि ये ऐसी अभिक्रियाएं हैं जिनके द्वारा हम क्या कर सकते हैं, एक डिग्री दो डिग्री जो एल्कोहल है उनको अच्छे से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, उनको अलग-अलग करके पहचान सकते हैं, राइट। तो क्या कहा गया? कहा कि यदि आप C H three C H two O H reaction with H B R, C H three C H two O H reaction with H I और C H three C C H three C H three O H reaction with H I. कहा अगर आप ये रिएक्शंस कर रहे हैं तो आपको थोड़ा-थोड़ा इन्हें हीट करना पड़ेगा ताकि आप क्या कर सकते हैं, इनसे नया प्रोडक्ट। तो कहा इनमें कंसंट्रेट H two S O four डालो, इसको थोड़ा सा गर्म करो ये, और ये गम, कमरे के ताप पर ही रूम टेम्परेचर पर लिख दो। चलो रूम टेम्परेचर पर ही क्या हो सकता है, रिएक्शन दे देता है। इतना क्रियाशील होता है, कितना, तीन डिग्री अल्कोहल, ठीक, हाँ या ना। और इन सबसे अपने को क्या मिलेगा, इन सबसे अपने को मिलेगा C H three C H two क्या, B R plus H two O.
ये टूटा यहाँ से, ये टूटा यहाँ से, ये प्लस, ये माइनस, ये माइनस, ये प्लस, प्लस के साथ माइनस, यस और नो। जल्दी मॉलिक्यूल को मैंने देखो कैसे अरेंज किया है कि सामने ही नजर आ रहा है, right. C H three C H two B R, similarly C H three C C H three C H three I, यहाँ बी आर की जगह आई। ओके डन बेटा। ध्यान दो कि जब अभिक्रिया हो रही है किसी उत्प्रेरक की उपस्थिति में तो हेलोजन अम्ल जो है वो तुरंत अभिक्रिया कर लेता है, राइट। और वहीं पर यदि आप तीन डिग्री अल्कोहल ले रहे हैं तो कहने ही क्या, कमरे के ताप पर ही आपको एल्किल हैलाइड प्राप्त हो जाता है। इससे भी इंपॉर्टेंट बात है कि एक अभिकर्मक होता है ल्यूकास अभिकर्मक। ध्यान देंगे बारहवीं के बच्चे, ये आता है ल्यूकास अभिकर्मक है जिसमें HCl और ZnCl2 का मिश्रण होता है। अगर ये रिएक्शन हो रही होती है तो आप देखेंगे कि CH3 CH2OH CH3 CH CH3OH CH3 C CH3 CH3 इधर OH, राइट। इनकी रिएक्शन यदि आप HCl के साथ करा रहे हैं बेटा तो ये एल्किल हैलाइड ऐसा है कि इसमें ZnCl2 की उपस्थिति में, ZnCl2 की उपस्थिति में आपको, अगर आप एल्कोहल में HCl डाल रहे हैं और अगर आपको 30 मिनट बाद रिजल्ट मिल रहा है, 30 मिनट बाद, 5 मिनट बाद रिएक्शन मिल रहा है और यदि फास्ट रिएक्शन हो रही है तो आप समझ जाओ कि जो 30 मिनट के बाद आ रहा है वो क्या है, एक डिग्री, और जो क्या आ रहा है 5 मिनट बाद आ रहा है रिजल्ट तो वो क्या है आपका 2 डिग्री, और जब तुरंत आपको प्रोडक्ट मिल जाता है तो वो कौन सा है, 3 डिग्री अल्कोहल है। दिस इज द ल्यूकास अभिकर्मक जिसका नाम है ZnCl2 की उपस्थिति में आप जब HCl के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो वो रिएक्शन होती है क्या, कौन सी आपकी कौन सी अभिक्रिया होती है ल्यूकास अभिकर्मक की, 1 डिग्री, 2 डिग्री और 3 डिग्री अल्कोहल की। ओके, बात समझ में आ गई, सभी बच्चों को क्लियर हो गया। तो अब चलते हैं हम आगे। अच्छा, एक बात और रह गई, ये जो अभिक्रिया है इस प्रक्रम को ग्रोव प्रक्रम कहते हैं।
कई बार पूछा गया ग्रोव प्रक्रम क्या है? जब एल्कोहल की क्रिया एल्किल हेलाइड्स के साथ या हाइड्रोजन हेलाइड के साथ, सॉरी हाइड्रोजन हेलाइड के साथ कंसंट्रेटेड H2SO4 की उपस्थिति में करवाई जा रही है तो बनने वाले प्रोडक्ट में एल्किल हेलाइड प्राप्त होता है। और यदि वो रिएक्शन उत्प्रेरक की उपस्थिति में थोड़ा सा गर्म करने पर या कमरे के ताप पर हो रही है तो एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री एल्कोहल को क्या किया जा सकता है, पहचाना जा सकता है। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई है तो फटाफट उतारेंगे और चलते हैं हम आगे। अपना अगला टॉपिक कौन सा है भाई? अपना अगला टॉपिक है PCl3 और PCl5। आ जाओ भाई। एल्कोहल रिएक्ट विद, तीसरी आ गई क्या? हाँ, PCl3 दूसरी होगी ना ये तो बेटा अभी, हाँ दूसरी, PCl3 और PCl5 के साथ। जल्दी आओ, तीन है तो कितने एल्कोहल लेने पड़ेंगे जल्दी बताओ जल्दी। अब आपसे ही पूछूंगी भाई, ये तो पता ही हुई रिएक्शन है, बताओ कहाँ पड़ी थी ये, बोलो फरमाओ कहाँ पड़ी थी एल्किल हेलाइड के निर्माण में, हाँ या ना? यस, आ जाओ। PCl3 में क्या लिखा था? तीन alcohol, CH3 CH2OH। अच्छा यहीं पे मैं लाइन खींची ताकि मैं दूसरी वाली यहाँ दिखा सकूं। CH3 CH2OH CH3 CH2OH react with PCl3। हाँ या ना? PCl3 को लिख लो यूं, P Cl Cl और C। हाँ या ना? क्या बना product? POCl3 plus CH3 CH2 Cl के कितने मोल? तीन मोल। यस, ओके, आ जाओ आगे। अगर PCl5 हो तो CH3 CH2 OH plus PCl5। Molecule को हमेशा ऐसे अरेंज करोगे वह टूटता और जुड़ता नजर आए। आइए जी आइए, PCl Cl, अच्छा लगता है ना जब अपने को चीजें आती है तो, हाँ फटाफट फटाफट हाथ चलता है यूं, ऐसे लगता है जैसे कि स्मूथली चल रहा है, है ना, बड़ा अच्छा लगता है। आपको भी लग रहा है? बिल्कुल। तो जल्दी से कमेंट बताओ, यस मैम हमें भी बहुत अच्छा लगता है। जल्दी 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 आइए जी। CH3 CH2 Cl plus HCl plus POCl3। POCl3 का नाम बताना जरा, बता दो जल्दी, बताओ ना क्या नाम है इसका।
बताओ भाई, बताओ जल्दी, मैं नहीं बता रही, जल्दी बताओ कमेंट में फटाफट, हम मैं चलती हूँ आगे तीसरी रिएक्शन की ओर, जो सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, जहां से क्वेश्चन बनता ही बनता है, निर्जलीकरण क्या होता है? लोग कहते हैं ना हमने निर्जल फास्ट किया है, निर्जल व्रत किया है, इसका मतलब क्या है? जल को त्याग देते हैं, जल नहीं पीते, अटूट श्रद्धा होती है वहां, होती है ना। हाँ, तो निर्जलीकरण एल्कोहल द्वारा किसका त्याग कर देना? जल के अणु का त्याग करना क्या कहलाता है? निर्जलीकरण कहलाता है, राइट? हाँ या ना? आ जाओ। अगर आप निर्जलीकरण अभिक्रिया पढ़ रहे हैं तो सिंपल सा, अच्छा इसे एक नाम और दिया गया है, इसे विलोपन अभिक्रिया भी कहते हैं। और विलोपन अभिक्रिया आते ही इसमें कौन सा नियम लगेगा? सज्जेफ का नियम। सही बच्चे बताएंगे कमेंट में सज्जेफ का नियम क्या है, जल्दी। अरे बातें नहीं करो इधर उधर की, बाद में करना बातें, पहले बताओ सज्जेफ का नियम क्या होता है। सभी बच्चे बताओ, सभी बच्चे बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके आ जाओ, चलते हैं आगे। तो निर्जलीकरण का सिंपल यदि मैं एकदम डायरेक्टली आपको करके दिखाना चाहूं तो देखो क्या होता है कि C H three C H two इधर H C H two O H presence in concentrate H two S O four और presence of four seven three kelvin temperature. वहीं पर यदि 413 केल्विन हो तो क्या बनेगा? यहाँ कह रहा है, यहीं पर सिमिलरली लिख देती हूँ, C H three C H two O H plus O H C H two C H three, ठीक है, इसमें एक मोल, इसमें दो मोल लिए। ओके आओ बेटा, C H three sorry C H two double bond C H two क्या बन गई? एल्कीन, यस और नो, प्लस एच टू, निर्जलीकरण कंप्लीट। लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर भी एच टू ओ तो निकलेगा, लेकिन क्या एच टू रिमूव होने के बाद में बना क्या? C H three C H two C H और O C H two C H three, ether क्या बना है? ईथर। और ये क्या बना है? एल्कीन। बच्चों ध्यान देना, अगर एक ही रिएक्टेंट है फिर भी टेम्परेचर के आधार पर अभिक्रियाएं बदल जाती है। It's a very important topic, very very very. Question आता है 413 केल्विन ताप पर जब एल्कोहल का निर्जलीकरण किया जाता है तो क्या बनता है? तो बच्चे एक्साइटेड होते हैं, अरे हमें ये तो आता ही है, हमें अब भी छाप देते हैं और एल्कीन करके आ जाते हैं। अरे नहीं, पॉइंट टू नोटेड, 413 पर नहीं होगा एल्कीन, ईथर होगा। 473 पर क्या होगा? एल्कीन होगा। राइट, बात समझ में आ गई? तो फटाफट फटाफट उतारेंगे जल्दी से, और इसके बाद मैं दिखाती हूँ इसकी मैकेनिज्म बेटा, जो सत्यजेफ नियम से लगनी है। ओके, आइए जी आइए, फटाफट देखो मैकेनिज्म यानी क्रिया विधि। क्रिया विधि क्या है जरा ध्यान से। अच्छा यहाँ यूं नोट कर देती हूँ। ओके, क्रिया विधि क्या कह रही है? क्रिया विधि कहती है सबसे पहले क्या, प्रोटोनीकृत किसका? एल्कोहल का निर्माण। सबसे पहले किसका निर्माण भाई? प्रोटोनीकृत, प्रोटोनीकृत एल्कोहल का बनना। ओके, प्रोटोनीकृत एल्कोहल का बनना कैसे? कंसंट्रेटेड H2SO4 को ले भाई, H2SO4 टूटेगा H plus plus HSO4 minus, yes और नो बताओ जल्दी, हाँ या ना? बिल्कुल एसिड तो H का ध्यान दान करेगा भाई। आओ फिर CH3 CH2OH, lone pair होते हैं ना दो, ये सबको पता है, प्लस H plus, यहाँ अटैक करेगा, क्या बनेगा? CH3 CH2O positive charge H H। Second क्या लिखेंगे? जल के अणु का या कार्बोकेटाइन का बनना लिखते हैं भाई, कार्बोकेटाइन का बनना, हाँ या ना? देखो ना, इस H को थोड़ा H को रिएक्ट कराया तो प्रोटोनीकृत एल्कोहल नहीं बन गया पॉजिटिव चार्ज आने से, हाँ या ना बताओ? बन गया ना, हाँ। तो अब जब ये प्रोटोनीकृत, तो ये तो अस्थायी हो गया भाई, अब ये तुरंत क्या करेगा, यहां से टूटना चाहेगा, यानी C H three C H two O H positive, ये टूटना चाहेगा क्योंकि एस था ये, तो तुरंत क्या बन जाएगा, C H three C H two positive charge. अच्छा क्या बन गया, जल का अणु निकला तो निर्जलीकरण हुआ, और कार्बोकेटाइन यानी कार्बन के ऊपर कौन सा चार्ज आ गया, पॉजिटिव चार्ज, तो ये क्या बन गया, कार्बोकेटाइन। ओके थर्ड, अब क्या हुआ, कार्बोकेटाइन बनने के बाद क्या होगा, कार्बोकेटाइन के बाद में क्या बनेगी, एल्कीन। हाँ या ना, और तो कोई ऑप्शन ही नहीं है एल्कीन का बनना। आओ जी आओ, एल्कीन का बनना क्या होता है, सी एच टू यहाँ एच, यहाँ सी एच टू के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, हाइड्रोजन ज्यादा तो कौन सा चार्ज लेकर, पॉजिटिव, यहाँ क्या आएगा नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव क्या बनाएंगे, बंद, C H two double bond C H two, that is ethene. और क्या आएगा, H plus, यही H plus किसके साथ रिएक्शन करेगा, H S O four minus plus H plus is equal to H two S O four. एक बात समझ में आई कि जब हम नॉर्मल रिएक्शन करते हैं तो अपन कंसंट्रेट H two S O four ऊपर लिखते हैं, लिखते हैं ना, हम देखते हैं इसका तो यूज ही नहीं हुआ, जैसा रखा था वैसे ही रह, रखा रह गया, चेंज क्यों नहीं हुआ? अरे हुआ था, जो जल का अणु निकला था उसमें जो H आया था वो उस एसिड का ही था, लेकिन उस समय पता नहीं चला। जब मैकेनिज्म करते हैं तब पता चलता है कि हाँ भाई रिएक्शन तो हो रही है। आ जाओ जी आ जाओ, जल्दी जल्दी आ जाओ, बात समझ में आ गई तो फटाफट आ जाओ, जल्दी उतार लिया, बिल्कुल जी बिल्कुल। अब आते हैं अपन अगली रिएक्शन, अपनी लास्ट एक रिएक्शन क्वेश्चन है जो मैं आपको यहाँ पर देकर जाना चाहती हूँ, आप कोशिश करना कि आप उसे कर सको, नहीं तो फिर मैं नेक्स्ट क्लास में कराऊंगी। नियोपेंटिल एल्कोहल का निर्जलीकरण करके लाना, इसका निर्जलीकरण सभी बच्चे करके लाएंगे, नोट करो निर्जलीकरण क्या होगा, क्या बनेगा प्रोडक्ट, जल्दी बताना, फटाफट बताना, जल्दी बताना, जल्दी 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 कमेंट में लिख देना। ओके, ये क्वेश्चन आप सब करेंगे। अब मेरा लास्ट रिएक्शन है क्या भाई, अच्छा मैं आगे कर देती हूँ। ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण क्या है, आओ जी आओ बेटा, ऑक्सीकरण क्या होता है?
ऑक्सीकरण क्या होता है बेटा? ऑक्सीजन का जुड़ना। मैडम हमने यही पढ़ा है। अरे नहीं रे लाला मेरे, बड़े हो गए हैं आप, अब ऑक्सीजन का जुड़ना वो ये सब नहीं, आप थोड़ा चेंज करो मेथड को। ऑक्सीजन जुड़ता है इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन किस तरह जुड़ता है। और मैंने तो ये चीज को लास्ट जो मैंने आपको पढ़ाया था टॉपिक, उसमें बताया था कि ऑक्सीकरण अपचयन क्या होता है। ऑक्सीकरण तब तक करो जब तक क्या नहीं हो जाए, अम्ल ना बन जाए। यस और नो, जल्दी बताओ। हाँ बिल्कुल। तो कहा कि अपने को एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री के लिए बात करनी है। तो आओ जी आओ, C H three C H two O H का ऑक्सीकरण K two C R two O seven की उपस्थिति में कराते हैं। ये ऑक्सीकारक है, प्रबलतम ऑक्सीकारक। अगर जब भी आप एल्कोहल का ऑक्सीकरण करते हैं तो हमेशा ध्यान रखना कि एक तो फंक्शनल ग्रुप का H जाएगा और एक उसके नजदीक वाला H, और साथ में वहां पर क्या जुड़ जाएगा, ऑक्सीजन। क्या बन गया भाई, सी एच थ्री सी, ठीक, कितने बंद टूटे यहां पर, सिंगल बॉन्ड यहां पर, ठीक, दो बंद टूटे। हाँ या ना, बात समझ आई या नहीं? नहीं आई? आ जाओ फिर देखो, आपने ये किया सी एच थ्री, इधर क्या किया एच, सही है, यहां बंद टूटा, यहां बंद टूटा, बोलो यस और नो, हाँ या ना। तो और अपने पास क्या है, ऑक्सीजन तो पहले से है एक, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या करूं, ये तो ऑक्सीजन सिंगल रह नहीं सकता है, नहीं रह सकता ना, तो ये क्या करेगा, ये तुरंत इसके साथ बंध बनाएगा, तो क्या बन जाएगा, C H three C double bond O. अब यहां केवल एच पर ये क्या बना, अभी क्या बना है, एल्डिहाइड बना है, हाँ या ना। इसका पुनः क्या करना पड़ेगा, ऑक्सीकरण, तो क्या करेगा, यहां से बंध टूटेगा और क्या बन गया, C H three C double bond O O H. हाँ या ना, अम्ल बना या नहीं, बोलो जल्दी, बात समझ आई या नहीं। सभी बच्चे बताएंगे जल्दी से जल्दी मुझे, बात क्लियर हुई या नहीं, क्लियर? ओके, तो मैं यहाँ डायरेक्ट लिख दूं, आ गई समझ में। चलो एक डिग्री का बता दिया, यहाँ पर दो डिग्री का आगे बता देते, एक डिग्री हो गया, ओके आओ अब कितना, दो डिग्री, आओ जी आओ, दो डिग्री एल्कोहल का करते हैं, C H three C H C H three O और एच, राइट, वही ऑक्सीकरण, क्या यहां से एच, यहां से भी H आएगा। क्या हुआ, ये दोनों बंद बना लेंगे, हाँ या ना? ये यूं ही तो हुआ, सी एच थ्री, इधर भी सी एच थ्री, यहाँ पर क्या रह गया, ऑक्सीजन, ये बंद खाली, ये इसके साथ जुड़ेगा और क्या बन गया, C H three C C H three double bond O, हाँ या ना? इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, C H three C double bond O C H three. Yes और नो? यस। आ गई बात समझ में सभी बच्चों को। लेकिन अभी तो कीटोन बना है, हमें क्या बनाना है, अम्ल। तो क्या करें भाई, अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे यहाँ से बंद तोड़ेंगे, हाँ या ना? अपने पास बंद टूटेगा तो ये सी एच थ्री है, सी एच थ्री में से एच यहाँ दो लगा दो, हो गया ये, और यहाँ से आ जाओ C H three C double bond O, इधर क्या जोड़ दिया, ठीक। अब ये बंद तो खाली रह गया, तो कहा और हमें H भी अपने पास है, फिर से ऑक्सीकरण कर दो, यहाँ ऑक्सीजन आया, यहाँ से H आया, क्या बन गया, C H three C double bond O O H, acid बन गया। इधर से ऑक्सीजन आया, इधर से H, बचा क्या है, सी एच टू। जरा खोलो तो H H, हाँ या ना, इसका भी तो ऑक्सीकरण होगा, डबल बॉन्ड O, हाँ, फिर इसका ऑक्सीकरण हुआ, ये यहां पर आया H C double bond O, हाँ या ना? बच्चे कह रहे हैं एक बार वंस मोर मैडम, एक बार फिर आइए, एक बार फिर देखो, टूटा यहां से, ठीक, H two O remove, H two ही लिख दो ना, एच टू ओ क्यों, ठीक, ऑक्सीकरण हो गया, ठीक, ओके, टूटा तो यहां से इसको जो है कीटोन, कीटोन तक कोई दिक्कत नहीं। अब यहां से तोड़ो बेटा, तो ये सी एच थ्री अलग, सी एच थ्री में से सी एच टू और एच अलग किया, क्यों? क्योंकि हमें अम्ल बनाने के लिए H चाहिए और ऑक्सीजन तो हमारे पास है, तो हमने यहाँ पर H और O जोड़ करके एसिटिक अम्ल बना दिया। लेकिन अभी भी क्या बचा हुआ है, सी एच टू बचा हुआ था, तो सी एच टू को मैंने इस प्रकार लिख दिया, पर दो बंद तो खाली है, तो दो बंद कौन बनाता है, ऑक्सीजन। फिर हमने ऑक्सीजन जोड़ दिया, हमारे पास ऑक्सीजन एक्स सिक्स में बहुत ज्यादा है। अब इसका पुनः ऑक्सीकरण करूं तो अम्ल बन गया, यस। ऑक्सीकरण तब तक करो, ऑक्सीकरण तब तक करो जब तक क्या क्या नहीं हो जाए, एसिड ना बन जाए। क्लियर? आ जाओ जी। अब तीन डिग्री, तीन डिग्री का कैसे करेंगे, C H three C C, इधर सी एच थ्री, इधर C H three O H, okay. अब अब यहां से क्या नहीं हो सकता, एच टू नहीं निकल सकता, क्या निकलेगा, एच टू ओ, हाँ या ना, एच टू ओ रिमूव होगा और देखो क्या होगा, C H two H, H two remove, क्या बन गई? C H three C double bond C H two C H three, right, alkene. यहां से बंध टूटेगा, ऑक्सीकरण होगा और बन जाएगा सी एच थ्री क्या, C double bond O C H three plus C H two. वही सेम रिएक्शन क्या होगा, जरा ध्यान देना। अब अपन ऑक्सीकरण करेंगे किसका, तो अपने पास क्या है, एक तो अपने पास सी एच टू है जिसका अपन H C double bond O H कर देंगे। एक अपने पास क्या है, कीटोन में से सी एच थ्री भी निकलेगा, है ना, हाँ या ना, जिसमें अपन क्या करेंगे C H three C double bond O C H three है, इसका ऑक्सीकरण करो, क्या बनेगा, H C double bond O O H, ठीक है, इसका ऑक्सीकरण करो, क्या होगा, C H three C double bond O O H, यहां से ये निकला, वापस क्या बन गया, H C double bond O H H C double bond O O H. Yes और नो, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी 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 बताओ, बात क्लियर। यहां से आपका सी एच टू और ये एच, राइट, ये एच तो यहाँ काम आ गया और ये सी एच टू ये रहा। ओके, बताओ जल्दी, बात समझ आई या नहीं? क्लियर हुआ टॉपिक, बात क्लियर हो चुकी होगी। इन सब का मतलब ये नहीं है कि मैंने इतना आसान तरीके से बता दिया तो आपको यहीं पर क्लियर, तो हमें सब आता है। नो, प्रैक्टिस जरूरी है। जितना अपने हाथ को आप चलाएंगे, मैं आपके सामने ही यहाँ पर करके दिखा रही हूँ, कोई कॉपी पेन हाथ में नहीं है मेरे पास कि मैं उसको देख देख कर उतार रही हूँ। मैं यही चाहती हूँ कि आप भी बिना देखे ऐसे ही लिखना शुरू करें। बस ये इसका एक ही रीजन है कि आपकी प्रैक्टिस कितनी है। जितनी प्रैक्टिस उतना आपको उसका प्रतिफल अच्छा मिलेगा। ओके, पहली बात तो ये कि आपका जो फिनोल है, ये फिनोल होता क्या है, राइट। इस तरह से स्ट्रक्चर बनाते हैं हम फिनोल की, है ना, बिल्कुल। तो ये फिनोल है, ये कैसे बना? किसी भी एरोमेटिक कंपाउंड या बेंजीन के कार्बन से जुड़े हुए हाइड्रोजन का यदि OH समूह द्वारा क्या कर दिया जाता है, विस्थापन कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है बेटा? विस्थापन कर दिया जाता है और उसकी जगह स्वयं आ जाता है तो क्या बन जाता है, फिनोल बन जाता है। यानी किसी भी एरोमेटिक यौगिक में कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन का प्रतिस्थापन यदि OH समूह द्वारा हो रहा है तो उसे हम क्या कहते हैं, फिनोल कहते हैं। वहीं पर एल्किल ग्रुप के साथ में यदि जुड़ जाता है तो एल्कोहल कहते हैं, राइट। यहाँ कोई दिक्कत नो, किसी को कोई डाउट नो। तो चलो आगे आ जाओ, अब संरचना की ओर बढ़ जाती हूँ। बेंजीन रिंग को तो आप सब जान ही रहे हैं, कोई दिक्कत है ही नहीं यहाँ पर, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं, ये बेंजीन रिंग है। अब इसके हाइड्रोजन को हटाकर OH ग्रुप लगा हुआ है, ऑक्सीजन पर लोन पेयर होता है बेटा, कोई दिक्कत नहीं। ऑक्सीजन पर लोन पेयर जब है तो वहां पर अपन देखते हैं कि इनका जो बॉन्ड एंगल है, सिंगल बॉन्डेड है ना, तो बॉन्ड एंगल होना तो चाहिए 109 डिग्री 28 मिनट, लेकिन है कितना, केवल 109 डिग्री। क्यों भाई ऐसा क्यों? कोई भी जानता आप में से तो फटाफट बता दो, जल्दी से कमेंट बता दो भाई कि क्यों है ऐसा। क्योंकि यहाँ पर क्या है, लोन पेयर है, इनके मध्य क्या होता है, प्रतिकर्षण, प्रतिकर्षण होता है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, ये बॉन्ड एंगल जो है आपस में नजदीक आ जाते हैं। प्रतिकर्षण लोन पेयर में होता है, जिसकी वजह से बॉन्ड नजदीक आ जाते हैं और उनका बॉन्ड एंगल कम हो जाता है, राइट। बात समझ में आ गई होगी। तो चलते हैं आगे। अब अपन देखते हैं कि अपने पास अपन जो काम, अपन ने जो स्ट्रक्चर देखा है उसमें अपने को ये बात समझ में आ गई। साथ ही अपन देखते हैं कि यहाँ पर जो ऑक्सीजन है उसका संकरण कितना है, sp3। ये जो कार्बन है ये किस अवस्था में है, sp2 संकरित अवस्था में है, राइट। बात क्लियर? ओके जी ओके। अब चलते हैं हम आगे। अब देखते हैं क्या भाई, फिनॉल का वर्गीकरण। फिनॉल का वर्गीकरण हम जब देखते हैं तो फिनॉल को किस प्रकार क्लासिफाइड किया है। एक्चुअली पॉलीहाइड्रिक भी होता है, पॉलीहाइड्रिक, ठीक है। आओ भाई आओ। मोनोहाइड्रिक का मतलब होता है क्या, किसी बेंजीन रिंग में जो फिनॉल में बदल चुकी है उसके साथ में क्या हो, एक ही OH लगा हो। अगर एक ही OH लगा है तो वो क्या है, मोनोहाइड्रिक। इसके साथ में हम ऐसे भी लिख सकते हैं OH CH3, OH C H three. इनका नाम नॉमेनक्लेचर में पढ़ेंगे कि इनको किस नाम से जाना जाता है। अगर आप में से किसी को आता है तो वो मुझे बता सकता है। ऑर्थोक्रिसोल, मेटाक्रिसोल, पैराक्रिसोल, कुछ ऐसा होता है क्या? क्या कुछ ऐसा होता है? जरा सोचो और आगे कमेंट में आंसर कर दो। चलो जी चलो, यहाँ तक दिक्कत नहीं है। अच्छा टेढ़े हो गए क्या? अच्छा सीधे लिखो भाई, सीधे लिख दो, बेंजीन रिंग सीधी सीधी बना दो ताकि बात क्लियर हो जाए, मेरे बच्चों को दिक्कत नहीं हो। ओ एच सब जगह लगा दो, ये लगा दिया, ओके। ये बेंजीन रिंग, यहाँ सी एच थ्री, ये बेंजीन रिंग, यहाँ सी एच थ्री, ये बेंजीन रिंग और यहाँ सी एच थ्री। डन। नाम फटाफट। अब डाईहाइड्रिक क्या होता है? डाईहाइड्रिक का मतलब होता है जिसमें क्या हो, दो OH ग्रुप लगे हों, यस और नो। ये OH ऑर्थो पर, ये OH यहाँ पर आ गया और यहाँ पर आ गया, वहीं पर ये क्या है, यस और नो? यस। इसका नाम क्या है भाई? कैटेकॉल, कैटेकॉल, रिसोर्सिनॉल, राइट, और इसका क्विनॉल। ये इनके प्रचलित भाषा में नाम है। क्या है? प्रचलित भाषा में, प्रचलित भाषा में जो नाम होते हैं, जहां पर इन्हें, जिस स्थानीय जगह पर इन्हें जाना जाता है, उनके आधार पर इनके नाम दिए गए हैं, जिन्हें आपको पता होना चाहिए। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि ये क्या है। ओके, यस और नो। आगे देखो अपने पास क्या है, ट्राईहाइड्रिक। अब ट्राईहाइड्रिक क्या है भाई? ये दोनों उतार लिए सबने, जल्दी बताओ जल्दी, यस और नो। कैटेकॉल, रिसोर्सिनॉल और क्विनॉल उतार लिया। अब चलो तीन वाला दिखा देते हैं। तीन में भी इस तरह का है, OH, OH और OH, इस पर ट्राई, और पॉली में कुछ ऐसा है। इनके नाम जो हैं वो हम आगे अभी जब नामकरण पढ़ेंगे तभी कर लेंगे। ओके बेटा, बात समझ में आ गई होगी। तो पॉली और ट्राई हाइड्रिक इस प्रकार से अरेंज किए जाते हैं। या कहने का मतलब क्या है, कहने का तात्पर्य क्या है? यहाँ कहने का तात्पर्य ये बेंजीन रिंग में उपस्थित जो कार्बन से जुड़ा हुआ हाइड्रोजन है, अगर एक हाइड्रोजन का प्रतिस्थापन OH द्वारा हो रहा है तो मोनो, दो OH द्वारा हो रहा है तो डाई, और तीन से हो रहा है तो ट्राई, और मोर देन थ्री तो हो जाता है पॉलीहाइड्रिक। हाँ या ना? बात समझ में आ गई है तो फटाफट लिख दो यस मैम। ओके चलो आगे आ जाइए। अब चलते हैं नॉमेनक्लेचर, अभी दिखा देते हैं। नॉमेनक्लेचर में देखो भाई, फिनॉल OH कहाँ है, फंक्शनल ग्रुप। आ जाओ, अच्छा कलर चेंज करो भाई। अच्छा OH जो है वो क्या है, मेन ग्रुप है, यानी इप्सो पोजीशन पर है, और इसके पास CH3 ortho, यहाँ पर मेटा, यहाँ पर पेरा। बेटा OH एक फंक्शनल ग्रुप है, इसकी स्थिति कभी नहीं बदलती, ये जहां भी दिखेगा वहां इप्सो ही होगा, यानी उसके आधार पर ही आप उसे ऑर्थो, मेटा और पेरा के रूप में रिप्रेजेंट करेंगे। कई बार बच्चे बोलते हैं मैम ऑर्थो, मेटा और पेरा बता दीजिए, तो ध्यान दो भाई, ध्यान दो, ऑर्थो, मेटा और पेरा क्या होता है कि बेंजीन रिंग में इप्सो पोजीशन पर यदि कोई क्रियात्मक समूह है, क्या है, क्रियात्मक समूह है, तो क्रियात्मक समूह के साथ जुड़ने के बाद, यहाँ क्रियात्मक समूह के बाद में उसके पास वाली स्थिति क्या होगी हमेशा, ऑर्थो, मेटा और पैरा। राइट, यस और नो, जल्दी बताओ, फटाफट बताओ। चलें, ओके जी, बात समझ में आ गई, ऑर्थो मेटा पैरा समझ में आ गया। बच्चों ने कमेंट में लिखा था, मैंने पढ़ा था, इसीलिए मैं उसका आंसर कर रही हूँ। ओके बेटा आ जाओ, अब आ जाओ। यहाँ पर OH देखो, कैटेकॉल, इसका नाम रिसोर्सिनॉल, इसका नाम हाइड्रोक्विनॉल या क्विनॉल। यस और नो? अच्छा ट्राई का नहीं है, ट्राई का हम लिख लेते हैं। चलो आ जाओ, डाई तक ठीक है, आ जाओ, ट्राई में हम देख लेते हैं। OH, OH, OH। Okay राजा आ जाओ बेटा। OH, अच्छा यहाँ नहीं, यहाँ OH, फिर OH और यहाँ पे OH, उसके बाद ये रहा OH, OH, OH। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी भी नहीं चाहिए। अच्छा इसमें यहाँ नहीं बेटे, तीनों जगह ये यहाँ। ओके चलो उतारो फटाफट फटाफट। ट्राई का आ गया। अब इनके नाम कर जल्दी से देखो। पायरोगेलोल, इसका नाम क्या है, पायरोगेलोल, ठीक है, पायरोगेलोल। हाइड्रोक्विनॉल, ठीक है, उसके बाद अगला क्या है? फ्लोरो क्या? फ्लोरो ग्लूसिनोल। क्या नाम है? फ्लोरो ग्लूसी। ठीक बात जी, बिल्कुल बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को, क्लियर हो गया। यस और नो जल्दी बताओ, जल्दी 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 जल्दी। अच्छा इसको भी हिंदी में लिख दो भाई, बच्चों को समझ में नहीं आएगा। हाइड्रो, ये बस ठीक, खुश रहो, मजे करो। आगे चलते हैं। अब आता है अपने पास पॉली, जिसमें सब जगह क्या लगा है? O H O H O H. हाँ या ना? जल्दी बताओ इसका नाम क्या होगा? आइनोसिटोल। क्या नाम है? आइनोसिटोल। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी सभी को। डन, ओके। नामकरण समझ में आया, क्लियर हो गया। पीछे भी मैंने बता दिया है, क्लासिफिकेशन भी हो चुका है। अब आते हैं हम अपने टॉपिक पर, जो मेन है वो क्या है? विरचन की विधियां। यानी कि आज हम फिनॉल को कैसे कैसे प्राप्त कर सकते हैं, राइट। तो कहा कि फिनॉल को प्राप्त करने की मुख्य चार विधियां हैं। कितनी विधियां हैं? चार विधियां हैं। पहली हेलो एरीन से, हेलो एरीन से। सब बच्चे लिखेंगे बेटा नोट्स में। सेकंड रिएक्शन है बेंजीन के सल्फोनिक अम्ल द्वारा, सल्फोनिक अम्ल द्वारा, ठीक है, बेंजीन के या बेंजीन के सल्फोनिक अम्ल द्वारा। पहली, दूसरी, तीसरी है बेंजीन डाइएजोनियम द्वारा, बेंजीन डाइएजोनियम लवण द्वारा। ठीक है जी, कोई दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए। चौथी क्यूमीन द्वारा, क्यूमीन द्वारा। हाँ या ना? क्लियर? ये चार बातें फटाफट उतारो जल्दी से, ताकि बातें क्लियर हो जाए। चलो आ जाओ जी, आ जाओ। पहली सबसे पहली रिएक्शन क्या नाम है? हेलो एरीन द्वारा। हेलो एरीन द्वारा मतलब क्या? हेलो एरीन से कैसे? आओ बेटा, बेंजीन रिंग पर यदि कोई भी हेलोजन जोड़ दे तो वो हेलो एरीन होता है क्या? जल्दी बताएंगे सभी बच्चे, यस और नो? यस। जब इसकी रिएक्शन NaOH के साथ कराई जाती है 623 केल्विन ताप पर और कितने 300 एटीएम दाब पर जब करवाते हैं तो हमें क्या मिलता है, जरा ध्यान देना है ना। तो सीधा यूं तो अभी तो मैकेनिज्म बाद में बताऊंगी, पहले सीधा फिनॉल बन जाता है। ओके ठीक है, लेकिन ये डायरेक्ट नहीं बना है, इसकी जो क्रियाविधि है वो क्या कहती है, जरा ध्यान देना बेटा। क्रियाविधि क्या कहती है? क्रियाविधि कहती है कि जैसे ही आप किसकी क्लोरीन की अभिक्रिया NaOH के साथ कराएंगे तो क्या होगा, यहां से बंध टूटेगा, ये माइनस, ये प्लस, और यहां पर ये टूटेगा माइनस प्लस। ठीक है बच्चों, Cl H के साथ जुड़ गया, क्या बन गया HCl plus, benzene के ऊपर क्या हो गया ON। क्या नाम बना इसका? Sodium phenoxide. बात क्लियर हो गई? यस और नो जल्दी बताओ। सोडियम फिनॉक्साइड, ठीक है। अब आओ, जब सोडियम फिनॉक्साइड बनता है तो फिर क्या होता है? तो फिर इसकी रिएक्शन डाइल्यूट HCl के साथ कराई जाती है, राइट। जो HCl आपने यहाँ बनाया है उसी को डाइल्यूट करके आप ले लेते हैं तो क्या बन जाता है, वापस क्या रिमूव हो जाता है, NaCl, और क्या बन जाता है बेटा, NaCl, और क्या बन जाता है, फिनॉल। यस और नो, बात समझ में आ गई होगी। जल्दी से उतारेंगे ताकि बात क्लियर हो जाए। समझ आ रहा है ना? बोलो जी बोलो, जल्दी जल्दी बताओ कमेंट में। Yes ma'am, okay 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 okay. चलो जी, फर्स्ट रिएक्शन क्लियर, आ जाओ। सेकंड, सेकंड क्या है राजा? सेकंड रिएक्शन है बेंजीन के सल्फोनिक अम्ल द्वारा। बेंजीन के सल्फोनिक अम्ल।
क्लियर? बात समझ आ गई? टॉपिक तो समझ आ ही गया। अच्छा, बेंजीन के सल्फोनिक अम्ल, यानी सबसे पहले कहा गया कि बेंजीन उसकी रिएक्शन मैं डायरेक्ट करके दिखा रही हूँ, H two S O four plus S O three right की प्रेजेंस में यदि आप कराते हैं तो कहा बनता है क्या? बनता है आपका SO3Na। और फिर जब रिएक्शन क्या होती है, जब रिएक्शन दो मोल NaOH के साथ होती है तो क्या बन जाता है? फिनोल बन जाता। सीधी सीधी रिएक्शन कर दी। लेकिन क्या सीधी सीधी रिएक्शन होती है? क्या ऐसा पॉसिबल है? HCl भी ले लो डाइल्यूट। इसकी मैकेनिज्म देखते हैं, देखें क्रियाविधि। आ जाओ, आओ बच्चों आओ, क्रियाविधि देखते हैं। क्रियाविधि क्या कह रही है, जरा ध्यान दो। क्रियाविधि में सबसे पहले अपने पास क्या है, H2SO4 SO3, यानी कि एक्चुअली ये H2S2O7 जिसे हम ओलियम कहते हैं, क्या कहते हैं? ओलियम कहते हैं। ओलियम के टूटने से बनता है H2SO4 plus SO3। ये फिर टूटता है और यहाँ बनता है HSO4 minus plus HSO3 plus. Yes और नो? जल्दी बताओ, बात समझ आई या नहीं? जल्दी जल्दी जल्दी। आप जानते हैं ना, double bond O double bond sorry O H double bond O O H, हाँ या ना? यहाँ से ये गया तो यहाँ प्लस, यहाँ पर माइनस SO3H, या हाँ या ना? ये मैंने पहले भी समझाया है, ये बात मैंने पहले भी बताई है, लेकिन फिर बता रही हूँ आज। क्लियर? अब आते हैं अपन SO3H जब बना तो अपन ने देखा, अच्छा आगे कर दें, ओके आ जाओ, आगे आ जाओ। तो यहाँ अपन ने देखा कि क्या बेंजीन लिया, यहाँ से टूटा, प्लस SO3 plus, यहाँ से H गया, H गया प्लस में, यहाँ आया माइनस, यहाँ पर अटैक, और ये बन गया क्या बेटे? अच्छा एक बात और, अगर अपन इसके साथ में क्या ले लें, सोडियम यानी NaOH ले लें, तो अपन क्या देखते हैं बच्चों, यहाँ पर अपन देखते हैं कि इनसे क्या बन रहा है। अच्छा ये पहले से ही लग के दिखा देते हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आओ। अपने पास है NaOH, याद है दो मोल लिया था, प्लस SO3, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। यहां पर अपन ने देखा कि ये बन गया क्या, H2, और ये क्या बन गया, SO3Na। हाँ या ना? अब आ जाओ, इस SO3Na की रिएक्शन आप कहाँ कराएंगे, बेंजीन रिंग के साथ। यहाँ से H गया, यहाँ पर SO3Na, yes, हाँ या ना? और अपन ने अटैक किया और क्या बन गया, ये यहाँ पर रिमूव, यहाँ पर क्या आ गया, SO3N। हाँ या ना? बात समझ आई या नहीं? यस और नो जल्दी बता दो, जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर? हाँ या ना? इसके साथ में आप HCl भी ले सकते हैं, ओके, पर लेने की जरूरत नहीं है, सीधा डायरेक्ट रिएक्शन हो रही है। ओके, चलते हैं आगे। अब ये जो रिएक्शन आपने की है, इसकी रिएक्शन आप NaOH के साथ कराओ, कराएं। यहाँ पर NaOH के दो मोल लेंगे तो यहाँ पर NaOH, ठीक है। अगर आप यहाँ से इस बंद को तोड़ते हैं, अगर आप तोड़ते हैं तो आप देखते हैं कि आपके पास जो रिएक्शन है जिसमें एक तो NaOH का पूर्ण अपघटन होता है और एक का बेटा आंशिक होता है। आंशिक मतलब जिसमें H निकलता है, जिसमें OH तो पूर्ण, तो यहाँ पर माइनस, यहाँ पर प्लस, ये यहाँ से यहाँ अटैक, और ये जो है क्या बन गया, ये बन गया आपका क्या, ONA, right. साथ में क्या बन गया, H2, साथ में क्या बन गया, Na2SO4। यस और नो? देखो एक सोडियम, दूसरा सोडियम, दो Na2, Na2, S S O4 O। Yes और नो? बात समझ आई या नहीं है? क्योंकि एक सोडियम तो आपके पास पहले से ही था ना, और हमने तो ये क्या कर दिया, इसका तो रिएक्शन अपन ने लगा ही दिया, तो ये दोनों मिलकर के क्या कर दिया, और यहाँ से ऑक्सीजन लिया तो ये क्या हो गया इधर, और ये आ गया इधर, H2 की फॉर्म में रिमूव हो गया। क्लियर? चलते हैं आगे। अब आ जाओ भाई आगे, जल्दी से आ जाओ। अब जब अपने पास क्या बन गया बच्चों, जब अपने पास बन गया क्या, SO3 सॉरी, अब बन गया अपने पास ओ एन ए। क्लियर? जब ओ एन ए बन गया तो अपन इसकी रिएक्शन किससे करवा सकते हैं? अब अपन करवाएंगे HCl के साथ, तो क्या बनेगा जल्दी बताओ? OH plus NaCl, right? Yes और नो? बात समझ आई है नहीं? जल्दी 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 बताओ भाई, जल्दी बताओ कि समझ में आया या नहीं। जल्दी से उतारो, जल्दी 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 जल्दी, फटाफट उतारेंगे, जल्दी से जल्दी उतारो भाई। बात समझ में आ गई? सबको क्लियर हो गया कि हाँ या ना? ओके जी, ओके। तो अब अपन देखते हैं अपना अगला जो क्या है, अगला जो विधि है वो क्या है। आइए अब देखते हैं अपना थर्ड विधि। थर्ड क्या है भाई? थर्ड विधि है आपकी जिसके अंदर है अपना नाम बेंजीन डाई एजोनियम द्वारा। ठीक है, हाँ आ जाओ बच्चों। अब बेंजीन डाई एजोनियम, बेंजीन तो बेंजीन है, डाई एजोनियम का क्या मतलब होता है? जहां पर N2 होता है पॉजिटिव चार्ज में, हम उसे बोलते हैं डाई एजो। ओके, बात समझ आई? बिल्कुल आई, आ गई ना, आनी भी चाहिए। यहां तक तो ठीक है। अब हमने क्या किया, सबसे पहले अपन क्या करेंगे बेटा, इस रिएक्शन में हम लेंगे एनिलीन, ले ली, और जब अपन एनिलीन लेंगे तो एनिलीन से अपन रिएक्शन देखेंगे। अच्छा एनिलीन नहीं, पहले इसकी रिएक्शन जो है, हाँ बता देती हूँ डायरेक्ट ताकि बाद में इसकी मैकेनिज्म में समझा सकूँ। तो अपने पास क्या बन जाता है, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड, और इसकी रिएक्शन हमें करवाने पर किसके साथ, NaOH की उपस्थिति में करवाने पर हमें मिल जाता है क्या, फिनॉल। पर कैसे, आ जाओ क्रिया विधि देख लेते हैं, देख लूं, बिल्कुल आ जाओ। क्रिया विधि क्या कह रही है, क्रिया विधि कह रही है कि सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि आपके पास NaNO2 है, प्लस आपके पास क्या है भाई बच्चों, आपके पास है HCl। हाँ या ना, यस और नो, जल्दी जल्दी बताओ। तो अब यहाँ पर ये क्या होगा, प्लस माइनस प्लस माइनस हो गया, क्या बना, NaCl plus HNO2। Okay ठीक, चले बात समझ आई। ओके आ जाओ, अब चलते हैं आगे। जब आपने HNO2 बना लिया तो आप देखो मैकेनिज्म, एनिलीन H H, यहाँ पर N double bond O O H, yes और नो, और आपके पास क्या है, NaCl, हाँ या ना। तो देखो बच्चों ये क्या बन रहा है, मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए। बना दिया। यहाँ पर आप देखो अपने पास क्या है, NaOH। अब क्या क्या बच गया, दो नाइट्रोजन बच गए, हाँ या ना, जल्दी बताओ। N2 plus Cl minus plus H2 plus क्या, NaOH, हाँ या ना। बात समझ में आई या नहीं? सभी बच्चों को जल्दी से जल्दी फटाफट मुझे बताएंगे कि आपको बात क्लियर हो चुकी है। यस मैम, जल्दी क्लियर, डन, ओके जी ओके। अब चलते हैं लास्ट वन रिएक्शन, जिसमें अपने को क्या देखना है, अगली रिएक्शन है क्वीमीन से। बेटा क्वीमीन की रिएक्शन का क्या मतलब है, ईन यानी कि अपने पास बेंजीन है और उसकी रिएक्शन अपने को एल्कीन से करानी है, तब जाके आपको एक बेंजीन रिंग पर आइसोप्रोपिल ग्रुप दिखेगा, वही आपका क्वीमीन है। ओके, बात समझ आई? आ जाओ फटाफट देखते हैं। चलो इसकी क्रिया विधि ही समझा देते हैं ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। ठीक, आ जाओ। सबसे पहले बेटा क्या करना है, आपको क्या लेना है, और ऐसा भी कहा गया है कि ये विश्व में फिनोल के निर्माण की सबसे उत्तम विधि है, ये सबसे सबसे अच्छी, यानी विश्व में फिनोल का निर्माण जो है वो इसी विधि से किया जाता है, क्योंकि इस विधि से स्वच्छ या फिर यूं कहूं कि एकदम प्योर फिनोल हम प्राप्त कर सकते हैं क्रिस्टल फॉर्म में। फिनोल का कलर देखा है कैसा होता है, ब्राउनिश पिंक जैसा थोड़ा बहुत ऐसा दिखाई देता है। तो इस प्रकार का आ गया। बारहवीं वालों तुम्हें तो पता होना चाहिए भाई, तुम्हें प्रैक्टिकल भी करने हैं, वहां पर फिनोल है फंक्शनल ग्रुप में। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। तो सबसे पहले अपन लेंगे बेटा बेंजीन, बेंजीन में H और H के साथ C H three C H double one C H two, यहाँ से बंद टूटा, यहाँ से क्या होगा, ये H इधर यहाँ से टूटा, ये प्लस, ये माइनस, यहाँ पर क्या प्लस और माइनस, राइट, प्लस के साथ माइनस और माइनस के साथ प्लस, दिख ही रहा है। तो यहाँ पर बन गया बेटा क्या, अपने पास बन गया C H C H three isopropyl benzene, जिसे अपन क्या कहते हैं, क्यूमीन कहते हैं, राइट। आ जाओ, अब इसकी रिएक्शन अपने को क्या करना है, इसका हमें ऑक्सीकरण करना है, यानी हमें इसे ऑक्सीकृत करना है। तो ऑक्सीकरण करते वक्त अपने को क्या करना है, ऑक्सीकरण करते वक्त अपने को इस रिएक्शन को कहते हैं, मॉलिक्यूल को ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए। तो यहाँ लिख दो सी एच थ्री और यहाँ लिख दो एच, यहाँ से तोड़ो और ये दोनों ऑक्सीजन यहाँ पर आ जाओ, क्या बना, बेंजीन रिंग, उसके ऊपर क्या, इसके ऊपर सी, इधर सी एच थ्री, इधर भी सी एच थ्री, इधर ओ ओ एच। हाँ या ना, जल्दी से नाम बताओ भाई। क्यूमीन हाइड्रोपरॉक्साइड, ये क्यूमीन तो है पर ये हाइड्रोपरॉक्साइड और हो गया, तो क्यूमीन हाइड्रोपरॉक्साइड। बेटा परऑक्साइड क्यों लगाया? जब भी ऑक्सीजन एक से ज्यादा हो, यानी एक ही कंपाउंड में अगर दो ऑक्सीजन दिखाई दे तो वो पर होगा, जैसे एच टू ओ टू, हाँ या ना, सही है बिल्कुल। अब इसकी रिएक्शन का क्या करेंगे भाई, अब इसकी रिएक्शन डाइल्यूट H two S O four के साथ करवाएंगे तो क्या बनेगा, जल्दी जल्दी बताओ। अब यहाँ से ये बल टूटेगा, यहाँ ये जुड़ेगा, तो क्या बन गया, ये बन गया फिनॉल, ये बन गया कीटोन। यस और नो, जल्दी बताओ जल्दी बताओ, आ गई बात समझ में? ओके जी ओके, चलते हैं आगे। आइए भाई बच्चा पार्टी, ये तो हो गई आपके विरचन की विधियां कंप्लीट। अब नेक्स्ट टॉपिक जो है, अब आपका आता है क्या, भौतिक गुणधर्म। भौतिक गुणधर्म ज्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। रंग थोड़ा सा हल्का सा क्या होता है, ब्राउनिश होता है, जनरली ये कलर लेस होता है, ओके, कलरलेस। रंग की बात करूं तो क्या होगा, रंग जो है ये क्या होता है, रंगहीन होता है, ठीक बात है। उसके बाद में इसकी विलयता, विलयता की बात करूं तो क्या होगा, जल में अल्प, जल में अल्प विलय होता है, ठीक है, गंधहीन होता है। गंधहीन नहीं, तीक्ष्ण गंध होती है भाई इसकी, तीक्ष्ण गंध युक्त होता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। यानी कि अब इसकी गंध के बारे में बात करें तो एक बात बहुत वो है कि इसकी जो गंध होती है वो गंध होती है, लाइफ बॉय साबुन देखा है? लाइफ बॉय साबुन जैसी गंध होती है। वो नहीं कहते लाइफ बॉय है जहां तंदुरुस्ती है वहां, होता है ना? हाँ वही है ये, उसकी गंध आती है ना, उसमें एक्चुअली वहां पर क्या पाया जाता है? फिनॉल पाया जाता है। ओके, बात समझ में आ गई होगी। तो चलते हैं आगे। अब देखो जी, अब अपन बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे इसके गुण धर्मों की ओर। कहा जाता है कि फिनोल जो है, क्या फिनोल जो है, फिनोल को खुला नहीं छोड़ते हैं। अगर आप फिनोल को वायु में खुला छोड़ देते हैं तो वो रिएक्शन करके गुलाबी रंग का हो जाता है। क्यों हो जाता है? तो देखो कैसे हो जाता है। अपन ने फिनोल को देखा, ठीक है, ये रहा OH और ये रहा H। जब ये वायु की उपस्थिति में तो ये ऑक्सीकृत हो जाता है और यहाँ पर ऑक्सीजन और यहाँ से दोनों H remove हो जाते हैं। और क्या हो जाता है, जरा ध्यान देना बच्चों, यहाँ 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 यहाँ, ठीक, यहाँ से H गया तो इलेक्ट्रॉन यहाँ आ गए और जैसे ही इलेक्ट्रॉन यहाँ आए तो यहाँ पर डबल बॉन्ड हो गया और यहाँ से बंद टूटा, यहाँ और यहाँ पर बंद टूट गया, ओके, यहाँ पर बंद टूटा और यहाँ और यहाँ, ठीक। अब ये यहाँ पर आया, यहाँ पर H लगा हुआ है, यहाँ पर बंद टूटा, यहाँ से यहाँ आया, क्या बन गया? Double bond, double bond, right. इसे कहते हैं क्विनोन। क्या कहते हैं? क्विनोन। इसी की वजह से रंग क्या हो जाता है? फिनोल का गुलाबी हो जाता है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि फिनोल को वायु में खुला क्यों नहीं छोड़ते हैं, हवा या प्रकाश में छोड़ने पर वह वायु से रिएक्शन कर जाता है और गुलाबी रंग का क्या प्राप्त हो जाता है? क्विनोन प्राप्त हो जाता है। राइट, बात समझ आई है नहीं? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, क्लियर हुआ टॉपिक? यस। अब चलते हैं थोड़े से गुणधर्मों की बात करते हैं। तो एक गुण आता है फिनोल का अम्लीय गुण। कैसा गुण बेटा? अम्लीय गुण। अम्लीय गुण से क्या तात्पर्य है? अम्लीय गुण का मतलब होता है H का त्याग। तो बताओ, फिनॉल फिनॉक्साइड और एल्कोहल में से कौन ज्यादा अम्लीय होगा? तो कहा गया यहां यूं लिख दो, कौन ज्यादा अम्लीय होगा। ठीक है, आ जाओ भाई। सबसे पहली बात, ये अपना H देगा नहीं, क्योंकि H देने से यहाँ पर ऑक्सीजन में जो चार्ज आएगा वो बिना रेजोनेंस के स्टेबल होता नहीं है, इसलिए ये अपना H देता ही नहीं है। तो ये सबसे ज्यादा लेस स्टेबल है। लेकिन इन दोनों में तो कहा गया कि जब फिनोल की बात करते हैं तो फिनोल जब अपना इलेक्ट्रॉन देता है तो यहाँ पर क्या हो जाता है, हाइड्रोजन जब देता है तो हाइड्रोजन देने के बाद ऑक्सीजन पर प्लस चार्ज आ जाता है, राइट, हाँ या ना। फिनोल जब ये देता है तो यहाँ पर डबल बॉन्ड, हाँ या ना, और यहाँ प्लस चार्ज और यहाँ पर क्या आ जाता है, माइनस, यानी चार्ज का सेपरेशन होता है। चार्ज का क्या होता है, सेपरेशन हो जाता है, यानी प्लस माइनस, यानी आयनीकृत हो जाता है। लेकिन वहीं पर यदि आप फिनोक्साइड की बात करें तो फिनोक्साइड में जो माइनस चार्ज है उसकी वजह से रिंग पर भी क्या है, माइनस चार्ज ही कंटेन हो रहा है। कौन सा चार्ज कंटेन हो रहा है, माइनस चार्ज ही कंटेन हो रहा है। यस और नो, जल्दी बताओ जल्दी। माइनस चार्ज यानी कि चार्ज का सेपरेशन नहीं है, इसलिए ये मोर स्टेबल है, इसलिए ये ज्यादा एसिडिक भी है। इसीलिए फिनॉल की तुलना में फिनोक्साइड अधिक अम्लीय होता है और फिनॉल की तुलना में एल्कोहल कम अम्लीय प्रवृत्ति का होता है। ये question is very very important, 101% exam में पूछा जाता है। तो कहना कि फिनॉक्साइड जो है वो सबसे ज्यादा होता है, फिनॉल उससे कम और एल्कोहल सबसे कम अम्लीय प्रवृत्ति दिखाता है। बात क्लियर हो गई। तो ये थे आपके भौतिक गुणधर्म जिसे अपने को पता होना चाहिए, क्लियरली बात पता होनी चाहिए। और अब इसके बाद फिनोल जो है वो कि रोगाणुनाशी भी होता है, यानी एंटीबायोटिक के रूप में भी इसका यूज किया जाता है। साथ में ही इसकी संक्षारण की प्रवृत्ति जो होती है वो कम होती है, इसलिए कहा जाता है कि जो फिनोल है वो फिनोल जो है इसमें फिनोलिक गंध आती है, ये एंटीबायोटिक होता है और ये दुर्बल अम्लीय प्रवृत्ति का भी होता है। ठीक है, रासायनिक गुणधर्म जो होते हैं उसकी यदि बात की जाए तो हम, मैं हमेशा कहती हूँ, आज फिर कह रही हूँ, गौर करो इन बातों पर कि जब आप विरचन शब्द लिखते हैं तब क्या होता है और वहीं पर आप जब रासायनिक गुण लिखते हैं तो क्या होता है। विरचन का मतलब होता है बच्चों कि जब आप किसी नए रिएक्टेंट से, नए अभिकर्मक से अभिकर्मक से आप क्या बना रहे होते हैं? आप फिनॉल बना रहे थे, राइट। लेकिन वहीं पर इसका निर्माण हो रहा था तो वो विरचन था। वहीं पर यदि आप फिनॉल ही लें और उससे कोई नया प्रोडक्ट बना दें, नया उत्पाद बना दें, तो उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम कहेंगे रासायनिक गुणधर्म। ये बेसिक बात है जो मैं हर क्लास में आपको बता रही हूँ, फिर भी मुझे लगता है कि बार-बार बताने से मेरे बच्चों के दिमाग में ये बातें फीड हो जाएंगी, इसीलिए मैं बार-बार इस चीज को रिवाइज कर रही हूँ। ओके, चलें आगे, आइए चलते हैं। ये तो बात क्लियर हो चुका है, आपको बात समझ में आ गई है। तो रासायनिक विधियां जो अपन ने पढ़नी है वो कौन-कौन सी है, उनका एक फ्लो चार्ट जो है वो मैं बना देती हूँ ताकि आप सभी बच्चे जो हैं वो अच्छे से उसको ड्रॉ कर लें। ठीक है, चले आइए। तो कहा गया कि जब फिनोल के रासायनिक गुणधर्म की आप बात करते हैं तो रासायनिक गुणधर्मों में कुल पांच विधियां हैं। ठीक है, कितनी विधियां हैं? पांच विधियां हैं, तीन, चार और पांच। ठीक है, सबसे पहले सबसे पहले विधि है आपका एरोमेटिक इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। एरोमेटिक, एरोमेटिक इलेक्ट्रॉन स्नेही, इलेक्ट्रॉन स्नेही या रागी प्रतिस्थापन अभिक्रिया। ठीक है, उसके बाद में दूसरी विधि है कोल्बे अभिक्रिया। कोल्बे अभिक्रिया, बेटा सभी मेरे साथ साथ बनाएंगे। तीसरी अभिक्रिया है राइमर टीमान, राइमर टीमान अभिक्रिया, इसे फॉर्मिलीकरण भी कहते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद अगली अभिक्रिया है आपकी कौन सी? चौथी अभिक्रिया है आपकी फिनॉल की रिएक्शन किसके साथ? फिनॉल की अभिक्रिया यशद रज के साथ। यशद रज यानी जिंक डस्ट, और लास्ट है आपकी पांचवी ऑक्सीकरण। ओके, बात समझ में आ गई होगी। चलो अब इलेक्ट्रॉन्स ने ही जो प्रतिस्थापन अभिक्रिया है उसके दो पार्ट्स बताए गए हैं। पहला है आपका नाइट्रीकरण और दूसरा है राजा कौन सा, हेलोजनीकरण। हेलोजनीकरण। ठीक है, आप इस चार्ट को उतारेंगे ताकि आपको भी पता चल जाए कि अभिक्रियाएं कौन-कौन सी होनी है फिनोल के अंदर। ओके, फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे। अब चलते हैं हम आगे। सबसे पहली अपनी रिएक्शन हम पढ़ेंगे किसके साथ, एरोमेटिक, एरोमेटिक इलेक्ट्रॉन्स नहीं प्रतिस्थापन अभिक्रिया, राइट। अब सबसे पहले ध्यान देना, इसके अंदर पहली अभिक्रिया क्या है, लेकिन पहले ध्यान दे दो कि इलेक्ट्रॉन्स नहीं, एरोमेटिक इलेक्ट्रॉन्स नहीं प्रतिस्थापन अभिक्रिया का मतलब क्या है। ठीक है, जरा ध्यान दो। जब अपन बात करते हैं किसकी, एरोमेटिक कंपाउंड्स की, यानी कि फिनोल की, तो एरोमेटिक जो कंपाउंड होता है, फिनोल जो है, जब रिएक्शन करता है तो इसके ऊपर जो अभिक्रियाएं होंगी, इस फिनोल पर जो अभिक्रियाएं होंगी वो हमेशा इलेक्ट्रॉन स्नेही होती हैं, क्योंकि ये हमेशा क्या होता है, इलेक्ट्रॉन धनी होता है। क्या होता है, इलेक्ट्रॉन धनी होता है, राइट। उसके बाद अपन देखते हैं कि इसके ऊपर जो भी समूह है, जो भी समूह है आक्रमण करता है, जो भी समूह आक्रमण करेगा बेटा, वो क्या होगा, ऑर्थो या पैरा निर्देशी होगा। इसको ये निर्दिष्ट करता है। कौन, फिनोल। ये एरोमेटिक कंपाउंड जो है वो आक्रमण करने वाले समूह को ऑर्थो पे अटैक करना है या पैरा पे अटैक करना है, इस बात को निर्दिष्ट करता है, यानी इस बात की सूचना देता है कि आने वाला ग्रुप कहाँ पर होगा, क्योंकि क्या होगा, क्योंकि इसकी ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, धनी होंगे। क्यों होंगे? क्योंकि हम सब जानते हैं, हमने फिनोल का अनुनाद पढ़ा है इलेवेंथ क्लास में, और नहीं पढ़ा है तो भी मैंने फिनोल का रेजोनेंस लास्ट वन क्लास में बताया था कि वहां पर जब अपन फिनोल का रेजोनेंस करते हैं तो ऑर्थो और पैरा स्थिति पर क्या हो जाता है, ऑर्थो और पैरा स्थिति पर इलेक्ट्रॉन यानी माइनस चार्ज आ जाता है, जिसकी वजह से ये इलेक्ट्रॉन धनी होता है, राइट। अब इसके बाद में यहाँ पर आप ये याद रख सकते हैं कि फिनोल जो है फिनॉल जो है उसमें क्या होता है, फिनोल में ओ जो समूह है उसमें क्या होता है, अनुनाद होता है। राइट, बात समझ आ गई तो फटाफट फटाफट उतारेंगे, जल्दी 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 जल्दी। और ये अनुनाद ही बताता है कि ये क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन धनी होंगे। क्लियर, बात समझ आ गई? फटाफट, ये बेसिक बातें हैं जो कोई नहीं बताता है कि हम आते हैं पढ़ाना शुरू करते हैं। नो, जब तक बेसिक पता नहीं मेरे बच्चों को तब तक पता हो ही नहीं सकता है, चल ही नहीं सकता कि रिएक्शन कैसे होनी है। चलो आ जाओ, आ जाओ जी, आ जाओ। अब चलते हैं अपन पहली रिएक्शन अपनी कौन सी है, नाइट्रीकरण। नाइट्रीकरण का मतलब क्या होता है बेटे, NO2 का जुड़ना। और NO2 अपने पास कहाँ से आएगा, HNO2 से। ओके, बात समझ में आई। जनरली HNO3 भी करते हैं लोग, तो ठीक बात है, वो HNO3 H2SO4 के साथ रिएक्शन करके NO2 बनाना है, दैट्स इट. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो अब देखते हैं अपन HNO3 से NO2 attack कैसे करता है। चलो आ जाओ। तो सबसे पहले कहा गया कि जब फिनोल है, जो फिनोल है वो क्या करता है, रिएक्शन करता है किसके साथ, दो सौ अट्ठानवे केल्विन ताप पर तनु किसके साथ, HNO3 के साथ, और एक रिएक्शन करता है सांद्र HNO3 के साथ, राइट। सांद्र HNO3 की मात्रा, यानी कि ये सांद्र है, यानी इसके अंदर इसके अणुओं की संख्या क्या है, अधिक है। ठीक है, जैसे ही आपने ये रिएक्शन की तो कहा गया कि आपके पास में क्या होगा, आपके पास में OH यहाँ NO2 हो सकता है और कहाँ हो सकता है साथ में ही आपके पास यहाँ पर भी, यानी ऑर्थो और पैरा स्थिति पर क्या आ सकता है, NO2। यस और नो, जल्दी बताओ कैसे हुआ, वो भी बात करेंगे। वहीं पर यदि आप सांद्र HNO3 के साथ रिएक्शन कराते हैं तो ये रिएक्शन कुछ इस प्रकार होती है और इसकी मात्रा अधिक होने के कारण ये केवल ऑर्थोपेरा पे ना होकर सब जगह आ जाता है, जिसका नाम क्या है, रिएक्शन में बताया जाता है, ये है पिक्रिक एसिड, पिक्रिक अम्ल, या फिर कहें two four six tri nitro phenol.
ओके, बात समझ आई? जल्दी बताओ, जल्दी क्लियर हो गई, जल्दी बता दीजिए। ओके, तो जब भी फिनॉल की अभिक्रिया तनु HNO3 के साथ कराई जाती है तो ऑर्थो और पैरा स्थिति पर NO2 attack करता है। कैसे करता है मैं अभी बता देती हूँ। इसको फटाफट उतार दो, जल्दी से जल्दी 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 जल्दी, फटाफट फटाफट फटाफट, ताकि अपन आगे बात कर सकें। चलो हो गया, आ जाओ। तो हमने देखा कि जब अपने पास क्या है, फिनॉल है, ठीक है बेटे, ये फिनॉल है और ये रिएक्शन कर रहा है HNO3, जिसकी स्ट्रक्चर होती है क्या बेटा, N डबल बॉन्ड O Singh उपसहसंयोजक बंध O O H, right. और ये रहा आपका फिनॉल। मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए। यस और नो, जल्दी बताओ फटाफट फटाफट फटाफट। तो अपन देखते हैं, अच्छा अपने पास ऐसे है ना, ये OH और यहाँ पर H, तो ये निकला H2O, right. ये यहाँ से भी निकल सकता है और ये H यहाँ से भी निकल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये माइनस, ये प्लस, यहाँ पर ये प्लस, ये माइनस, यहाँ पर ये प्लस, यहाँ पर माइनस, दोनों में से किसी के भी अटैक हो सकता है। ये भी यहाँ पे भी अटैक हो सकता है, यहाँ पे भी, है ना, दोनों तरफ हो सकता है। तो प्रोडक्ट क्या बना बेटे, प्रोडक्ट बना O H N O two, yes और नो, या फिर पैरा कंडीशन। अब ध्यान देना, जब ये क्वेश्चन आता है तो यूं पूछा जाता है कि ये क्या होते हैं, आपके पास अधिक वाष्पित होता है, ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल अधिक वाष्पशील है किसकी तुलना में, पैरा नाइट्रोफिनॉल की तुलना में ये कम वाष्पशील है। क्यों भाई? तो कहा कि क्या कहा कि जब क्या होता है, जब आप ये रिएक्शन कर रहे हैं तो यहाँ पर एक बंध बन जाता है, जिसे कौन सा बंध कहते हैं, अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध, हाँ या ना। जबकि यहाँ पर ये बंध बनना संभव नहीं है। यहाँ पर जो बंध बनेगा वो ऐसा बनेगा, O H double bond O राइट, ये बन गया अंतरा आणविक हाइड्रोजन बंध। ये बंध प्रबल है, ये बंध दुर्बल है अंत है, इसलिए ये अधिक वाष्पशील है और ये कम वाष्पशील है। शायद बात समझ में आ गई होगी, सभी बच्चों को आ गई तो जल्दी से यस मैम लिख दें। जरूरी है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, ऑर्थोनाइट्रोफिनोल अधिक वाष्पशील क्यों होता है पैरानाइट्रोफिनोल की तुलना में? तो बताना है कि इनमें क्या होता है, अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध पाया जाता है जो क्या करता है, दुर्बल बंध होता है, आसानी से क्या हो जाते हैं, वाष्पित हो जाते हैं। वहीं पर ये क्या हो जाता है, कम वाष्पशील होता है। ठीक है, बात समझ में आ गई तो फटाफट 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 जल्दी से जल्दी से क्या करेंगे, यस मैम लिखेंगे। ओके, चलते हैं आगे, आगे चले, उतार लिया, ले लो स्क्रीनशॉट। अब आओ आगे, सेकंड रिएक्शन जो है आपकी कौन सी है बेटे, सेकंड रिएक्शन है राजा, सेकंड रिएक्शन आपकी है कोल्बे अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया? कोल्बे अभिक्रिया। ये अभिक्रिया कौन सी है, कोल्बे अभिक्रिया का क्या मतलब है? कोल्बे जो अभिक्रिया है वो ये कहती है कि आपके अच्छा अच्छा कोल्बे अभिक्रिया कैसे आ गई, अभी तो हेलोजनीकरण बाकी रह गया। ओ सॉरी सॉरी सॉरी, सेकंड वो थी ना, हाँ भूल गए। चलो पहले ही नाइट्रीकरण क्लियर हो गया, ठीक। दूसरी अभिक्रिया क्या है, हेलोजनीकरण। हेलोजनीकरण। चले हेलोजनीकरण क्या होता है, तो कहा गया कि हेलोजनीकरण का मतलब होता है हेलोजन का जुड़ना। ये भी दो तरह की से होती है, कैसे, जरा ध्यान दो। जब फिनोल की क्रिया, किसकी, फिनोल की क्रिया हम किसके साथ करा रहे हैं, फिनोल की क्रिया हम ब्रोमीन के साथ ही करा रहे हैं, लेकिन एक के साथ क्या स्थिति है, एक के साथ स्थिति है आपका, ये रिएक्शन होती है कार्बन डाइसल्फाइड के साथ। किसके साथ? कार्बन डाइसल्फाइड की उपस्थिति में ब्रोमीन के साथ। वहीं पर दूसरी होती है ब्रोमीन जल के साथ। जैसे आपने क्या किया, अगर आपने तनु HNO3 लिया तो वहां मात्रा कम थी ना, NO2 की संख्या कम है, तनु है तभी, तनु का मतलब क्या है, जिसमें विलय की मात्रा कम है। वहीं पर यदि आपने सांद्र लिया तो मात्रा ज्यादा हो गई, ज्यादा मात्रा ज्यादा जुड़ेंगे, कम मात्रा कम जुड़ेंगे भाई, सर नॉर्मल थिंग, राइट। चले बात समझ में आई। तो इसकी उपस्थिति में जब रिएक्शन होती है और इसकी उपस्थिति में रिएक्शन होती है तो क्या होगा, तो ये कम है, जल पानी तो बहुत सारा होता है, तो उसमें पूरा फिनोल को डुबो दो, सब जगह ब्रोमीन लग जाएंगे। वहीं पर यहाँ पर कम है तो यहाँ स्थिति क्या होगी, यहाँ पर ब्रोमीन केवल कहाँ कहाँ लगेंगे बेटे, यहाँ लगेंगे ऑर्थो और पैरा पर, ठीक है। जबकि यहाँ पर देखा जाए तो क्या होगा, यहाँ पर होगा वन टू थ्री। हाँ या ना, जल्दी बताओ, बात क्लियर हुई या नहीं, बात समझ आई नहीं? फटाफट फटाफट फटाफट। अगर मात्रा ज्यादा लेनी है तो यहाँ थ्री बी आर टू, तो यहाँ लिखेंगे three H B R, right. जल्दी बताओ बात समझ में आया कि नहीं है। इसका नाम बताओ, इसका नाम बताओ, क्या नाम होगा? Two four six tri bromo phenol, हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी, फटाफट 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 स्क्रीनशॉट मारेंगे जल्दी से, ताकि आपको बात समझ में आ जाए। चले, ये क्या होते हैं, इसका अवक्षेप जो आता है वो श्वेत अवक्षेप आता है, श्वेत अवक्षेप। ओके, चलिए जी शुरू करते हैं। क्लियर? उतारो फटाफट, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। हो गया क्लियर? अब चलते हैं आगे। आइए, अगली रिएक्शन है आपकी सेकंड। वो तो फर्स्ट के दो पार्ट थे, कौन सा? नाइट्रीकरण और हेलोजनीकरण। अब आता है दूसरा, क्या? दूसरा आता है आपका कोल्बे अभिक्रिया। कोल्बे अभिक्रिया क्या है बेटे? कोल्बे अभिक्रिया का क्या मतलब होता है, जरा ध्यान दो, एक जनरल इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए। क्या? कि जब फिनोल है, कॉमन रिएक्शन कहती है, फिनोल की अभिक्रिया किसके साथ, जब NaOH के साथ कराई जाती है, क्षार की उपस्थिति में कराई जाती है, तो यह एक अधिक क्रियाशील फिनॉक्साइड आयन बनाता है। क्या बनाता है? जिसे हम कहते हैं सोडियम फिनॉक्साइड। कैसा बनता है ये मैकेनिज्म में समझाऊंगी। फिनॉक्साइड आयन बनाता है जो अत्यधिक क्रियाशील है और अधिक अम्लीय भी है। ये फिनॉक्साइड आयन जो है इतना अधिक क्रियाशील है या रिएक्टिव है कि ये किसके साथ, ये CO2 के साथ भी रिएक्शन कर जाता है और CO2 के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेता है, जरा बताएंगे मुझे, सभी बच्चे बताएंगे मुझे क्या बना देता है। O H C O O H salicylic salicylaldehyde, शायद यही होना चाहिए नाम। एक बार देखो क्या होता है, इसका नाम क्या होता है, सैलिसिलिक अम्ल होता है। क्या होता है, सैलिसिलिक। चलो जी, बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी। जल्दी से फटाफट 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 लिखेंगे नाम सैलिसिलिक अम्ल। क्लियर? जल्दी बताओ, नाम लिख लिया हाँ या ना? जल्दी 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 जल्दी, फटाफट फटाफट। ओके, उतार लिया। चलो सैलिसिलिक अम्ल, चलते हैं आगे। अब इसकी मैकेनिज्म पर आते हैं कि ये मैकेनिज्म कैसे हुआ है। चलो आ जाओ, आओ जी आओ, चलते हैं आगे क्रियाविधि पर। क्रियाविधि कैसी बेटे, जरा ध्यान से करेंगे सभी। सबसे पहले क्या होता है कि सबसे पहले फिनॉल OH, ओके, ये OH जो है ये कितने पे रिएक्शन करता है, OH रिएक्शन विद NaOH, ठीक। मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता हुआ नजर आए। तो यहाँ लिखेंगे अपन क्या, O H N A, right, हाँ या ना, ठीक है, NaOH टूटा, क्या बना, O N A, clear. यहाँ से ये प्लस में, ये माइनस में, ये प्लस में और ये माइनस में, कोई दिक्कत नहीं। अब जब ये अत्यधिक क्रियाशील क्या है, फिनॉक्साइड आयन है, तो सोडियम फिनॉक्साइड आयन है, तो ये अत्यधिक क्या है, क्रियाशील है। अब ये रिएक्शन करेगा किसके साथ, C double bond O double O, right, CO2 के साथ। तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पर माइनस, यहाँ पर प्लस, टूटा, यस और नो, जल्दी बताओ जल्दी बताओ। तो यहाँ से भी एक हाइड्रोजन रिमूव होगा, बोलो हाँ या ना, जल्दी बताओ जल्दी। तो ये जो H2O यहाँ से निकला था ये तो रहने दो यहाँ पर, यहाँ पर ये क्या होगा, यहाँ से ये टूटा, एक इंटरनल रिएक्शन होगी, ये H यहां से यहां पर और ये सोडियम यहां पर आकर के जुड़ जाएगा और क्या बन जाएगा, जब सोडियम इसके साथ जुड़ेगा, पहले देखो ये H यहाँ पे जुड़ा, OH, यहाँ तक क्लियर, हाँ या ना? अब इसके साथ में क्या जुड़ा हुआ है, C double bond O O N A जुड़ा हुआ है, यहाँ पर क्या चार्ज है, प्लस, यहाँ पे क्या चार्ज है, माइनस, ये प्लस, तो ये यहाँ अटैक करेगा क्या, C double bond O O N A, हाँ या ना? जल्दी बताएंगे फटाफट जल्दी से कि यस मैम क्लियर हो चुका है। आओ जी आओ, अब आपके पास क्या है, H2 अभी भी मिला पड़ा है ना, ये रहा, इसको यहाँ पर रिएक्शन कराओ, H plus O H minus, यहाँ से ये बंद टूटा, ये माइनस ये प्लस, Na के साथ में OH, यहाँ पे ये H, क्या बन गया, सैलिसिलिक अम्ल। बोलो बच्चों बात समझ आई या नहीं, जल्दी बता दो, जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर, मैकेनिज्म क्लियर हो गया होगा, होना भी चाहिए क्योंकि ये बातें आपको बहुत इजी हो जाएगी अगर आप इसे इसी तरीके से पढ़ते हैं तो। चलें आगे, आइए अगला है, अगली जो विधि है वो है तीन नंबर, क्या कौन सी विधि है, तीसरी विधि है आपकी राइमर-टीमान अभिक्रिया। ये कैसे याद रखोगे बताओ जल्दी, कैसे याद रखोगे? राइमर-टीमान अभिक्रिया पता है जनरली क्या होता है, मूवीज आप सब देखते हो ना, हाँ या ना, जल्दी बताओ। अब बातें कर लो तुम, बातें करो, पढ़ना है नहीं, बस बातें करने टाइम पास हो रहा है, अच्छा सा बढ़िया चल रहा है। अरे नहीं राजा, अभी ध्यान दो पढ़ाई में, समय बहुत है। अगर लाइफ में एक बार सक्सेस हो गए ना, उसके बाद में समय तुम्हारा है, तुम जैसे चाहे उसे यूज करो, लेकिन जब समय पढ़ने का है तब उसे वहीं पर लगाओ। ओके, तो इधर ध्यान दो, राइमर-टीमान पता है आप लोगों को कि जनरली जब किडनैपर्स क्या करते हैं, किसी भी छोटे बच्चे को किडनैप करते हैं या किसी भी आ, कहीं पर भी चोरी वगैरह करनी होती है किसी को, तो वो क्या करता है, लोगों को क्या करता है, रुमाल में क्लोरोफॉर्म डाल करके उसे आ, उसके स्मेल से वो बेहोश हो जाता है, है ना। और कई बार तो इससे काम करके वो क्या करते हैं, मार भी देते हैं लोगों को, है ना। तो वही चीज यहाँ, तो वहां से यहाँ, यहाँ पर कनेक्ट करेंगे अपन, क्या, राइमर-टीमान, यानी कि अगर अपने को राइमर टीमान अभिक्रिया में क्या होता है कि राम को क्या कर दिया, मारा। क्या करके? अब राम को मारना था, राम को मार रहे हैं और क्या करके, है ना, राम श्याम मोहन सोहन जो भी नाम आपको ठीक लगे वो ले लेना, उसको मारा जा रहा है क्या करके, क्लोरोफॉर्म को सूंघा कर, यानी कि उसकी स्मेल देकर क्लोरोफॉर्म को उसके नाक के पास लगा दिया और वो बेचारा क्या हो गया, बेहोश हो गया। तो यानी कि आपको क्या करना है, क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन करानी है। कब? जब राइमर टीमान अभिक्रिया हो, किसके साथ? फिनोल के साथ। जब फिनोल के साथ में अभिक्रिया किसकी हो, क्लोरोफॉर्म की, और क्लोरोफॉर्म और ज्यादा क्रियाशील कब हो जाता है, जब इसके पास में कौन आ जाता है, NaOH आ जाता है। यानी कि क्लोरोफॉर्म NaOH के साथ मिलकर क्या कर देता है, क्या बना देता है, फिनोल की अभिक्रिया जब किसके साथ, क्लोरोफॉर्म और NaOH के साथ होती है तो बेंजल्डिहाइड बन जाता है। आई बात समझ में? चलें आगे, इसे हम लोग मैकेनिज्म में भी देखते हैं कि किस प्रकार होती है। एक कॉमन रिएक्शन पहले लिख देती हूँ, उसके बाद मैं ये रिएक्शन बताऊंगी कैसे है कॉमन रिएक्शन, जरा ध्यान देंगे। फिनोल की रिएक्शन जब हम लोग C H C L three chloroform plus three N A O H के साथ कराते हैं तो हमारे पास बनता है सैलिसिल्डिहाइड। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को। यस और नो जल्दी से जल्दी से जल्दी से बताएंगे ताकि बात क्लियर हो जाए, राइट। अब इसकी मैकेनिज्म क्या है, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट, ये दो नंबर का क्वेश्चन नेम रिएक्शन में आना ही है, टू मार्क्स का पक्का आएगा। आज ही नोट करो, आज ही आपको मालूम चल जाएगा कि हाँ ये रिएक्शन होनी है। क्लियर? चले आ जाओ फटाफट, इसका क्या कर लेते हैं अपन, मैकेनिज्म देख लेते हैं। तो क्रियाविधि में आओ बच्चों, ध्यान से देखना क्रियाविधि को, ठीक है। क्रियाविधि क्या है जरा ध्यान से देखो। सबसे पहले क्या क्रियाविधि क्या कह रही है, क्रियाविधि कहती है कि सबसे पहले आपके पास NaOH है, ले लो NaOH, कैसे टूटेगा, Na plus plus OH minus. यहां तक किसी को दिक्कत?
नहीं, होनी भी नहीं चाहिए। चलो आ जाओ आगे। फिर यही रिएक्शन जब क्लोरोफॉर्म के साथ होनी है तो अपने को क्या करना है, OH नेगेटिव को लेना है, तो ये H इसके साथ जुड़ेगा और क्या बन जाएगा, H2O, साथ में क्या बचेगा, CCl3। यस और नो, हाँ या ना, जल्दी बताओ, फटाफट बताओ, बात समझ में आ गई होगी। ये जो आपके पास प्रोडक्ट बना है ये हाईली अनस्टेबल है, हाईली अनस्टेबल है। ओके, अब यही जो आपका हाईली अनस्टेबल मॉलिक्यूल है वो क्या करेगा बेटा, वो तुरंत स्टेबल कार्बीन बनाएगा, यानी इसमें से क्या चला जाएगा, इसमें से क्या चली जाएगी, यहाँ से क्लोरीन निकल जाएगा और ये बन जाएगा क्या, कार्बीन, जो बहुत स्टेबल है। कार्बीन में कन्वर्ट हुआ। अब ये कार्बीन आपकी क्या है, क्या रिएक्शन कराएगी, ये आपका इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रॉन स्नेही, इलेक्ट्रोफाइल। ओके, न्यूक्लियोफाइल नहीं होता नाभिक स्नेही, इलेक्ट्रोफाइल, न्यूक्लियोफाइल, वैसे ये इलेक्ट्रोफाइल है। अब ये क्या करेगा बेटा, ये रिएक्शन करेगा राजा फिनॉल के साथ। यहाँ पर H से यहाँ से गया, यहाँ पर CCl2, राइट, यहाँ पर ये H एंटर करेगा और आपके पास क्या बन जाएगा, फिनॉल के साथ में क्या जुड़ जाएगा, ये जुड़ जाएगा OH, यहाँ आ जाएगा CHCl2। यस और नो, जल्दी बताओ, बात समझ में आ गई तो जल्दी से लिख दो यस मैम। ओके, चलिए जी आगे चलते हैं। इसके बाद बच्चों देखो, जब ये रिएक्शन हो रही है तो आपके पास क्या है, क्या बचे हुए हैं, कितने मोल NaOH थे, तीन मोल। कितना काम में आया, एक मोल। अभी भी एक मोल बाकी है, दो मोल बाकी है, तो दो मोल क्या, NaOH, NaOH। मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए, राइट। क्या बन गया, ये बन गया आपका क्या बेटे, फिनॉल के साथ में क्या जुड़ गया, OH। और यहाँ अच्छा ये दिखेगा नहीं यहाँ तो नीचे ही लिखना पड़ेगा, यहाँ पे क्या है OH, यहाँ क्या है OH। आ जाओ यहाँ बना दूं, बिल्कुल बना दीजिए, आ जाइए। ये आपका OH, यहाँ C, राइट, इधर H, यहाँ क्या है OH, एक OH। आप आपको याद है मैंने लास्ट जो रिएक्शन कराई थी उसमें मैंने कहा था कि एक मयान में दो तलवार नहीं रह सकती है, एक मयान में दो तलवार नहीं रह सकती, तो दो OH एक कार्बन पर कभी नहीं रहते। क्या रिमूव हो जाता है? H2O। Yes और नो? ये है आपके पास, तो ये H2O remove, क्या बना प्रोडक्ट? ये बना आपका प्रोडक्ट CHO। Yes और नो जल्दी बता दो फटाफट। इसका नाम क्या है? सैलिसिल्डिहाइड। वो क्या था? सैलिसिलिक अम्ल। जहाँ सी डबल ओ एच था, यहाँ क्या है? CHO। Easy है ना, बात समझ आई ना? तो जल्दी से लिख दो यस मैम और फटाफट इसको उतारो। जैसे मैंने समझाया है ठीक वैसे ही आपको भी अपनी कॉपी में। ऐसा नहीं है बेटे कि एक बार किया और अपने को आ जाता है, ऐसा नहीं है। प्रैक्टिस जितना करोगे उतना अच्छा समझ में आएगा, जितना हो सके प्रैक्टिस करो चीजें उतनी ही अच्छी निखर कर आएगी। पर बिना, कहते हैं कि सफलता का एक मूल मंत्र है कि आप जितने ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितनी ज्यादा चीजों को बार-बार दोहरान करेंगे, आपके लिए वो चीजें उतनी ही आसान और उतनी ही जल्दी आपको समझ आएगी। ओके, तो जल्दी से अच्छे से प्रैक्टिस करो इन चीजों की, तो ये आपको मैकेनिज्म क्लियर हो गया है। तो फटाफट यस मैम लिख दें। अब चलते हैं हम आगे अपनी अगली अभिक्रिया जो चौथी है वो है किसके साथ? फिनॉल की रिएक्शन यशद रज के साथ। यशद रज यानी कि जिंक की डस्ट के साथ, राइट। तो चलते हैं। ये कहता है कि अपने पास फिनॉल है, phenol O H reaction with zinc dust, right. इसके साथ करते हैं तो क्या होता है, इसके साथ रिएक्शन करने से यहाँ से टूटेगा, टूट करके ये ऑक्सीजन इसके साथ और ये हाइड्रोजन यहाँ पर जुड़ जाता है और क्या बन जाता है, बेंजीन, और क्या आ जाती है, जिंक ऑक्साइड। बात समझ में आ गई तो फटाफट फटाफट यस मैम लिख दें, जल्दी से लिख दें ताकि बात क्लियर हो जाए। चलो आगे, जल्दी से जल्दी फटाफट आगे चलते हैं। लास्ट रिएक्शन, अपनी रासायनिक अभिक्रियाएं कंप्लीट हो जाएगी। क्या है? ऑक्सीकरण। पांचवी है ये, हाँ या ना?
हाँ जी हाँ, बिल्कुल है। ऑक्सीकरण का मतलब होता है जब फिनोल का बेटा ऑक्सीकरण करना होता है तो आप जानते हैं कि हमें ऑक्सीकारक चाहिए और यहाँ पर ऑक्सीजन कारक लिया है Na2Cr2O7, जैसे K2Cr2O7 है, जस्ट लाइक दिस। ये रिएक्शन हो रही है H2SO4 की उपस्थिति में और ये ऑक्सीकारक है तो ये क्या करेंगे, यहाँ से ये हटाएंगे, H2O remove होगा और एक ऑक्सीजन की मात्रा अधिक्य में है तो ये ऑक्सीजन जो है एक्स्ट्रा यहाँ पे भी जुड़ेगा, तो ये रिएक्शन बन जाएगी कुछ इस प्रकार। आपको पता है ना, मैंने ये आपको इसके भौतिक गुणधर्मों में भी बताया था क्या, बेंजोक्विनॉन, बेंजोक्विनॉन, राइट, जो किस कलर का होता है, फटाफट लिख के भेजो कमेंट में, किस कलर का होता है बेंजोक्विनॉन, गुलाबी रंग का, पिंक कलर का होता है। तो ये थी आपकी रासायनिक विधियां, फिनॉल की रासायनिक विधियां, यानी इसी के साथ फिनोल भी कंप्लीट होता है। तो ईथर होता क्या है, जरा ध्यान देंगे। ईथर वह उत्पाद है जो क्या करता है, वह उत्पाद है जो हमें तब मिलता है जब एक ऑक्सीजन परमाणु दो एल्काइल समूह या एरिल समूह से जुड़ा हो। बेटा ध्यान देंगे, जब कोई भी ऑक्सीजन ग्रुप जो है समान आर आर से भी जुड़ सकता है और डिफरेंट are से भी जुड़ सकता है, लेकिन अगर ऑक्सीजन के दोनों तरफ एल्किल ग्रुप है तो वो हमेशा किसको रिप्रेजेंट करता है, as a functional group, as a क्रियात्मक समूह ईथर को रिप्रेजेंट करता है, राइट। ईथर की जो स्ट्रक्चर होती है आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। इसकी जो स्ट्रक्चर होती है कुछ इस प्रकार होती है, जिसमें C H three, C H three और लोन पेयर के साथ में ऑक्सीजन नजर आ रहा है। ऑक्सीजन के साथ जुड़े हुए जो कार्बन है उनके बीच का जो बॉन्डिंग होता है वो कितना होता है, 101.7। जनरली होना कितना चाहिए, सिंगल बॉन्डेड है तो 109 डिग्री 28 डैश होना चाहिए, लेकिन प्रतिकर्षण क्या है, कम होने की वजह से बॉन्ड एंगल क्या हो जाता है, इनका बढ़ जाता है। यहाँ पर प्रतिकर्षण क्या होता है, ज्यादा होता है, किनके मध्य, लोन पेयर लोन पेयर के मध्य। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी तो फटाफट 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 जल्दी से लिख दें यस मैम। ओके, आइए जी, तो आपका ये ईथर का जो स्ट्रक्चर है वो आपको क्लियर हो चुका है कि ईथर कैसे बनता है। डन। अब चलते हैं आगे। अब अपन देखते हैं जो ईथर है उसका जो क्लासिफिकेशन है वो किस प्रकार किया गया है। तो जनरली जो ईथर होते हैं बेटा उनको दो भागों में क्लासिफाइड किया गया है। क्या, एक तो साधारण ईथर और दूसरा है बेटे क्या, मिश्रित ईथर। क्या? मिश्रित ईथर। तो साधारण और मिश्रित जो ईथर होते हैं तो उनमें क्या डिफरेंस होता है? ईथर तो आप सब जानते ही है ना, आर ओ आर ही है। ये आर जो है जब बदल जाते हैं तो वहां पर चेंज हो जाती है प्रायोरिटीज। अगर वो साधारण है तो वहां पर हमेशा C H three O C H three equal रहेंगे। अगर C six H five O C six H five है तो ये सिमिलर साधारण ईथर, और मिश्रित में क्या होगा, C H three O C six H five होगा। यानी कि जब आप ईथर की बात करते हैं तो साधारण ईथर में क्या होगा, एल्किल ग्रुप हो सकता है, एरिल ग्रुप हो सकता है, लेकिन सिमिलर समान होगा, और मिश्रित में समान और असमान दोनों एक साथ हो सकते हैं, तो उन्हें अपन कहते हैं मिश्रित ईथर। बात समझ में आ गई? तो यहाँ पर सामने लिखा हुआ है देखो डाई एथिल ईथर, इसे अपन टेट्राहेड्रल हाइड्रोफ्यूरेन भी कहते हैं। यहाँ सब समान है तो सिमिल क्या बोलते हैं इसे, साधारण ईथर या सामान्य ईथर भी कहा जाता है। जब भी वहीं पर अपन कहते हैं इसे सिमेट्रिकल भी कहा जाता है, सममित ईथर भी कहा जाता है, इसे असममित कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर दोनों जो आर है वो भिन्न भिन्न प्रवृत्ति के हैं। बात क्लियर हो गई बेटा? बात समझ में आ गई होगी। सामान्य ईथर, साधारण ईथर, सममित ईथर एक ही बात होती है, जिनमें जो आर होता है वो बिल्कुल क्या होता है, समान प्रवृत्ति का होता है। राइट, बात समझ में आ गई। वहीं पर यदि आप असममित की बात करो तो वहां पर दोनों आर जो होते हैं भिन्न भिन्न प्रवृत्ति के होते हैं, वो एरिल हो सकते हैं, एरिल और एल्किल हो सकते हैं। ओके क्लियर, बात समझ में आई तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी लिखो, जल्दी जल्दी जल्दी, समय बहुत कम है। ओके आ जाओ, जल्दी से चलते हैं आगे नामकरण पर। बेटा आ जाओ, नामकरण में आपको देखना है कि नामकरण दो विधियां होती हैं, एक तो होता है आईयूपीएसी और एक होता है क्या, सामान्य नाम, राइट। तो आईयूपीएसी में अपन क्या लिखते हैं, आईयूपीएसी में अपन ईथर का जो अनुलग्न है वो होता है क्या, ऑक्सीन। क्या होता है, ऑक्सीन, यानी डाई ईथर मेथिल मेथॉक्सी, है ना, मेथिल मेथॉक्सी, देखो ये रहा, ये रहा methoxy methane, ethoxy ethane, methoxy propane, right. तो ऑक्सी जो होता है वो क्या लगाते हैं हम, उसके नाम के पीछे लगा देते हैं। जब जिस समूह के साथ ऑक्सीजन जुड़ा हुआ होता है उस समूह के साथ में ऑक्सी ग्रुप भी आप नाम के रूप में जोड़ सकते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो आइए जल्दी से देखते हैं। C H three O C H three, तो लिखा डाई मेथिल ईथर।
बेटा जब भी आईयूपीएसी नामकरण करते हैं तो अपन देखते हैं कि अपन अनुलग्न पूर्व लग्न, लेकिन जब भी आप रूढ़ प्रवृत्ति की बात करते हैं तो वहां पर एल्कोहल है तो एल्कोहल ही आएगा, फिनोल है तो फिनोल ही आएगा, ईथर है तो ईथर ही नाम लिखा जाता है, चेंज नहीं होता, वहां पर जो नाम है वही लिखा जाता है। ओके, तो आइए देखो डाईमेथिल ईथर यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपके पास ये देखो, अब आपके पास क्या है, दो सी एच थ्री है तो डाई मेथिल हो गया, दो सी टू एच फाइव है डाई एथिल हो गया। अब यहाँ पर देखो C H three C H two C H two C H three, तो क्या बोल रहा है, methyl N propyl ether, methyl ठीक है, मेथिल एन यानी नॉर्मल, प्रोपिल ईथर का मतलब होता है यहाँ पर ऑक्सीजन के बाद में तीन लंबी कार्बन श्रृंखला, यानी आईयूपीएसी में मैंने बताया हुआ है कि लंबी कार्बन श्रृंखला जो होती है वही उसका चयन करते हैं, बाकी उसके प्रतिस्थापी हो जाते हैं। तो यहाँ लिख दिया क्या, मेथिल एन प्रोपिल ईथर। अब आ जाओ, जब मेथिल आपने पूर्व लग्न के रूप में लिया है या प्रतिस्थापी के रूप में लिया है तो उसके नाम के पीछे ऑक्सी लगा दो, मेथॉक्सी प्रोपेन। यस, फटाफट देखो जल्दी, सी सिक्स एच फाइव का नाम क्या होगा, मिथाइल फिनाइल ईथर या एनीसोल। बेटा ये बहुत बार पूछा जाता है एनीसोल का फॉर्मूला क्या होता है, तो आपको लिखना है एनीसोल का फॉर्मूला ये होता है ओ सी एच थ्री, ये एनीसोल है। ओके, ये एनीसोल होता है, इसे अपन क्या बोल सकते हैं, मेथॉक्सी क्या, बेंजीन, राइट। ओके आ जाओ, ethyl phenyl ether, ethyl phenyl ether, oxygen के लिए तो ईथर आ ही रहा है, तो ये लिख दिया फेनिटोल, क्या नाम है इसका, फेनिटोल, इथॉक्सी बेंजीन आ गया। आगे देखो C six H five O C H two का whole six C H three, heptyl phenyl ether. ये नाम आपको थोड़ा सा याद रखने होंगे। आप सोच रहे होंगे मैम इतने बड़े बड़े याद कैसे होंगे, होंगे बेटा होंगे, कोई दो राय नहीं है इसमें, होंगे नाम आपको याद, लेकिन उसके लिए आपको प्रैक्टिस करना होगा, थोड़ा सा रिवीजन करो, थोड़ा मेरे साथ साथ पढ़ो, आपको आराम से याद हो जाएंगे। ओके आ जाइए, वन फेना, ये, ये क्या लिख दिया, विन फिना, one phenoxy heptane, clear. C H three O C H C H three C H three. अब अपन लंबी श्रृंखला में देखिए तो अपने पास क्या है, एक, एक, दो और तीन, ये मेथॉक्सी हो गया है ना, तो मेथाइल आइसोप्रोपाइल ईथर। अब आइसोप्रोपाइल क्यों लगा, आइसो इसलिए लगा क्योंकि एक कार्बन पर कितने सी एच थ्री है बेटे, दो सी एच थ्री, इसलिए लगा आइसोप्रोपाइल, रूढ़ पद्धति में लग गया। अब वहीं पर यदि आपको क्या करना हो, ईथर का आईयूपीएसी नाम लिखना हो तो टू मेथॉक्सी प्रोपेन, क्लियर, हाँ या ना जल्दी बता दो। ऐसे ही फिनाइल आइसोपेंटाइल, आइसो शब्द का मतलब मैंने बता दिया है, मिथाइल ब्यूटॉक्सी बेंजीन, क्लियर। तो इस प्रकार अपन सारे नामकरण देख सकते हैं। आपको बात समझ में आ गई है तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी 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 लिखो, फटाफट लिखो ताकि बात क्लियर हो सके। ओके बेटे, चलें आगे, जल्दी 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 बेटा जल्दी, क्लियर। चलो आगे, अब आ जाओ। ये तो हो गया नामकरण, क्लियर हो गया, आपको उसकी संरचना पता चल गई, आपको उसकी संरचना के बाद में नामकरण पता चल गए, नामकरण से पहले क्या उसका क्लासिफिकेशन पता चल गया। छोटा सा है ना ईथर, बिल्कुल आप लोगों के जैसा है, प्यारा प्यारा सा, इसीलिए फटाफट पढ़ना है इसको। तो अब चलते हैं आगे। अब है अगला पॉइंट क्या है, अब है ईथर के विरचन की विधि। अब बेटा ईथर के विरचन की विधियां कौन कौन सी हैं, तो आपको मैं बता दूं कि ईथर के विरचन में दो ही विधियां पर्टिकुलरली बताई गई हैं। पहली विधि है एल्कोहल के निर्जलीकरण से। किसके बेटा? एल्कोहल के, एल्कोहल के निर्जलीकरण से, निर्जलीकरण से, राइट, एल्कोहल के निर्जलीकरण द्वारा। और दूसरी विधि है विलियमसन, विलियमसन ईथर संश्लेषण, ईथर संश्लेषण। सबसे इंपॉर्टेंट विधि यही है, सबसे इंपॉर्टेंट विधि यही है, आपको याद रखनी है, ये एग्जाम में पूछी भी जाती है, राइट। अब आते हैं, सबसे पहले अपन बात करेंगे एल्कोहल के निर्जलीकरण से। आप में से कितने बच्चे हैं जिन्हें पता है कि हमने एल्कोहल का निर्जलीकरण पढ़ा हुआ है? जल्दी से मुझे कमेंट में लिखो फटाफट फटाफट फटाफट, ताकि हम शुरू कर सकें अपना पहला विधि जिसका नाम है एल्कोहल के क्या के निर्जलीकरण द्वारा, राइट। एल्कोहल का निर्जलीकरण यदि आपको पढ़ना है तो आपको पता है कि अपने पास C two H five O H है, राइट। आप चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं C two H five O H और वहीं पर दो मोल ले लो C two H five O H की, ओके। अब इसका क्या कराना है आपको, निर्जलीकरण। जब आपको निर्जलीकरण कराना है तो आपको लेना है क्या, H two S O four की उपस्थिति में, राइट। और इसमें से क्या निकालना है, एच टू ओ। ध्यान दो, अगर आप फोर्टी चार सौ तैंतालीस केल्विन तापमान पर ये क्रिया करवा रहे हैं तो उस दौरान क्या होता है, उस दौरान आपके पास क्या बनती है, एल्कीन। कैसे, जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे। अच्छा, मैं यहाँ पर लिख देती हूँ C H two double one C H two, मैं आगे समझा दूंगी बस। और वहीं पर यदि आप 413 केल्विन की बात करते हैं तो वहां बन जाता है C two H five O C two H five, right बच्चों। ये बात मैंने वहां भी बताई थी, यहाँ पर भी बता रही हूँ। अब इसकी जो अपन मैकेनिज्म देखते हैं, वो अपन देख सकते हैं कि अपने पास यदि क्या है बेटा, H two S O four है, है ना, तो अपन देखते हैं H plus plus H S O four minus, right. वहीं पर अपन देखते हैं कि अपने पास दूसरा क्या है, एल्कोहल है, C two H five O H. तो यहाँ पर क्या करता है, ये H प्लस अटैक करेगा और ये अटैक करके क्या कर लेगा, यहाँ पर प्रोटोनीकृत बना लेगा ना, ऑक्सोनियम आयन बना लेगा, C two H five O, इधर भी H इधर भी H, और यहाँ चार्ज क्या लगे बेटे, प्लस, राइट। अब यहाँ से क्या हो जाएगा, तीसरी विधि में क्या हो जाएगा, दूसरा तो ये रहा और तीसरे में क्या हो जाता है, C two H five O, इधर H इधर H, यहाँ पॉजिटिव, ये बंद यहाँ से टूटता है, क्या रिमूव हो जाता है बेटा, H टू ओ, और क्या बन जाता है, C two H five plus, right. अब यदि इसी की रिएक्शन में अपन क्या करें, H पॉजिटिव रिमूव कर दें तो अपने पास क्या होगा, इसको आप खोल करके भी देख सकते हैं, C H three C H two positive, तो यहाँ पर आप टू लगा दें और यहाँ H, तो यहाँ से ये रिमूव हो गया प्लस फॉर्म में और अपने पास क्या बन गया, C H two double one C H two. Clear, yes और नो? जल्दी बताओ फटाफट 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 कि बात आपको समझ आई है या नहीं, जल्दी से बता दीजिए, जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर है, यस और नो? तो एल्कीन बन गया। वहीं पर यदि मैं क्या करूं, यदि मेरे पास क्या हो, C two H five O H हो और इसके कितने मोल हो, C two H five O H के अपने पास कितने मोल हो बेटा, दो मोल हो, और इसे अपन 413 केल्विन ताप पर यदि गर्म कर रहे हैं तो ये क्या हो जाता है, H टू ओ रिमूव हो जाता है और अपने पास क्या बन जाता है, C two H five O C two H five, और किसकी उपस्थिति में होता है, H two S O four की उपस्थिति में होता है, कंसंट्रेट। ओके, बात समझ में आ गई होगी, है ना? अच्छा लगता है ना? अब तो आपका भी हाथ ऐसे ही स्मूथली चल रहा होगा, बहुत अच्छा लगता है। One of my favourite subject है केमिस्ट्री में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, इसीलिए मुझे इतना अच्छा लगता है। वैसे मैं सारे सब्जेक्ट पढ़ा देती हूँ, पढ़ा है मैंने बहुत अच्छे से इन चीज़ों को, क्यों? क्योंकि मुझे इंटरेस्ट था, है ना, चीज़ों में, इसीलिए इसीलिए मैं चाहती हूँ कि जो इंटरेस्ट मैंने खुद में डेवलप किया वही मैं मुझे मेरे बच्चों में भी करना है, ताकि वो भी भविष्य में जब भी केमिस्ट्री सामने आए तो वो सबको ये कह सके अरे तो बहुत ईजी सब्जेक्ट है, है ना। लोग कहते हैं ऐसा, मैंने बहुत बार सुना है सबसे कहते हुए केमिस्ट्री, अरे केमिस्ट्री, अरे अरे नहीं भाई, हवा मत बनाओ चीज़ों का, है ना, बहुत ईजी सब्जेक्ट है। ओके, तो समझ में आ रहा है ना कितना स्मूथली लिखा जा रहा है, राइट। तो आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तो बात समझ में आ गई बेटे। अब आते हैं सेकंड रिएक्शन जो है आपकी, वो क्या है आपकी, विलियमसन ईथर संश्लेषण, विलियम सन ईथर संश्लेषण। क्लियर? अब ये क्या करता है, इसमें क्या है, इसमें कहा गया है कि जब भी कोई एल्किल हैलाइड किसी सोडियम या पोटेशियम एल्कोक्सी ग्रुप के साथ में रिएक्शन करता है, क्या करता है, रिएक्शन करता है, तो क्या बन जाता है आपके पास, हमेशा क्या बन जाता है, ईथर बन जाता है और सोडियम के साथ में हेलाइड जुड़ जाता है। बात समझ में आई? ये थी जनरल रिएक्शन। इसकी क्रिया विधि आप कैसे पढ़ सकते हैं, इसकी क्रिया विधि जो है उसे आप कैसे लिख सकते हैं, तो इसकी मैकेनिज्म क्या होती है बेटा, जरा ध्यान से देंगे। C H three C H two C L या आई भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, आई प्लस क्या C H three O N A, right. यहाँ से बंद टूटा, ये माइनस, ये प्लस, यहाँ से बंद टूटा, ये प्लस, ये माइनस, प्लस के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस, ये आप सी टू एच फाइव भी लिख सकते हैं। ओके, तो प्रोडक्ट क्या बनता है बेटा, C H three C H two O C two H five plus N E. Clear? Mechanism में क्या होता है? कुछ नहीं। मैकेनिज्म को यदि आपको समझना है तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, आपको बात समझ में आ जाएगी। कैसे आ जाइए। देखो बेटा, हमेशा क्या करना होता है आपको, सबसे पहले आपके पास क्या है, आपके पास क्या है, C H three C H two O negative. एक क्या है, क्या है ये, किसको पसंद करेगा ये, माइनस है तो प्लस को पसंद करेगा ना, तो यहाँ पर प्लस चार्ज, ऊपर से यहाँ क्या है, C H three C H two I, right. अब आप इसको मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए। तो हमने क्या किया, C ऊपर सी एच थ्री, यहाँ H, यहाँ पर H और यहाँ पे क्या लगा दिया I, ठीक। ये बैक साइड अटैक हो रहा है और कौन सी मैकेनिज्म हो रही है, एस एन टू। फ्रंट से क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि ये भी माइनस है, ये भी माइनस है। क्लियर? हाँ या ना? ये एक न्यूक्लियोफाइल हो गया ना, हाँ या ना, जल्दी बताओ। तो न्यूक्लियोफाइल बैक साइड अटैक कर रहा है, एस एन टू मैकेनिज्म। तो प्रोडक्ट क्या बन रहा है, जरा ध्यान देंगे, C H three C H two dash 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 carbon, ऊपर सी एच थ्री, यहाँ पर एच, यहाँ पर एच और यहाँ पर क्या हो गया आई। यानी अब आपके पास क्या हो रहा है, बंद क्या हो रहा है, यहाँ पर बॉन्ड क्या हो रहा है, मेकिंग, यहाँ क्या हो रहा है, बॉन्ड ब्रेकिंग, राइट। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम। और अब अपने पास प्रोडक्ट क्या आ गया बेटे, अपने पास हो गया आई माइनस और यहाँ पर क्या बन गया C H three C H two C C H three C H two. Yes और नो, जल्दी बताओ फटाफट फटाफट फटाफट। ये ऑक्सीजन यहाँ पर भूल ही गए, oxygen C H two C H three. Clear बेटा, बात समझ में आ गई? फटाफट लिख दो यस मैम। ओके जी, ओके, क्लियर होगा। ये होगी आपकी मैकेनिज्म। आपको अच्छे से ये पता होना चाहिए कि जब आप मैकेनिज्म कर रहे हैं तो किस तरफ से अटैक होगा। फ्रंट साइड अटैक क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर आई जो है उस पर भी नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव नेगेटिव प्रतिकर्षण, इसलिए बैक साइड अटैक होगा। और बैक साइड में अपने पास हमेशा एल्किल हैलाइड जो है वो एक डिग्री होना चाहिए, एक डिग्री होना चाहिए। दो डिग्री हो सकता है पर फिर भी एक डिग्री लो, तीन डिग्री नहीं, कभी भी नहीं, क्योंकि वो हमेशा आसन वन रिएक्शन प्रदर्शित करता है, वहां फ्रंट साइड अटैक होता है। वो क्यों होता है वो मैं रासायनिक अभिक्रिया में आज बताऊंगी अभी आपको आगे। क्लियर बेटा, चलते हैं आगे। अब आता है अपना अगला टॉपिक, ईथर के भौतिक गुणधर्म। बेटा ईथर के भौतिक गुणधर्म हो या किसी के भी भौतिक गुणधर्म हो, आप सबको पता है कि भौतिक गुणधर्म की जब भी बात की जाती है तो गुणधर्मों में अपन देख ही लेते हैं कि अपने पास जो टॉपिक है उसके अंदर उसकी गंध कैसी, विलयता कैसा, क्वथनांक कैसा होता है, राइट। यही सब चर्चा यहाँ पर भी करेंगे। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि आपके पास C1 से C2 जो होते हैं वो हमेशा गैसीय अवस्था में होते हैं ईथर, और उसके बाद के जो होते हैं वो हमेशा ईथर कैसे होते हैं, द्रवीय अवस्था में पाए जाते हैं, द्रवीय अवस्था में पाए जाते हैं। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई। अगला पॉइंट है आपका, जब ईथर की अपन बात करते हैं भौतिक गुणधर्मों की, तो अपन देखते हैं कि ये सुगंधित होते हैं। क्या होते हैं? सुगंधित होते हैं, सुगंधित होते हैं, राइट। सुगंध यानी सुगंधित गंध वाले ईथर होते हैं। और उसके बाद अपन देखें तो ये ज्वलनशील होते हैं। क्या होते हैं? ज्वलनशील होते हैं। और क्या होते हैं? ये वाष्पशील भी होते हैं। ठीक है, ये तो आप जानते हैं ना, थिनर यूज नहीं करते लोग नेल पेंट को उतारने के लिए, है ना। आप तो अच्छे बच्चे हो भाई, आप नेल पेंट नहीं लगाते हो मैं जानती हूँ, लेकिन जो लगाते हैं उनकी बात करिए। ओके चले, बात समझ में आ गई। तो अब चलते हैं आगे। अब अपन देखते हैं कि अपने पास जो ज्वलनशील ये जो है इसके बाद में इनके यदि गुणधर्मों में आगे बढ़ा जाए तो अपन देखते हैं कि सबसे इम्पोर्टेंट आता है विलेयता। बेटा विलेयता की यदि आप बात करते हैं तो ईथर जो होता है वो क्या होता है, जल के साथ घुलता तो है, लेकिन ईथर जो है वो क्या होता है, जल में किसकी तुलना में ईथर एल्कोहल की तुलना में कम घुलनशील है। एल्कोहल ज्यादा घुलता है, ईथर कम घुलता है। क्यों? तो कहा गया कि ईथर जो है वो जल के साथ जब रिएक्शन करता है तो यहाँ पर लिख दो आर, और जब जल के साथ रिएक्शन कर रहा है तो वो क्या करता है, इसके साथ अंतर अणुक अंतर अणुक हाइड्रोजन बंध बनाता है। क्या बनाता है बेटे? अंतर अणुक हाइड्रोजन बंध बनाता है, राइट। अंतर अणुक जब हाइड्रोजन बंध बना रहा होता है तो अपन देखते हैं कि अपने पास जो है अंतर अणुक हाइड्रोजन बंध जब बनता है तो उस समय ये बंध जो है वो क्या हो जाता है, किसकी वजह से, इसमें क्या होता है, ये दुर्बल प्रवृत्ति का होता है, इसलिए ये इसके साथ बंध नहीं बनाता है। अंतर अणुक दुर्बल हाइड्रोजन बंध पाया जाता है, जिसकी वजह से ये क्या होता है, ये कम घुलनशील होता है, वह एल्कोहल अधिक घुलनशील प्रवृत्ति का होता है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी, राइट। तो फटाफट उतारो, जल्दी से देखें आपको बात समझ में आ गई है तो जल्दी से बताइए कि आपको यहाँ तक विलयता क्लियर हुआ है या नहीं। डन, चले आगे। तो अब देखते हैं अपन जो अपने पास ये दुर्बल बंध बना रहा है तो कम विलय हो गया, जबकि एल्कोहल जो है वो अधिक विलय होता है। अब आता है अगला, इसी के अंदर अपन देखते हैं कि क्वथनांक की बात करते हैं। क्वथनांक की जब अपन बात करते हैं तो अपन देखते हैं कि क्वथनांक जो होता है वो हमेशा अणुभार के समानुपाती होता है। वहीं पर यदि मैं बात करूं विलयता की, तो विलयता जो है वो अणुभार के साथ में क्या होती है बेटा, विलयता हमेशा क्या होती है, विलयता अणुभार के हमेशा क्या होती है, व्युत्क्रमानुपाती होती है। क्यों होती है? क्योंकि जो कार्बन जुड़ता है इनके साथ बार बार संख्या में वृद्धि करता है, वो क्या होते हैं, अध्रुवीय प्रवृत्ति के होते हैं, जल विरागी होते हैं, इसलिए इनकी विलयता घटती चली जाती है। वहीं पर यदि मैं बात करूं क्वथनांक की, तो अपन देखते हैं अणुभार बढ़ने पर क्वथनांक बढ़ता है। और ईथर के केस में आप देखेंगे तो ईथर में अपन जानते हैं कि जब अणुभार बढ़ रहा है तो इनका जो क्वथनांक है वो क्या हो जाता है, ईथर के साथ में क्वथनांक जो हो जाता है वो बढ़ जाता है। लेकिन ईथर का क्वथनांक कम होता है किसकी तुलना में, एल्कोहल की तुलना में। क्यों भाई? अभी आपको मैंने बताया कि ईथर के अंदर क्या पाया जाता है, दुर्बल दुर्बल हाइड्रोजन बंध पाया जाता है। दुर्बल हाइड्रोजन बंध पाए जाने के कारण क्या हो जाता है, ईथर जो होता है उसका गलनांक क्वथनांक कम होता है, वहीं एल्कोहल का गलनांक क्वथनांक क्या होता है, ज्यादा होता है। किसकी वजह से? दुर्बल अंतर अणुक हाइड्रोजन बंध की वजह से। बात समझ में आ गई, टॉपिक क्लियर हो गया तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ये था आपका भौतिक गुणधर्म जो बहुत ही इंपॉर्टेंट था, बहुत जरूरी है इसे आपको समझना, राइट। यहाँ से क्वेश्चन भी आ जाता है, थोड़ा ध्यान से पढ़ना कि ये क्या कहना चाहते हैं। चलें आगे, अब चलते हैं आगे बेटा। अब आता है अपना अगला टॉपिक जिसका नाम क्या है, रासायनिक गुणधर्म, जो आपका लास्ट टॉपिक है आज ईथर का, रासायनिक गुणधर्म। बेटा रासायनिक गुणधर्म क्या होते हैं आप सब जानते हैं, इसमें अपन ईथर यूज करेंगे और एक नया प्रोडक्ट तैयार करेंगे। ओके, तो ईथर के रासायनिक गुणधर्म जो है बेसिकली दो टाइप से डिवाइड किए गए हैं बेटा। पहला है कार्बन ऑक्सीजन के मध्य बंध, कार्बन ऑक्सीजन जो बंध होता है ईथर का, उसका विदलन करके जो रिएक्शन होती है वो, और विदलन से रिएक्शन जो होनी है, और दूसरी दी है इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, जिसके अंदर तीन रिएक्शन मेजरली बताई गई है। पहली है बेटा क्या, हेलोजनीकरण, दूसरी है फ्रिंडल क्राफ्ट अभिक्रिया, दूसरी क्या है, फ्रिंडल क्राफ्ट अभिक्रिया, और तीसरी है क्या, नाइट्रीकरण। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। तो फटाफट फटाफट जल्दी से जल्दी से जल्दी से बता दीजिए कि आपको चार्ट समझ में आया या नहीं, तो आप फटाफट उतारेंगे जल्दी से। बेटा बातें नहीं करेंगे राजा, बातें करोगे तो बात समझ में नहीं आएगी बेटे, इसलिए बात नहीं करनी है, टॉपिक पे ध्यान दो। क्लियर, चलें आ जाओ। तो सबसे पहले अपन देखेंगे कार्बन ऑक्सीजन बंध विदलन में कैसे होता है। तो सबसे पहले सीओ बंध विदलन से जो रिएक्शन होनी है वो कैसे होती है, विदलन से जो रिएक्शन होनी है वो कैसे होनी है। तो सबसे पहले बताया गया है कि अगर आप क्या करें, अगर आप ईथर की अभिक्रिया किसके साथ कराते हैं, HX के साथ कराते हैं, तो आपके पास क्या बन जाता है, ROH alcohol बन गया, और साथ में क्या बन जाता है आपके पास, ROH के साथ में क्या बन जाता है, जल्दी बताओ। यहाँ पे अपन ने क्या तोड़ दिया है, RX ही तो बनेगा, हाँ या ना, जल्दी बताओ। देखो यहाँ से बंद टूटा, यहाँ माइनस, यहाँ प्लस, यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस, प्लस के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस। यस और नो, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। बात समझ में आ गई है, क्लियर भी हो गया है, राइट। अब चलते हैं आगे। तो अब देखो भाई, अब अगर अपन इसके बारे में बात करें, यदि इसकी मैकेनिज्म के बारे में बात करें, तो अपन देखते हैं कि एक तो ईथर इस तरह भी हो सकता है, एक ईथर आपके पास यूं भी हो सकता है। सिमिलरली कैसे भी आप रिएक्शन करा सकते हैं, तो वहां पर भी सेम आप इसके साथ रिएक्शन कराएंगे तो क्या बनना है, वही सेम फिनोल बनना है आपके पास OH और अपने पास क्या आना है RX। यहाँ किसी को डाउट होना भी नहीं चाहिए। अब अपन देखते हैं कि यदि अपन इसकी रिएक्शन करा रहे हैं तो यहाँ पर जो आप HX की बात कर रहे हैं वो X जो है आप क्या लेंगे, वो X आप जब I लेते हैं तो वो रिएक्शन किस प्रकार संपन्न होती है, और यदि आप RX की बात कर रहे हैं तो वो RX जो आप ले बन रहे हैं वो RX कौन सा अधिक मात्रा में और स्थायी रूप से स्टेबल होता है। चलूं आगे, हाँ या ना, आ जाओ। तो आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए बेटा कि जब आप रिएक्शन करा रहे हैं तो अपने पास जब आप ईथर ले रहे हैं तो अपने पास ये है C H three C C H three C H three, यहाँ लिख दिया आपने क्या, ओ सी एच थ्री, ठीक है, और वहीं पर आपने लिख दिया H और I। अब यहाँ पर मुद्दा ये है कि ये जो ऑक्सीजन है वो किसके साथ जाएगा, तो एक साइंटिस्ट आया था पोपाफ, पोपाफ पोपाफ नामक वैज्ञानिक ने कहा कि ऑक्सीजन सदैव उसके साथ जाता है जहां पर एल्किल समूह जो होते हैं वो क्या होते हैं, कम होते हैं। क्यों? क्योंकि जब ऑक्सीजन वहां से रिमूव हो जाएगा तो बनने वाला जो कार्बोकेटायन है वो हमेशा स्टेबल होना चाहिए। क्या होना चाहिए? कार्बोकेटायन जो है वो क्या होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए। और ऑक्सीजन हमेशा एल्किल जहां पर कम होते हैं उसके साथ जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखो, इसको तोड़ो तोड़ो तो अपने पास क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज, यहाँ क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज। तो अब यहाँ पर H इसके साथ और I इसके साथ, सॉरी अपन H किसके साथ जाएगा, H इसके साथ और I इसके साथ। तो अपने पास प्रोडक्ट क्या बना बेटे, अपने पास प्रोडक्ट बना C H three C C H three C H three क्या I plus क्या C H three O S. हमेशा ईथर का जो ऑक्सीजन होता है वो सदैव कम एल्किल ग्रुप के साथ जाता है। ये एक साइंटिस्ट थे पोपाफ नामक के वैज्ञानिक, उन्होंने इसके बारे में रिसर्च करके बताया, क्योंकि अगर ऑक्सीजन कम एल्किल ग्रुप के साथ जाएगा तो बचा हुआ जो कंपाउंड है वो स्टेबल कार्बोकेटाइन बनाएगा, और स्टेबल कार्बोकेटाइन जो बनाता है तो वो अत्यधिक तीव्र गति से अभिक्रिया संपन्न होती है, यानी अब ये तीव्र गति से अभिक्रिया संपन्न हो जाती है। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, फटाफट फटाफट फटाफट, ताकि मैं आगे चल सकूं। ओके, चलूं आगे? यस, आ जाओ जी, आ जाओ। अब चलते हैं हम आगे अपनी दूसरी अभिक्रिया जो है वो है आपकी कौन सी अभिक्रिया है, वो है आपकी इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। अब इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया की यदि मैं बात करूं तो, तो यहाँ पर अपन देखते हैं कि अपने पास पहली रिएक्शन है क्या, हेलोजनीकरण। यानी आप सब जानते हैं कि हेलोजनीकरण का मतलब होता है कि हेलोजन का जुड़ना, तो ईथर के साथ में आपको क्या जोड़ना है, हेलोजन। तो ये रहा आपका ether O C H three anisole, right. चले अब इसकी रिएक्शन यदि आप बी आर टू के साथ कराते हैं बेटा, किसकी उपस्थिति में, एथेनोइक अम्ल की उपस्थिति में, C two C H three C double O, हम एसिटिक अम्ल भी जिसे अपन कहते हैं, इसकी उपस्थिति में आप कराते हैं तो अपने पास क्या बन जाता है, अपने पास ये बी आर जो है वो ऑर्थो या फिर पैरा स्थिति पे लग जाता है। तो यहाँ पर अपन देखते हैं कि अपने पास जो रिएक्शन है O C H three B R भी बन सकता है plus O C H three B R para position. अब इसका नाम जो है सभी बच्चे मुझे क्या करेंगे, फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे जल्दी से कि इन दोनों का नाम क्या है। जल्दी जल्दी बताओ, फटाफट बताओ, बिना टाइम को वेस्ट किए जल्दी से मुझे आंसर बता दो बेटा, जल्दी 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 जल्दी। हो गया, ओके डन। अब चलते हैं अगली दूसरी रिएक्शन है आपकी क्या बेटा, फ्रिंडल क्राफ्ट। फ्रिंडल क्राफ्ट एल्किलीकरण और एसिटिलीकरण। ये रिएक्शन पीछे आ चुकी है इसीलिए मैं फटाफट करा रही हूँ। एल्किलीकरण का मतलब क्या होता है, एल्किलीकरण, एल्किलीकरण का मतलब होता है जब एनिसोल यानी ईथर की रिएक्शन किसके साथ बेटे, C H three C L के साथ कराते हैं तो प्रोडक्ट बनता है क्या, यहाँ से H निकला Cl के साथ और ये सी एच थ्री। हाँ या ना, जल्दी बताओ, फटाफट बताओ। अपने पास ये आ गया आंसर ओ सी एच थ्री, यहाँ पर सी एच थ्री, यहाँ पेरा पे भी हो सकता है।
जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, बात समझ आई कि नहीं आई, जल्दी बताओ, बातें नहीं करो, आ जाओ। अब एसिटिलीकरण, एसिटिलीकरण। अब एसिटिलीकरण की बात करें तो एसिटिलीकरण में क्या होगा, वहीं अपने पास ईथर की रिएक्शन आप किसके साथ कराएंगे बेटा, आप रिएक्शन कराएंगे C H three C O C L, यहाँ से H निकला, Cl के साथ जुड़ा, ये यहाँ पर अटैक और प्रोडक्ट क्या बन गया। ये सब आती है ना आपको रिएक्शन, बोलो जल्दी, C O C H three, yes और नो, जल्दी बताओ, हाँ या ना। आती है, ये मैंने पहले भी करा रखी है, इसीलिए मैं फटाफट करा रही हूँ, ज़्यादा समय कंज्यूम ना करो। कुछ बच्चे इस बार कमेंट में कह रहे थे मैम छोटे छोटे वीडियो बनाया करो। अरे छोटे वीडियो और बड़े वीडियो से मतलब नहीं है, बात इसकी है या इस मुद्दे पर है कि आपको टॉपिक समझ आना चाहिए, लंबा हो या छोटा हो टॉपिक का, टॉपिक का कोई वो नहीं है इशू, बट आपको ये बात क्लियर होनी चाहिए कि आपको जो टॉपिक पढ़ाया जा रहा है वो कितना इम्पोर्टेंट है, आपको समझ आ रहा है या नहीं। ओके चलें आ जाओ, लास्ट अभिक्रिया है क्या बेटे, नाइट्रीकरण। नाइट्रीकरण, तो नाइट्रीकरण कैसे किया जाता है, वही एनिसोल की रिएक्शन किसके साथ कराओ बेटे, वही एनिसोल की रिएक्शन आप करवाओ HNO3 के साथ कंसंट्रेट H2SO4 की उपस्थिति में, और हमारे पास क्या बन जाता है, हमारे साथ बन जाता है OCH3NO2 या फिर पैरा पोजीशन पर NO2। राइट, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम। और इसी के साथ आपका ईथर का टॉपिक भी कंप्लीट होता है और चैप्टर भी कंप्लीट होता है। तो फटाफट जल्दी से सभी बच्चे क्लास को लाइक करके जाएंगे और कमेंट में लिख कर जाएंगे यस मैम हमें समझ में आ गया है। राइट, तो फटाफट जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा क्लास को शेयर करना ताकि सभी बच्चे पढ़ सकें। आपका दूसरा चैप्टर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का भी मैंने कंप्लीट करा दिया है। आपके हाफ ईयरली एग्जाम तक कोशिश यही है कि सिलेबस कवर हो जाए, तो जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आओ, पढ़ो और लाभ उठाओ ताकि आप अच्छे से कवर कर सकें। ओके, तो खुश रहो, मस्त रहो। नेक्स्ट क्लास में आती हूँ, तब तक पढ़ते रहो। Thank you.